हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? बढ़िया हो, फिट हो, हेल्दी हो? तो चलिए आ, अब हम बात करेंगे सीए इंटर स्टूडेंट्स की, एज वेल एज सीए में इंटर या सीएस इंटर को ये अगर अमेंडमेंट्स देखना चाहता है तो उनको भी एप्लीकेबल होगी। सो, दोस्तों आ, दो दिन पहले मैंने एक वीडियो अपलोड किया था जिसमें कहा था कि मेरी तबीयत ठीक नहीं है, कोल्ड हो गया था, दो तीन दिन बुखार भी रहा, थोड़ा डर भी था, लेकिन अभी परफेक्टली फाइन हूँ और हेल्दी हूँ, फिट हूँ। मेरे साथ साथ आप भी अपना पूरा ख्याल रखिएगा, आपको तो पढ़ाई भी करना है और अपना पूरा ख्याल भी रखना है, अपने फैमिली का पूरा ख्याल रखना है। सो, दोस्तों चलिए अब बात करते हैं अमेंडमेंट्स की। मैंने आपको कहा था कि मैं 20 तारीख को दूंगा, लेकिन थोड़ा लेट हो गया तबीयत ठीक ना होने की वजह से, कोई बात नहीं है, लेकिन चलो अभी फटाफट आपको दे देता हूँ और मेरे साथ आपको अमेंडमेंट्स कंप्लीट कर लेना है। तो for CA inter students are you ready? ठीक है, तो वो जोर से बोलो जय माता दी। ठीक है, तो यहाँ पे सीए इंटर स्टूडेंट्स के लिए मैं ये कहना चाहूँगा अमेंडमेंट्स के टोटल फोर लेक्चर्स है। आई रिपीट, अमेंडमेंट के टोटल फोर लेक्चर्स है और आईसीएआई की स्टैट्यूटरी अपडेट्स भी आ चुकी है और हमारे अमेंडमेंट्स में ये सभी स्टैट्यूटरी अपडेट्स कवर रहेगी। तो दो लेक्चर, तो अब ये फोर लेक्चर्स किस तरह से बनाए ध्यान से सुन लेना। दो लेक्चर्स जो है वो Composition Levy चैप्टर पे है। तो सर क्या Composition Levy में इतनी सारी अमेंडमेंट्स है? नहीं, बिल्कुल नहीं। Composition Levy में ये चैप्टर रीस्ट्रक्चर हुआ है, आई रिपीट रीस्ट्रक्चर हुआ है। अमेंडमेंट कुछ ज़्यादा नहीं है, एक ही डेफिनेशन जो है उन्होंने ऐड किया है, वो इंटरेस्ट का क्या एक्सक्लूड करना उससे रिलेटेड वो बाद में देखेंगे। लेकिन क्या है अमेंडमेंट कुछ ज़्यादा नहीं है पर चैप्टर रीस्ट्रक्चर हुआ है। अब सर ये बताइए कि Composition Levy के चैप्टर में क्या रीस्ट्रक्चरिंग हुआ है? तो रीस्ट्रक्चरिंग ये हुआ है बेटा कि जो पहले Composition Levy पचास मार्क की थी आपको, सॉरी पचास लाख थी, पचास मार्क की नहीं, पचास लाख के तक की Composition Levy थी सर्विस प्रोवाइडर के लिए, कुछ याद आया आपको? तो सर्विस प्रोवाइडर के लिए जो पचास लाख की स्कीम थी जो बाय नोटिफिकेशन टू 2019 के थ्रू थी, उसको सेक्शन में लाया गया और सेक्शन टेन टू ए में लाया गया और थोड़ा उन्होंने ड्राफ्टिंग रिस्ट्रक्चर किया है। तो अब ये चैप्टर रिस्ट्रक्चर हुआ है, नया कुछ आपको जानने को नहीं मिलेगा, पुराना ही जानने को मिलेगा, पर चैप्टर रिस्ट्रक्चर हुआ है, इसलिए ये चैप्टर आपको फिर से करना है। तो आ, ये एक तरह की आपकी रिवीजन भी हो जाएगी। और ये चैप्टर जो है क्योंकि Composition Levy CA final as well as inter level दोनों को ये चैप्टर एग्जैक्टली एक जैसा अप्लीकेबल है, से एग्जैक्टली सेम प्रोविजन अप्लीकेबल है। तो मैंने ये चैप्टर ऑलरेडी रिकॉर्ड करके रखा हुआ था और ये चैप्टर आपको फिर से मेरे साथ बेसिक से पूरा करना है। इवन तो आपने बहुत अच्छे से पढ़ा है, बहुत अच्छे से इसके क्वेश्चन सॉल्व किए हैं, लेकिन मेरे साथ बेसिक से पूरा आपको फिर से अच्छे से करना है। चलिए ये बात तो हुई Composition Levy की। इसके दो लेक्चर्स आपको लगेंगे जिसकी नोट्स भी आपको प्रोवाइड कर दी जाएगी। डिस्क्रिप्शन कॉलम में Composition Levy की नोट्स का आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से आपको नोट्स डाउनलोड कर लेना है, उसके प्रिंट आउट लेना है और मेरे साथ ये चैप्टर कंप्लीट कर लेना है।
हाँ, कुछ स्टूडेंट्स को हो सकता है स्लो लगे तो बेटा यूट्यूब में तो हमारे पास ऑप्शन है, आप फैकल्टी को 1.25, 1.5 के स्पीड में पढ़ आ, कभी भी देख सकते हो, आपके हाथ में खेल है। तो इन शॉर्ट किसी को अगर स्लो लगे तो वो स्पीड स्पीड अप भी कर सकता है। तो ये Composition Levy जो चैप्टर रिस्ट्रक्चर्ड हुआ है, इसके दो लेक्चर सभी स्टूडेंट्स को, आई रिपीट सभी स्टूडेंट को फिर से करना है मेरे साथ, रिवीजन भी हो जाएगा। और बाकी जो चैप्टर्स में अमेंडमेंट्स हुई है वो दो लेक्चर्स ही है, कोई ज़्यादा लेक्चर्स नहीं है। जैसे मैंने पहले भी आपको कहा था अमेंडमेंट्स को ज़्यादा नहीं हुई है, दो लेक्चर्स ही है और वो दो लेक्चर्स आपको कंप्लीट करना है। ऐसे टोटल चार लेक्चर्स हो गए अमेंडमेंट्स के, ठीक है। तो Composition Levy को मैं अमेंडमेंट्स मानता ही नहीं हूँ, वो तो एक साथ आपका रिवीजन है, मेरे साथ फिर से हो जाएगा। और मेनली अमेंडमेंट्स के दो ही चैप्टर्स है जो बाकी सॉरी दो ही लेक्चर्स है जो बाकी चैप्टर्स पे है। तो इसके बाद जब भी मैं अमेंडमेंट्स का रेफरेंस लूंगा तो आप समझना जो दो लेक्चर्स है, लास्ट के दो लेक्चर्स, उसके बारे में हम बात कर रहे हैं, Composition Levy के बारे में हम बात नहीं कर रहे क्योंकि वो पूरा चैप्टर आप मेरे साथ फिर से करने वाले हो। तो बेटा ऐसे टोटल चार लेक्चर्स हो गए। Composition Levy के पूरे चैप्टर की नोट्स जो है आपको डिस्क्रिप्शन कॉलम में मिल जाएगी और वो डिस्क्रिप्शन कॉलम से वो नोट्स डाउनलोड करना पड़ेगा, पूरे चैप्टर की नोट्स आपको मिल जाएगी। वो पूरा रिस्ट्रक्चर किया हुआ चैप्टर है। और बाकी बचे हुए जो दो लेक्चर्स है अदर चैप्टर्स के अमेंडमेंट्स, उसकी भी नोट्स जब भी आप वीडियो देखोगे उसके डिस्क्रिप्शन कॉलम देखते जाओ और वो डिस्क्रिप्शन कॉलम में आपको बहुत सारी इंफॉर्मेशन दी जाती है और एज वेल एज नोट्स की लिंक भी आपको दे दी जाती है। तो अगर हम अदर चैप्टर्स के अमेंडमेंट्स देखें तो मुश्किल से 20 से 25 पेजेस है और 20 से 25 पेजेस में ये अमेंडमेंट्स कवर किए, जिसकी समरी भी मैंने कवर किया हुआ है। नाउ अब ये जो अमेंडमेंट्स मैं कवर कर रहा हूँ, जो दो लेक्चर्स है, यह दो लेक्चर्स में अमेंडमेंट्स नवंबर 20 के हिसाब से जो एक्स्ट्रा अमेंडमेंट्स हुई है वो एक्स्ट्रा अमेंडमेंट्स में मैं कवर कर रहा हूँ। मतलब ये था कि जिसका मे अटेम्प्ट था, जो अटेम्प्ट हुआ नहीं पर मे अटेम्प्ट था, तो वो स्टूडेंट जो है उनके अमेंडमेंट्स मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ, तो वो ऑलरेडी जो अपलोड की हुई अमेंडमेंट्स है वो देख सकते हैं, ठीक है। तो अभी सिर्फ जो एक्स्ट्रा अमेंडमेंट नवंबर के हिसाब से है वो अमेंडमेंट्स ही हम कवर करेंगे। कुछ स्टूडेंट्स नाराज हो रहे हैं, मैं देख रहा हूँ कि सर अगर दोनों कवर कर लेते हो अच्छा हो जाता, क्योंकि मई का अटेम्प्ट तो हुआ नहीं है। बिल्कुल नाराज मत हो, आपके लिए भी कुछ खुश खबर है, मैं आगे कवर करूंगा, ठीक है। तो अभी ये दो लेक्चर्स जो है बेटा वो ओनली वो अमेंडमेंट्स है जो एक्स्ट्रा है, जो नवंबर 20 के हिसाब से है। मई 20 के अमेंडमेंट्स ऑलरेडी मैं यूट्यूब पे अपलोड कर चुका हूँ। ओके, रुक जाइए, आपके बहुत सारे क्वेश्चंस हो गए और आपके बहुत सारे क्वेश्चंस के जवाब देने के लिए मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। आईसीएआई की स्टैट्यूटरी अपडेट्स भी आ चुकी है और मेरे अमेंडमेंट्स में आईसीएआई की कंप्लीट स्टैट्यूटरी अपडेट्स कवर्ड है और जो भी आपके अटेम्प्ट को अप्लीकेबल होने वाला है वो सभी अमेंडमेंट्स में कवर हो जाएगा। So don't worry for that, ठीक है। मेरे अमेंडमेंट्स पढ़ने के बाद आपको आईसीएआई की स्टैट्यूटरी अपडेट्स पढ़ने की कोई जरूरत नहीं है दोस्तों, ठीक है।
जैसे नंबर ऑफ पेजेस की हम बात करें तो नंबर ऑफ पेजेस अमेंडमेंट्स के, या मैं फिर से कह रहा हूँ, मैं Composition Levy की बात ही नहीं कर रहा हूँ, उसकी नोट्स तो चैप्टर पूरा अलग से मिलेगा आपको। बाकी जो अदर चैप्टर्स के अमेंडमेंट्स है दो लेक्चर्स की, उसमें आपको मुश्किल से 20 से 25 पेजेस का आपको अमेंडमेंट्स रहेगा, ठीक है। उसकी समरी भी मैं आपको बना के दूंगा, यानी फास्ट एग्जाम में फास्ट पढ़ने के हिसाब से आपको मिल जाएगा। अब बेटा मैं आपको ये कहूँगा कि आपको जो मैंने क्वेश्चन दिया है तो अमेंडमेंट्स के हिसाब से बहुत से क्वेश्चंस अपडेट भी हुए हैं, तो कौन-कौन से क्वेश्चंस अपडेट हुए हैं इसकी लिस्ट में जो है क्वेश्चंस और उसमें क्या-क्या अपडेशंस हुआ है अमेंडमेंट्स के हिसाब से, वो क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन और उसके आंसर्स मैं रिवाइज करके आपको दूंगा, जिसकी पीडीएफ कॉपी आपको यहाँ पे लिंक में मिल जाएगी। यानी ये जो अमेंडमेंट्स की लिंक है, आई रिपीट, यानी आप हमारे गूगल ड्राइव पे जाके वो फोल्डर से जहां से अमेंडमेंट कॉपी करोगे उसी फोल्डर में लिंक यही रहेगी, डिस्क्रिप्शन कॉलम में दिया हुआ, उसी फोल्डर में आपको क्वेश्चनर्स के भी अपडेट्स मिल जाएंगे। अगर कोई रीजन से आपको क्वेश्चनर्स में कौन-कौन से क्वेश्चंस के अपडेट्स हुए उसकी पीडीएफ कुछ नहीं मिली तो आप www.vsmartacademy.com/vishal sir पे जाके भी चेक कर सकते हो, वहां आपको इसकी लिंक मिल जाएगी, ठीक है। आ, जो जो भी क्वेश्चंस अपडेट हुए हैं तो जहां जहां मुझे लगता है कि आपको एक्सप्लेन करना चाहिए वो क्वेश्चन का सेपरेट सेशन होगा। ये हमारे चार सेशन के अमेंडमेंट्स में नहीं आएगा, वो क्वेश्चन है इसके जो जो भी क्वेश्चंस उसके सेपरेट सेशंस हो गए, उसके सेपरेट सेशंस के बारे में जानकारी आपको टाइम टू टाइम मिल जाएगी। आपको कनेक्टेड रहना है we smart के ये यूट्यूब चैनल पे फॉर सीए इंटर, और ये सीए इंटर के यूट्यूब चैनल पे या जो हमारा रेगुलर we smart channel है इसको सब्सक्राइब करना पड़ेगा और टाइम टू टाइम आपको अपडेट उसमें मिल जाएगा। लेकिन मैं सभी स्टूडेंट से ये अर्ज करना चाहूँगा कि सीए इंटर के लिए हमारा वी स्मार्ट यूट्यूब चैनल अलग है, उसे आप सब्सक्राइब कीजिएगा तो डेफिनेटली उसका डिस्क्रिप्शन और कौन से चैनल को आपको सब्सक्राइब करना है तो उसका डिस्क्रिप्शन में आपको मैंने मैं दूंगा, वो लिंक पे जाके आपको सब्सक्राइब कर लेना है। तो इंटर के लिए आने वाली हमारी सभी सीए इंटर की फैकल्टीज जो है वहां आपको कंटिन्यूअस अपडेट देते जाएगी। उसके बाद में बेटा आरटीपी डिस्कशन नवंबर 20 के हिसाब से जो आरटीपी डिस्कशन है वो आरटीपी डिस्कशन जो है आपको अभी तक आरटीपी आई नहीं है, लेकिन जैसे ही आरटीपी आएगी आपको पूरा आरटीपी डिस्कशंस भी दे दिए जाएंगे। सीए इंटर स्टूडेंट्स के लिए चार्ट रिवीजन के लेक्चर्स मेरे आएंगे, हम अगले महीने की एक तारीख से वो रिवीजन लेक्चर स्टार्ट करेंगे। तो एक तारीख से बहुत सारी चीज़ें आपके लिए स्टार्ट होने वाली है, जैसे रिवीजन स्टार्ट होने वाली है, क्वेश्चन डिस्कशन स्टार्ट होने वाला है, आईसीएआई के जो एडिशनल क्वेश्चंस और एमसीक्यू है वो भी हम स्टार्ट करने वाले हैं। तो रोज एक डेढ़ घंटा मैं आपके साथ कनेक्टेड रहूंगा, यूट्यूब लाइव पे आपके साथ आते रहूंगा और आपको ये सब चीज़ें मेरे साथ कंप्लीट करनी है, ठीक है, जीएसटी से रिलेटेड। उसके बाद मैं ये स, ये सभी इंफॉर्मेशन मैंने आपको दिया है। तो सीए इंटर स्टूडेंट या आईपीसी स्टूडेंट दोनों के लिए अप्लीकेबल होगा। आई रिपीट, सीए इंटर या आईपीसी स्टूडेंट दोनों के लिए अमेंडमेंट्स अप्लीकेबल होगी। तो दोस्तों आई होप आपको बहुत क्लियर समझ में आ गया होगा, मैंने सभी बातें आपके साथ डिस्कस की है। अब एक बात आपके साथ डिस्कस ये कर दूं बेटा कि मई अमेंडमेंट्स के लेक्चर्स मैंने ऑलरेडी डिटेल में अपलोड किए हुए हैं, लेकिन, लेकिन ध्यान से सुनना, लेकिन यहाँ पे मैं समरी ऑफ अमेंडमेंट्स का एक लेक्चर रिकॉर्ड करूंगा। यानी हमारे चार लेक्चर जो नवंबर के हिसाब से अमेंडमेंट्स के होंगे और एक एक्स्ट्रा लेक्चर मैं अपलोड करके दूंगा जो मई की जो है समरी पूरी मैंने बनाई हुई है, जो आपको नोट्स में मिल जाएगी। ठीक है, तो उस नोट्स में, अ, मई की जितने भी अमेंडमेंट्स है, समरी है, उसको आपके साथ डिटेल में मैं डिस्कस करूंगा। अब एक बात मैं जो आपके साथ डिस्कस करना है वो ये है बेटा कि, अ, इस बार सभी स्टूडेंट्स ने जो हमारी मई के लिए रिकॉर्डिंग थी वो रिकॉर्डिंग आपने की है। नवंबर के लिए रिकॉर्डिंग हो नहीं पाई क्योंकि सब लॉकडाउन हो गया, तो यहाँ लाइव लेक्चर्स नहीं हो पाए। इसलिए मैं कहूँगा कि जिसने भी पहले लेक्चर्स बाय किए होंगे, अभी बाय किए होंगे, मार्च के बाद बाय किए होंगे, तो जो भी स्टूडेंट्स ने लेक्चर्स लिए होंगे, अमेंडमेंट सभी को करना है। तो पहले नवंबर की अमेंडमेंट्स आप कर लो और मई का समरी डिस्कशन का एक वीडियो लेक्चर मैं अलग से डालूंगा, वो भी आपने करना है। अगर उसमें आपको कुछ समझ में नहीं आया तो पिछला जो मई का जो यहाँ पे अमेंडमेंट्स है वो आपको जाके देखना है। वैसे मार्च के बाद जिसने भी लेक्चर्स लिया है, मोस्ट ऑफ द मई की अमेंडमेंट्स मैंने कवर कर ली थी, सिर्फ नवंबर की अमेंडमेंट्स बाकी थी। तो नवंबर 2020 की अमेंडमेंट्स जो बाकी थी जो अभी मैं कर रहा हूँ। लेकिन आपने मेरे साथ समरी डिस्कशन भी कर लेना, नुकसान क्या है आपका, आपको तो अच्छा ही है और आपका पूरा रिवाइज भी हो जाएगा अच्छे से, तो प्रॉब्लम क्या है। तो बेटा, अ, यहाँ पे इस तरह से अमेंडमेंट्स का हमारा कवर हुआ है। डिस्क्रिप्शन में आपको हर लेक्चर के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दी जाएगी जहां गूगल ड्राइव का फोल्डर दिया जाएगा, जिसमें मैं आपको अमेंडमेंट्स की समरी पूरी देने वाला हूं, अमेंडमेंट्स भी देने वाला हूं जो नवंबर के लिए है, और मई के लिए कौन सी अमेंडमेंट्स थी उसकी भी नोट्स उसमें देने वाला हूं। तो सब डेटा उसमें आपको ध्यान पूरे अच्छे से दिया जाएगा। ठीक है, तो वहां से आप सभी नोट्स डाउनलोड कर सकते हो। तो आई होप बेटा आपको पूरी जानकारी मिल गई होगी। तो चलो हम अब Composition Levy चैप्टर स्टार्ट करते हैं। इसकी, अ, नोट्स पहले आपने डाउनलोड कर लेना है, डिस्क्रिप्शन कॉलम में लिया है। पहले दो लेक्चर्स आपको Composition Levy से रिलेटेड करने हैं और बाद में दो लेक्चर्स जो है अमेंडमेंट से रिलेटेड आपको आएंगे दोस्तों। इज इट क्लियर? तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं। अ, Composition Levy बी रेडी, ये चैप्टर पूरा एक बार फिर से मेरे साथ करना है, जिसके दो लेक्चर्स रहेंगे। आज का पहला लेक्चर्स, इसके बाद दूसरा, और बाकी के दो लेक्चर्स अमेंडमेंट्स पे रहेंगे, और पांचवा लेक्चर्स समरी डिस्कशन पे रहेगा, जो मई की अमेंडमेंट्स थी उस पे रहेगा। ओके दोस्तों, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। चलिए अब एक नया चैप्टर, ओके, कंसेप्ट हम पढ़ेंगे Composition Levy. हमने लास्ट डिस्कशन में डेफिनेशंस देखा। ओके, अभी हम देखेंगे Composition Levy. ये Composition Levy कंसेप्ट क्या है बेटा? ये अगर सिंपल मीनिंग देखा जाए तो levying tax, I repeat levying tax, okay, at composite rate, यानी पुट टुगेदर एवरीथिंग और आपके ऊपर टैक्स लगाया जा रहा है, इसे हम कहते हैं Composition Levy. थोड़ा इसको समझाने की कोशिश करता हूँ। <clears throat> इसको समझाने के लिए एक फनी एग्जाम्पल लेता हूँ। ओके, फनी एग्जाम्पल ले, लेता हूँ और ये फनी एग्जाम्पल से एक कंसेप्ट को आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। सब जैसे जीएसटी में बेटा थ्रेशोल्ड होते हैं, थ्रेशोल्ड होता है मतलब बेसिक एग्जम्पशन होता है, और जीएसटी में वैसे तो स्टार्ट हुआ था 20 लाख के बेसिक एग्जम्पशन से, लेकिन कुछ केस में 10 लाख और कुछ केस में 40 लाख। इसके ऊपर हम डिस्कशन करेंगे in the chapter of registration, बहुत डिटेल में डिस्कशन करेंगे, डोंट वरी फॉर दैट, ठीक है। तो वो बात हुई रिगार्डिंग टू रजिस्ट्रेशन। चलिए <clears throat> डिस्कशन को थोड़ा आगे बढ़ाते हैं। अब हुआ क्या बेटा, यहाँ पे Composition Levy जो है आ, ये थ्रेशोल्ड के बाद आती है, ठीक है। तो थ्रेशोल्ड हो या Composition Levy हो, यहाँ पे सवाल ये उठता है कि ये ऐसे टाइप के कंसेप्ट क्यों लाए जाते हैं। एक फनी एग्जांपल लेके मैं आपको ये समझाना चाहूँगा। अब बेटा समझ लो यहाँ सामने एक वड़ा पाव वाला है, ओके, ये हमारे क्लास के सामने एक वड़ा पाव वाला है, वो वड़ा पाव सेल कर रहा है। अब छोटा उस छोटा आदमी है, small very small businessman, अपना ठेला लेके आता है, रोज का कुछ 500-600 रुपए का बिजनेस करता है, चले जाता है, कैसे तो भी अपनी के दिन भर की रोटी कमाता है, ठीक है। अब इमेजिन करो ये थ्रेशोल्ड नहीं होते या इस टाइप की Composition Levy नहीं होती तो लॉ कैसा होता। अब सेक्शन 7 अगर आप देखते हो तो सेक्शन 7 में okay supply means all form of supply of goods or services, okay, such as sale, transfer, barter, exchange, lease, rental, disposal made or agreed to be made for consideration in the course of business. ठीक है, तो वो वड़ा पाव वाला वड़ा पाव सेल कर रहा है, ओके, तो वहाँ एक जीएसटी ऑफिसर चले गया। जीएसटी ऑफिसर ने वड़ा पाव वाले को पूछता पूछा कि क्या आप कोई जीएसटी वगैरह पे करते हो? वड़ा पाव वाले ने कहा क्या हम जीएसटी वगैरह, ना ना ना, हम जीएसटी ना पे करें। ओके, तो हम तो पे नहीं करते जीएसटी यहाँ पे। ओके, इमेजिन करना कि कोई बेसिक थ्रेशोल्ड नहीं है, कोई बेसिक थ्रेशोल्ड नहीं है। अगर आप एक रुपए का भी सप्लाई करते हो तो जीएसटी आएगा। तो ऑफिसर ने कहा नहीं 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 नहीं, आप तो ये सेल कर रहे हो, ओके गुड्स है और ये in the course of business है, इसके ऊपर जीएसटी देना पड़ेगा। तो उससे वड़ा पाव वाले ने कहा कि भाई सर, सर जी मैं छोटा आदमी हूँ, ओके दिन का चार सौ पाँच सौ रुपये कमाता हूँ, कैसे तो भी अपनी घर की रोटी ओके दिनचर्या चलाता हूँ, तो यहाँ पे कहाँ से हम टैक्स पे करें। ओके, अब जो ऑफिसर है वो तो नहीं, वो तो स्ट्रिक्टली लॉ फॉलो करने वाला है। उसने कहा नहीं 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 नहीं, आपको तो टैक्स देना पड़ेगा। ओके, तो वड़ा पाव वाले ने कहा कि सर जी हमारे लिए टैक्स देना पॉसिबल नहीं है ना जी ना, हम तो टैक्स नहीं देंगे, हम तो टैक्स नहीं देंगे आपको। तो अब इसने भी ठान ली कि ये तो वड़ा पाव वाले से टैक्स लेके रहेगा। तो ये ऑफिसर जो गया और उसके अगेंस्ट में कि वो दिन, पहली तो बात वो दिन भर वहाँ खड़ा रहा, देखा कि कितने कस्टमर आते हैं, कि कितनी प्लेट्स जो है वो बनती है, कि उसने कचरे के इसमें देखा कि कितनी प्लेट्स बनती है क्या है, उसके बेसिस पे अपना असेसमेंट कंप्लीट किया और अपना असेसमेंट कंप्लीट करके अब वो नोटिस जो है वो शो कॉज नोटिस जो है आपके अगेंस्ट में बना रहा है। अब आपके अगेंस्ट में, मतलब आपके अगेंस्ट मतलब वड़ा पाव वाले के अगेंस्ट में, वड़ा पाव वाले के अगेंस्ट में वो नोटिस बना रहा है, show cause why not to levy GST on supply of vada pav, it's a sale transfer barter exchange in the course of business. Imagine करना कोई थ्रेशोल्ड नहीं है, कोई Composition Levy नहीं है। ओके, तो हम आपसे जीएसटी क्यों ना ले, इस पर भी बात चालू है। ओके, ये तीन चार पेजेस की नोटिस बनाया और वो वड़ा पाव वाले को सर्व कर दिया। वड़ा पाव वाले को नोटिस आ गई, उसको तो कुछ समझा नहीं, तब तक एक कस्टमर आ गया, उसने एक वड़ा पाव लिया, नोटिस पे दे दिया, चलो ये भी पेज काम आ गया, वड़ा पाव वाले ने सोचा ओके ये भी पेज काम आ गया और वो नोटिस उसको दे दिया। अब बात को समझ रहे हो, ठीक है। तो अब ये सवाल यहाँ पे सामने आता है, ध्यान से सुनिएगा मेरी बात को। ओके, वड़ा पाव वाले के लिए प्रैक्टिकली जीएसटी के कंप्लायंस करना पॉसिबल नहीं है। क्यों पॉसिबल नहीं है जीएसटी के कंप्लायंस करना? क्योंकि इमेजिन करो वो कहां से टैक्स इनवॉइस देगा। वड़ा पाव सेल किया, प्रिंट आउट निकल रही है, टैक्स इनवॉइस, CGST, SGST, और वो मैकडी वाले को पॉसिबल है, वो कोई बड़े रेस्टोरेंट वाले को पॉसिबल है, वो ठेले वाले को कहाँ पॉसिबल है कि वो टैक्स इनवॉइस देगा, इनवॉइस मेंटेन करेगा, जीएसटीआर वन फाइल करेगा, B to B, B to C transaction बताएगा, फिर इनपुट आईटीसी क्रेडिट लेगा, बेसन लिया उसका क्रेडिट, आलू लिया उसका क्रेडिट, मिर्ची लिया उसका क्रेडिट। ये उसके लिए प्रैक्टिकली ये सब कंप्लायंस करना पॉसिबल नहीं है। और ये सब कंप्लायंस करने के लिए कि बीस हज़ार रुपये मैंने बीस हज़ार रुपये महीने का एक अकाउंटेंट वो लगाए, अरे कमाई तो कुछ नहीं, बीस हज़ार रुपये का अकाउंटेंट लग गया, G S T R one, G S T R two, three, three B, ये सब जीएसटी के फॉर्म भरने के लिए, और कोई कंसल्टेंट को अपॉइंट करे उसको फीस दे, हाँ ये प्रैक्टिकली पॉसिबल थोड़ी है उसके लिए। तो भाई उसने नोटिस का कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया। फिर उसके अगेंस्ट में डिमांड ऑर्डर आ गई, अच्छा डिमांड ऑर्डर आ गई, अच्छा और एक पेज मिल गया, चलो भाई तो इसका भी पैसा बच गया, वड़ा पाव लिया वो भी दे दिया।
अब ऑफिसर रिकवरी के लिए आ गया। ऑफिसर ने कहा नहीं नहीं नहीं, मैं आपसे तो रिकवरी करके लूँगा, जितने भी वड़ा पाव थे वो कॉन्फिस्केट कर लिए। अब यहाँ पे नॉन ड्यूरेबल गुड्स से करेगा क्या कॉन्फिस्केट करके? पर चलो एक इमेजिन कर लेते हैं कि वड़ा पाव जो है उसने कॉन्फिस्केट कर लिए और वो ठेला भी कॉन्फिस्केट कर लिया, कर लिया। तो वड़ा पाव वाले ने कहा कि लेके जा भाई ठेला। ये वड़ा पाव एक फेमस प्रोडक्ट है महाराष्ट्र का, जैसे दिल्ली में छोले भटूरे हैं तो हम एग्जाम्पल वड़ा पाव का ले रहे हैं, ठीक है। तो वो सब कुछ लेके गया, ओके वड़ा पाव वाला बैठा था। फिर उसकी भी यहाँ पे उसने भी मतलब बात ईगो पे आ गई, उसका अहंकार जाग गया। अब उसने कहा कि मैं तो इसके अगेंस्ट में केस फाइल करूंगा, अपील फाइल करूंगा डिमांड ऑर्डर के अगेंस्ट में। उसने भी ढूंढा कि भाई पुणे का कौन सा अच्छा कंसल्टेंट है तो जो मुझे अपील के लिए हेल्प करेगा। उसने सर्च किया, उसको एक कंसल्टेंट का नाम पता चला। <clears throat> मैं मेरी बात कहाँ कर रहा हूँ, मैं तो एग्जाम्पल ले रहा हूँ। तो अब उसने अच्छा कंसल्टेंट का ओके यहाँ पे सर्च किया, उसको पता चला, वो आया ओके। तो मैंने उसको कहा कि भाई दे दे यार, ऐसा क्या लगेगा, पाँच दस हज़ार रुपये टैक्स होगा, दस हज़ार रुपये टैक्स है, दे दे, क्यों लड़ रहा है केस? केस लड़ने के भी चार्जेस बहुत ज़्यादा होगा, हो जाएंगे। उसने कहा साहब ये रहा ब्लैंक चेक, आपको जो फीस इसमें आ, फीस लेनी है ले लो, ओके एक लाख दो लाख पाँच लाख दस लाख आपको क्या, पर अब मैं केस तो लड़के रहूँगा। ओके अब बात तो अब ईगो पे आ गई, मैं केस लड़के रहूँगा या ऑफिसर को तो मैं दिखाऊंगा, या केस तो लड़के रहूँगा। तो अब प्रॉब्लम क्या है कि अगर ये केस लड़ेगा तो ये अपीलेंट हुआ तो डिपार्टमेंट रिस्पोंडेंट, डिपार्टमेंट को अपना लॉयर लगाना पड़ेगा। अब वो लॉयर की फीस कोई डिपार्टमेंट थोड़ी पे करने वाला है, वो तो गवर्नमेंट लॉयर की फीस देगा। अब कितना पैसा निकलेगा ये वड़ा पाव वाले के पास से? छोटा बिजनेसमैन है, छोटा बिजनेसमैन है, कितना पैसा निकलेगा? ओके दस हजार रुपये टैक्स, कुछ पेनल्टी, कुछ इंटरेस्ट, पंद्रह हजार रुपये पकड़ लो। पर नहीं, अब केस लड़ी जा रही है, tribunal, high court, supreme court. पता चला कि सुप्रीम कोर्ट तक लड़ते लड़ते गवर्नमेंट ने इस वड़ा पाव वाले से पंद्रह हजार रुपए कलेक्ट करने के लिए दस लाख रुपए खर्चा कर दिए। कैसे दस लाख रुपए खर्चा कर दिए? ऑफिसर का टाइम उसमें एंगेज हुआ, लॉयर लगाया गया, सुप्रीम कोर्ट का लॉयर लगाया गया, हाई कोर्ट का लॉयर लगाया गया, ट्रिब्यूनल का लॉयर लगाया गया, और वो वड़ा पाव वाले ने भी खर्चा कर दिया। पर बात ईगो पे आ गई थी, बात ईगो पे आ गई थी। तो ऐसे सिचुएशन में दोनों ने भी खर्चा कर दिया और सुप्रीम कोर्ट ने कहा no no no, it's as per section seven one A, it's a supply sale transfer barter exchange lease disposal made or agreed to be made for consideration, GST देना पड़ेगा। और फिर आखिरी में वड़ा पाव वाला पंद्रह हजार रुपये निकाल के दे रहा है। पर बेटा थोड़ा ये समझ लो कि वो पंद्रह हजार कलेक्ट करने के लिए गवर्नमेंट ने अपने जेब से बहुत सा पैसा खर्च कर दिया। और किसके पीछे लगी गवर्नमेंट? वड़ा पाव वाले के पीछे। अरे लगो विजय माल्या के पीछे, लगो नीरव मोदी के पीछे, वो छोटे आदमी के पीछे, छोटा सा बिजनेसमैन है, कैसे तो भी कमाता है, अपनी दिनचर्या चलाता है।
अपनी दिन की रोटी वाटी खा लेता है। तो उसके उसके अगेंस्ट में आप केस लगा रहे हो, कहाँ की बात हुई भाई? हो तो ऐसा है इंडिया में, आप क्या करें? मजदूर बेचारे ट्रेन के नीचे आ रहे हैं, पैदल जा रहे हैं, बाकी अमीर लोग घर में बैठे हैं लॉकडाउन करके, करेंगे क्या? ठीक है, तो अब यहाँ पे <clears throat> दूसरा अपनी दारू की दुकान ओपन हो रही है, वाइन शॉप ओपन हो रही है, ठीक है। तो what ever it may be, तो जहां तक देखा जाए <clears throat> गवर्नमेंट भी अपना बीपी निकालती है, गवर्नमेंट भी देखती है कि किन लोगों के पीछे अपना टाइम वेस्ट करना चाहिए, किसके पास से टैक्स आ सकता है, नहीं तो इतने एफर्ट्स हम लगा देंगे और ये बंदे के पास से कोई टैक्स नहीं आएगा, कोई टैक्स नहीं आएगा, कुछ नहीं आएगा, ओके एफर्ट्स वेस्ट चले जाएंगे। तो ऐसे सिचुएशन में इनडायरेक्ट टैक्स में थ्रेशोल्ड लाया जाता है, इनकम टैक्स हो इनडायरेक्ट थ्रेशोल्ड, कि भाई इतने लिमिट तक ये ये लोगों के टर्नओवर को छोड़ दो यार, इनके पीछे लगो ही मत, क्योंकि इनसे कुछ मिलने वाला नहीं है, एफर्ट्स लग जाएंगे, एनर्जी चले जाएगी और पैसा भी कुछ हाथ में नहीं आएगा, पैसा भी कुछ हाथ में नहीं आएगा। तो थ्रेशोल्ड दिया जाता है। थ्रेशोल्ड डिसाइड हुआ 20 लाख तक, 20 लाख तक का, और उसके बाद में ओके Composition Levy लाया गया। मतलब ठीक है, Composition Levy स्टार्ट हुई 50 लाख से, अभी 1.5 करोड़ चालू है, तो इतने टर्नओवर तक अज्यूम करते हैं 1.5 करोड़ तक, 1.5 करोड़ तक कुछ लोग जो है ठीक है रिकॉर्ड नहीं मेंटेन करेंगे। Composition Levy का फायदा ही है कि कुछ लोग रिकॉर्ड मेंटेन नहीं करेंगे 1.5 करोड़ तक, ओके, क्योंकि उनको प्रैक्टिकली पॉसिबल भी नहीं है रिकॉर्ड मेंटेन करना, वाउचर मेंटेन करना, ऑडिट करवाना, रिटर्न मंथली बेसिस पे फाइल करना, ठीक है। पर अब उनको एग्जम्पशन देना तो गवर्नमेंट के लिए प्रॉफिटेबल नहीं है। 20 लाख तक तो हमने दे दिया कि भाई बिना रजिस्ट्रेशन का तू चल सकता है, टैक्स मत दे, और 20 लाख के बाद उन लोगों को एग्जम्पशन देना पॉसिबल नहीं है। उनसे टैक्स तो लेना है पर वो लोग रिकॉर्ड भी मेंटेन नहीं कर सकते। चलो एक स्टेशनरी शॉप का एग्जाम्पल लेता हूँ। नीचे एक स्टेशनरी शॉप है जिसका टर्नओवर बेटा पूरे ईयर का 40-50 लाख होगा, 10% का मार्जिन है उसका, यानी 40 लाख का टर्नओवर करता होगा तो 10% का मार्जिन यानी 4 लाख रुपए उसको प्रॉफिट आता होगा। ओके, तो 4 लाख रुपए उसको प्रॉफिट आता होगा। अब 4 लाख में उसका खर्चा, और अब जीएसटी कंप्लायंसेस के लिए अगर वो, वो पूरा ऑनेस्टली कंप्लायंस करना है तो टैक्स इनवॉइस जनरेट करना, प्रिंटिंग का खर्चा, उसके बाद में परचेस इनवॉइस संभाल के रखना, उसके बाद में ओके मंथली बेसिस पे जीएसटी आर वन या थ्री बी फाइल करना, उसके लिए एक अकाउंटेंट लगाओ, अकाउंटेंट को 10,000 रुपये महीना, कंसल्टेंट लगाओ उसका महीना, इसमें उसका प्रॉफिट चले जाएगा। उसका हाथ में बचेगा क्या? बाबा जी का टुल्लू, हाथ में उसके कुछ भी नहीं बचेगा।
4 लाख प्रॉफिट बचा, उसमें से दो ढाई लाख तो अकाउंटिंग रिकॉर्ड मेंटेनेंस कॉस्ट चली गई। तो ये छोटे बिजनेसमैन रेडी नहीं होते, ये रिटेल रिटेलर्स रेडी नहीं होते कि अब भाई मैं 50 आइटम बेच रहा हूँ, 50 आइटम के टैरिफ कोड निकालो, ओके ये हाँ एचएसएन टैरिफ कोड होते हैं, इनके एचएसएन टैरिफ कोड निकालो, इनके टैक्स इनवॉइस बनाओ, इनके रिकॉर्ड्स मेंटेन करो, परचेस मेंटेन परचेस के रिकॉर्ड मेंटेन करो, स्टॉक टैली करके दो। प्रैक्टिकली इनके लिए पॉसिबल नहीं है। पर गवर्नमेंट 20 लाख के ऊपर इन लोगों को छोड़ना भी नहीं चाहती, टैक्स कलेक्ट भी नहीं करना, टैक्स कलेक्ट भी करना है, एग्जम्पशन भी नहीं देना है, कैसे कलेक्ट, और वो रिकॉर्ड भी मेंटेन नहीं कर रहे। अब गवर्नमेंट फोर्सफुली तो नहीं जा सकती कि नहीं नहीं मेंटेन करना पड़ेगा, नहीं तो जेल में डाल देंगे, पॉसिबल नहीं है बेटा। ये, ये tax related law, economical law, उसने बंदे ने कोई क्राइम थोड़ी किया, किसी का मर्डर थोड़ी किया है कि उसको लेके आप जेल में डाल दोगे। ये प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है उसके लिए और गवर्नमेंट के लिए भी। तो अब ऐसे सिचुएशन में यहाँ पे फिर गवर्नमेंट ऐसी कुछ लीनियंट स्कीम्स लाती है, Composition Levy, कि गवर्नमेंट कहती है चल छोड़, हमारा ऑफिसर तेरे रिकॉर्ड वगैरह देखने नहीं आएगा, ओके तुझे परेशानी नहीं होगी, मंथली रिटर्न वगैरह ऐसी परेशानी नहीं होगी। एक हमें कंपोजिट कहते हैं, सब मिलजुला के, हाँ मिला जुला के एक टैक्स इतना हमें दे दे ना, तो तुझे आईटीसी रिकॉर्ड मेंटेन करने की भी जरूरत नहीं है, ओके तुझे यहाँ पे टैक्स इनवॉइस भी मेंटेन करने की जरूरत नहीं है, बस तेरा टर्नओवर का एक नॉर्मल स्टेटमेंट बना लेना और जितना टर्नओवर है ओके तू डिस्क्लोज कर रहा है जो भी तेरा स्टेटमेंट के हिसाब से टर्नओवर, उसके हिसाब से टर्नओवर का जीएसटी पे करना है। ऐसी स्कीम होती है बेटा, आपने इनकम टैक्स में देखा होगा तो प्रिजम्पटिव स्कीम कि चल भाई तू ऑडिट नहीं करवा रहा है, कुछ नहीं करवा रहा है, तो एट परसेंट इनकम प्रिज्यूम कर तेरे टर्नओवर का, बात को खत्म कर। वैसे ही यहाँ पे ओके मैंने दिया यहाँ पे इनकम टैक्स जैसे प्रिजम्पटिव स्कीम जैसा Composition Levy लाया गया कि इतने डेढ़ करोड़ के टर्नओवर तक तुझे एक कंपोजिट रेट से टैक्स देना है, अज्यूम करते वन परसेंट, तो चलो तेरे टर्नओवर का एक टका हमें टैक्स देते, बात को खत्म कर। अब आपका एक सवाल होगा, सर ये जो एक टका मैं टैक्स पे करूंगा टर्नओवर का, इसमें मैं आईटीसी ले सकता हूं क्या? गवर्नमेंट कहती है एक खींच के दूंगा। आईटीसी किस बात का भाई, दूंगा खींच के, दामाद है। ओके आईटीसी किस बात का? हाँ हम तेरे से कोई 12 परसेंट अठारह परसेंट या ओके यहाँ पे पाँच परसेंट नहीं ले रहे, अट्ठाईस परसेंट नहीं ले रहे, ओके एक परसेंट का टैक्स तेरे से ले रहे, इस बात पे एक परसेंट का टैक्स ले रहे हैं कि तू आईटीसी नहीं लेगा, नेट वन परसेंट हमें देगा। तो ये स्कीम का सबसे बड़ा ड्रॉबैक जो है, मैं आगे पढ़ाऊंगा, आपको आईटीसी नहीं मिलता है, you can not take the ITC, you can not pass the tax, आप टैक्स भी पास ऑन नहीं कर सकते, क्योंकि टैक्स पास ऑन करने के लिए इनवॉइस मेंटेन करना पड़ेगा। अरे तू ही तो बोला ना भाई कि तू इनवॉइस मेंटेन नहीं कर सकता, तू ही तो बोला कि आईटीसी के तू रिकॉर्ड्स मेंटेन नहीं कर सकता, तू ही तो बोला कि तू बाकी सब कंप्लायंसेस नहीं कर सकता। जब तू ही बोल रहा है तो अब आईटीसी कहां से लेगा, अब टर्नओवर टैक्स इनवॉइस में पास ऑन कैसे करेगा? तो तुम ये सब कुछ नहीं कर सकते, इसलिए गवर्नमेंट वन परसेंट लेती है, फायदेमंद है। इमेजिन करो चालीस करोड़ का, चालीस करोड़ का वन परसेंट यानी चालीस हजार दे दो, बात को खत्म करो, ना गवर्नमेंट रिकॉर्ड चेक करने आएगी, ना गवर्नमेंट आपको कोई बात की तकलीफ देगी, और ना आपको मंथली रिटर्न देना है। आपको रिटर्न ईयरली देना है, क्वार्टरली स्टेटमेंट देना है, पेमेंट भी आपको क्वार्टरली करना है। कंपोजिशन स्कीम में हम देखेंगे, आपको आई बात समझ में? तो ये सब कंपोजिशन स्कीम में हम यहाँ पे डिस्कस तो करेंगे। तो ऐसे सिचुएशन में बेटा यहाँ पे हाँ, Composition Levy में, Composition Levy में स्मॉल परसेंटेज से आपसे टैक्स लिया जाता है। ड्रॉबैक ये है, you can not pass the tax to customer, you can not take the ITC, it pinch your pocket. हाँ, तुम्हारा खर्चा माना जाता है एक परसेंट। फायदा यह है कि रिकॉर्ड मेंटेन करने की जरूरत नहीं, फायदा यह है कि कंप्लायंसेस करने की जरूरत नहीं, फायदा यह है कि पेमेंट करने के लिए लॉन्गर पीरियड मिल जाता है। हाँ, Composition Levy में रजिस्ट्रेशन लेना पड़ता है, बी केयरफुल, Composition Levy में रजिस्ट्रेशन लेना पड़ता है, नहीं तो टैक्स कैसे दोगे। लेकिन कंपोजिट रेट से आपको टैक्स देना है, और गवर्नमेंट को टैक्स थोड़ा कम भी मिला तो चलेगा, टैक्स थोड़ा कम भी मिला तो चलेगा गवर्नमेंट को, पर एटलीस्ट गवर्नमेंट का भी एफर्ट्स बच जाते हैं इन लोगों के पीछे जाना, क्योंकि इन लोगों के पीछे एफर्ट्स लगा देंगे, वही वड़ा पाव वाले का एग्जाम्पल, इन लोगों के पीछे एफर्ट्स लगा देंगे तो फिर प्रॉब्लम जाएगा। फिर ओके, हमने पकड़ना चाहिए विजय माल्या को, हमने पकड़ना चाहिए नीरव मोदी को, हमने पकड़ना चाहिए बाकी बड़े प्लेयर्स को जो टैक्स इवैड करते हैं। हम इनको क्या पकड़ रहे हैं यहाँ पे? आई क्या बात आपको समझ में? तो ये था रिगार्डिंग टू यहाँ पे Composition Levy क्यों लाई गई, और ये बड़ी फायदेमंद है। रिटेल सेक्टर इससे खुश भी होता है कि भाई इतना पे कर दो, बात को ख़त्म करो। लेकिन इसमें बहुत सारे रिस्ट्रिक्शंस हैं, यानी अगर मैं आगे ये Composition Levy पढ़ाऊँ तो इतनी कंडीशंस और रिस्ट्रिक्शन है, तो एक आदमी फ्रस्ट्रेट होकर ये भी बोल देता है छोड़ भाई नहीं चाहिए, इसलिए फ्रस्ट्रेट होके मैं रिकॉर्ड मेंटेन करने को तैयार हूँ, मंथली रिटर्न देने को तैयार हूँ, मैं एक अकाउंटेंट लगाने को तैयार हूँ, कंसल्टेंट लगाने को तैयार हूँ। पर हम आगे देखेंगे ये स्कीम किसको बेनिफिशियल है किसको नहीं है। हाँ, इसमें एक डिफरेंस बता देता हूँ। नॉर्मल स्कीम में अगर आप नॉर्मल रेट से टैक्स दे रहे हो बारह परसेंट, अठारह परसेंट, अट्ठाईस परसेंट, तो आप क्रेडिट ले सकते हो और आप बर्डन पास ऑन कर सकते हो। अगर आप क्रेडिट ले रहे हो, बर्डन पास ऑन कर रहे हो, तो टैक्स का बर्डन आपके ऊपर नहीं आ रहा है, because burden is pass on, आपने बर्डन पास ऑन कर दिया है, टैक्स का बर्डन नहीं आता है नॉर्मल स्कीम में। सुनिए ध्यान से, नॉर्मल स्कीम में टैक्स का बर्डन नहीं आता है, लेकिन कंप्लायंस का बर्डन आ जाता है।
कंप्लायंस का बर्डन आ जाता है। और ये स्कीम में क्या होता है, कम ऑन ध्यान से सुनो, ये स्कीम में क्या होता है बेटा, ये स्कीम में यहाँ पे कंपोजिशन स्कीम में आप आईटीसी नहीं ले सकते हो, आप बर्डन पास ऑन नहीं कर सकते हो, तो जो भी टैक्स आप वन परसेंट कंपोजिट रेट से दे रहे हैं तो वो टैक्स का पूरा बर्डन आपके ऊपर आता है और वो आपका खर्चा माना जाता है, एक्सपेंसेस माना जाता है। Is it clear? तो ये था रिगार्डिंग टू Composition Levy. इसमें हम जो है सेक्शन टेन, हाँ सेक्शन टेन हम पढ़ेंगे। अगर आपको याद होगा तो यस कम ऑन, मुझे ये बताओ, सेक्शन सेक्शन सेवन क्या है? Supply, correct. सेक्शन सेवन क्या है? Supply. Eight composite and mix supply. Come on come on come on, बहुत अच्छे से आंसर दे रहे हो, come on. Section nine charging section और सेक्शन टेन कंपोजिशन स्कीम। हाँ यही मैं एक एक सेक्शन सेक्शन ऐसे आगे नहीं बढ़ेंगे। ये कोई सी लॉ जैसा सब्जेक्ट नहीं कि फटाफट फटाफट सेक्शन लर्न करो आप। सेक्शन बहुत स्लो चलते हैं यहाँ पे, उसमें नोटिफिकेशन, सर्कुलर्स एंड कंडीशंस, दुनिया भर की चीज़ें आती है फिर। और पहले बताओ क्या मेन डिस्कशन पहले तीस चालीस सेक्शन है, बाकी तो बाद में फास्ट हो जाता है, फिर बाद में दिक्कत नहीं जाती है। Is it clear? तो चलिए यहाँ पे हमने ये बात किया रिगार्डिंग टू सेक्शन की। सेक्शन टेन वन पूरा हम देखेंगे, रिलेटेड रूल्स, सीजीएसटी रूल्स भी है, रिलेटेड सीजीएसटी रूल्स भी है, पर आपको रूल्स याद रखने की ज़रूरत नहीं है। एक बार मैं कह देता हूँ, रूल्स याद रखने की ज़रूरत नहीं है। ओके, बस सेक्शन याद रख लो, दैट्स इनफ। ठीक है, तो चलिए सेक्शन टेन हम अब यहाँ डिटेल में देखेंगे। हम्म, आगे बढ़ने के पहले मैं थोड़ा एक कंपैरिजन ले लेता हूँ, तो आपको ये स्कीम समझने में और आसानी होगी। कंपैरिजन क्या, देखो यहाँ पे very small dealer, small dealer और बिग डीलर। ओके, बंदा अगर बहुत ही कम टर्नओवर का होगा तो उसका एग्रीगेट टर्नओवर दस लाख, बीस लाख या चालीस लाख, तो उसको थ्रेशोल्ड मिल जाएगा, गवर्नमेंट उसको बचा लेगी टैक्स देने से, थ्रेशोल्ड मिल जाएगा। हाँ, थ्रेशोल्ड वैसे नॉर्मली बीस लाख है, स्पेशल कैटेगरी ऑफ स्टेट में दस लाख है और कुछ केसेस में चालीस लाख है। हम थ्रेशोल्ड का डिस्कशन सेक्शन ट्वेंटी टू के तहत ओके हम आगे चैप्टर रजिस्ट्रेशन में करेंगे। Okay, don't worry about that. हाँ, थ्रेशोल्ड मैन्युफैक्चरर भी क्लेम कर सकता है, ट्रेडर भी क्लेम कर सकता है और सर्विस प्रोवाइडर भी क्लेम कर सकता है। यानी ये थ्रेशोल्ड रिस्ट्रिक्टेड नहीं कि only for manufacturer, only for trader और only for service provider. Threshold यहाँ पे कोई भी क्लेम कर सकता है, ठीक है, अगर वो सभी कंडीशन फुलफिल करता है और उसका turnover within this limit है। लेकिन ये टर्नओवर क्रॉस होने के बाद आपको Composition Levy भी है, मतलब ये टर्नओवर आपका क्रॉस हो गया तो आप रजिस्टर्ड हो गए, आपको रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा। बी केयरफुल, आपको रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा। और उसके बाद भी गवर्नमेंट कहती है कि ठीक है, आपको अभी भी कंप्लायंसेस नहीं करने हैं क्या, टैक्स तो देना पड़ेगा, कंप्लायंस नहीं करने हैं क्या, तो हम आपको Composition Levy का ऑप्शन देते हैं। ओके, तो Composition Levy तीन टर्नओवर में मिलती है, 1.5 CR, 75 लैक्स और 50 लैक्स। कब 1.5 CR मिलती है, कब 75 लैक्स मिलती है और कब 50 लैक्स मिलती है, इसके बारे में हम आगे बात करेंगे। ओके, हम आगे बात करेंगे, पर तीन लिमिट में ये Composition Levy मिलती है और ये तीनों भी क्लेम कर सकते हैं, मैन्युफैक्चरर, ट्रेडर और सर्विस प्रोवाइडर। लेकिन मैन्युफैक्चरर और ट्रेडर अलग सेक्शन में क्लेम करेगा और सर्विस प्रोवाइडर अलग सेक्शन में क्लेम करेगा। यानी मैन्युफैक्चरर और ट्रेडर जो है यहाँ पे टेन, सेक्शन टेन वन में क्लेम करेगा और सर्विस प्रोवाइडर जो है ओके यहाँ पे रेस्टोरेंट और कैटरिंग होगा, रेस्टोरेंट एक्सेट्रा होगा, तो वो सेक्शन टेन वन में क्लेम करेगा। और अदर सर्विस प्रोवाइडर हो गए तो सेक्शन टेन टू ए में क्लेम करेंगे। टेन टू ए ये सेक्शन पहली बार नया इंट्रोड्यूस किया है यहाँ पे। एक्चुअली ये नया नहीं है, पहले ये नोटिफिकेशन के थ्रू हैंडल होता था, लेकिन अब इसको एक्ट का ही पार्ट बना दिया है। ओके, इसको एक्ट का ही पार्ट बना दिया है। तो ये टेन टू ए से यहाँ पे ओके आ, उन्होंने कवर कर लिया है। और नॉर्मल स्कीम, नॉर्मल स्कीम जो है no doubt applicable to all. अगर आपको कंपोजिशन नहीं लेना है या आपका कंपोजिशन स्कीम का टर्नओवर ख़त्म हो गया तो यहाँ पे नॉर्मल स्कीम में आप आ सकते हो। ये बात हुई नॉर्मल स्कीम की। चलिए आगे बढ़ते हैं। भाई बेनिफिट्स क्या है अगर मैं थ्रेशोल्ड में हूँ, अगर मैं कंपोजिशन में हूँ और अगर मैं नॉर्मल में हूँ। ओके, तो बेनिफिट क्या है नॉर्मल स्कीम के, कंपोजिशन स्कीम के? तो अब बेनिफिट बता देता हूँ। Tax benefit, no tax is payable. अगर आप थ्रेशोल्ड में हो तो नो टैक्स इज पेएबल, आपको कोई भी टैक्स देने की ज़रूरत नहीं है, आपको कोई भी टैक्स देने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप कंपोजिशन में स्कीम में हो तो tax is payable at composite rate, tax is payable at composite rate, बहुत कम रेट से टैक्स देना है आपको, कंपोजिट रेट। और अगर आप नॉर्मल स्कीम में हो तो tax is payable payable at normal rate, आपको जो टैक्स देना है वो आपको नॉर्मल रेट से देना है, tax is payable at normal rate. ठीक है, तो ये था रिगार्डिंग टू टैक्स बेनिफिट। उसके बाद में प्रोसीजरल बेनिफिट क्या है तीनों स्कीम में, आई रिपीट, तीनों स्कीम में प्रोसीजरल बेनिफिट क्या है तो देखिएगा। प्रोसीजरल बेनिफिट है कि अगर आप थ्रेशोल्ड में हो तो रजिस्ट्रेशन की कोई जरूरत नहीं है, no need to take registration. अगर थ्रेशोल्ड में हो तो रजिस्ट्रेशन लेने की जरूरत नहीं है। कंपोजिशन स्कीम में हो, इवन दो आप कंपोजिट रेट से दे रहे हो पर रजिस्ट्रेशन आपको लेना पड़ेगा, is required, registration is required. और नॉर्मल स्कीम में तो obviously registration is required, is required. Okay, उसके बाद में जीएसटी इनवॉइस। ओके, यहाँ जीएसटी इनवॉइस नॉट रिक्वायर्ड। आप अगर थ्रेशोल्ड 20 लाख तक का टर्नओवर, 10 लाख तक का और कुछ केसेस में 40 लाख तक का टर्नओवर कर रहे हो तो नॉट रिक्वायर्ड। हाँ, अगर आप यहाँ पे हम्म GST invoice not required. Next बेटा, अगर आप यहाँ इसमें कंपोजिशन स्कीम में आपको बिल ऑफ सप्लाई देना जरूरी है। बिल ऑफ सप्लाई, ये बिल ऑफ सप्लाई कंसेप्ट बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये मैं वैसे आगे समझाऊंगा। यहाँ टैक्स इनवॉइस नहीं होता है, यहाँ बिल ऑफ सप्लाई होता है और ये बिल ऑफ सप्लाई आपको देना पड़ेगा। और नॉर्मल स्कीम में टैक्स इनवॉइस आपको देना पड़ेगा। कुछ नहीं, सिंपल कंसेप्ट है। देखो, इंडिया में हम इनवॉइस को बिल भी कहते हैं और इनवॉइस भी कहते हैं। नॉर्मली बिल ही कहते हैं, भैया जी बिल दे दो, ओके, बिल ही कहते हैं। तो गवर्नमेंट क्या कह रही है कि अगर आप कंपोजिशन स्कीम में हो, कंपोजिशन स्कीम में वो डॉक्यूमेंट में टैक्स नहीं लगाया जाता। क्यों? क्योंकि जो भी कंपोजिट डीलर है वो आपको टैक्स पास ऑन नहीं करता है। अगर वो आपको टैक्स पास ऑन नहीं कर रहा है तो उसको फिर टैक्स इनवॉइस मत बोलना, उसको कहना बिल ऑफ सप्लाई, यानी बिल दिया जा रहा है सप्लाई का जस्ट, उसमें टैक्स नहीं लगाया जा रहा है, तो इसलिए उसको ओके यहाँ पे बिल ऑफ सप्लाई कहा जा रहा है। नॉर्मल स्कीम में होगा तो tax invoice. GST record not required. Okay, यहाँ पे limited records is required. Limited मतलब आपको सिर्फ लिमिटेड रिकॉर्ड्स। और अगर आप ध्यान से सुनिएगा, लिमिटेड रिकॉर्ड्स आपको चाहिए, और अगर आप यहाँ नॉर्मल स्कीम में हो तो all GST records, all GST records to be maintain, to be maintain.
आपको पूरा जीएसटी के रिकॉर्ड्स मेंटेन करना जरूरी है। उसके बाद में आईटीसी, आईटीसी में जहां तक देखा जाए बेटा तो नॉट एलिजिबल। आईटीसी थ्रेशोल्ड में हो तो आपको आईटीसी नहीं मिलता है, नॉट एलिजिबल। कंपोजिशन में हो तो नॉट एलिजिबल, आपको आईटीसी नहीं मिलता है कंपोजिशन में भी। लेकिन आप नॉर्मल स्कीम में हो तो आप आईटीसी ले सकते हो, एलिजिबल फॉर आईटीसी, आप आईटीसी ले सकते हो। जीएसटी रिटर्न नॉट रिक्वायर्ड, अगर आप थ्रेशोल्ड में हो तो कोई जीएसटी रिटर्न देने की जरूरत नहीं है। ओके, रिक्वायर्ड, रिक्वायर्ड इसमें ऐसा है बेटा, रिटर्न जो है तो रिटर्न आपको ईयरली बेसिस पे देना पड़ता है, स्टेटमेंट, स्टेटमेंट क्वार्टरली बेसिस पे देना पड़ता है। हम ये रिटर्न और स्टेटमेंट क्या होता है हम आगे पढ़ेंगे, बस इतना ही लिखो कि रिटर्न जो है ईयरली बेसिस पे और स्टेटमेंट क्वार्टरली बेसिस पे। और यहाँ नॉर्मल स्कीम में ओके रिटर्न मंथली और क्वार्टरली बेसिस पे, मंथली और क्वार्टरली बेसिस पे, क्वार्टरली बेसिस पे। कुछ केसेस में मंथली है तो कुछ केसेस में क्वार्टरली बेसिस पे। तो ये जो है बेटा यहाँ पे जैसे आई एम टॉकिंग अबाउट यहाँ की प्रोसीजरल बेनिफिट क्या है, एक बार मैं प्रोसीजरल बेनिफिट आपको बता देता हूँ। अगर आप कंपोजिशन स्कीम लेते हो तो आपको रजिस्ट्रेशन तो लेना पड़ेगा, पर टैक्स इनवॉइस देने की कोई ज़रूरत नहीं है। वहाँ पे बिल ऑफ सप्लाई ये डॉक्यूमेंट होता है। रिकॉर्ड्स मेंटेन आपको सिर्फ टर्नओवर से रिलेटेड रिकॉर्ड्स मेंटेन करना पड़ता है, लिमिटेड एक्सटेंट तक रिकॉर्ड मेंटेन करना पड़ता है। जीएसटी के सभी रिकॉर्ड्स आपको मेंटेन करने की कोई ज़रूरत नहीं है। और उसके बाद में नेक्स्ट आईटीसी आपको नहीं मिलेगा, जीएसटी रिटर्न भी आपको लॉन्गर पीरियड मिलेगा ईयरली बेसिस पे। ओके, स्टेटमेंट आपको क्वार्टरली बेसिस पे और पेमेंट भी आपको क्वार्टरली बेसिस पे होगा। आई रिपीट, पेमेंट भी आपका क्वार्टरली बेसिस पे होगा। आई होप यू अंडरस्टूड. ठीक है, तो ये था अबाउट यहाँ पे प्रोसीजरल बेनिफिट्स हमने देखा कि तीनों स्कीम में threshold, composition scheme as well as normal scheme. ठीक है, चलो आगे का डिस्कशन देखते हैं हम। नेक्स्ट बेटा हम ये देखेंगे कि आ, <clears throat> सेक्शन 10 में Composition Levy जो है एक जो सप्लायर ऑफ गुड्स को दिया गया मैन्युफैक्चरर और ट्रेडर को, उसकी लिमिट और उसका कंडीशंस, उसकी प्रोविजंस अलग है। और सर्विस प्रोवाइडर को जो पहले नोटिफिकेशन के थ्रू दिया गया था, अब वो सेक्शन में ही ऐड कर दिया है टेन टू ए। तो सर्विस प्रोवाइडर को भी जो Composition Levy दी है, ओके, पर उसकी लिमिट, उसके रेट और उसकी रिस्ट्रिक्शंस और कंडीशंस अलग-अलग है। तो सब स्टार्ट करने के पहले मैं एक टेबल ड्रॉ करूंगा। ये टेबल में एक आपको जस्ट एक ओवरऑल आइडिया दूंगा कि एक मैन्युफैक्चरर, ट्रेडर को Composition Levy कैसे मिलती है और एक सर्विस प्रोवाइडर को कैसे मिलती है, दोनों में क्या डिफरेंस है, एक ब्रॉड सेंस में समझ लो। फिर हम बहुत डीप में जाएंगे हर प्रोविजन के, सेक्शन 10(1 की, 2 की, सेक्शन 2A की, इसके ओके सभी प्रोविजंस के हम डीप में जाएंगे। क्लियर? तो नेक्स्ट पेज पे, okay next page blank page दिया है, आपके, अगर आपके पास डिजिटल नोट्स हो तो आप नोटबुक में लिख लेना। यहाँ पे डिफरेंस मैं ये लिखूंगा, difference difference between Composition Levy, आप मेरे साथ लिखते जाइएगा, Composition Levy under section 10(1 and under section 10(2A, 10(2A, ठीक है। ऐसा टेबल बनेगा आपका। पहले इसमें आएगा particulars, Composition Levy under section 10(1 and Composition Levy levy under section 10(2A, under section 10(2A। पहला एलिजिबल पर्सन, ब्रॉड सेंस में समझ लो, हो सकता है थोड़ा बहुत आपको समझ में ना आए, डोंट वरी, हम इसको बहुत डिटेल में देखने वाले हैं, पर ब्रॉड सेंस में समझ लो। एलिजिबल पर्सन कौन एलिजिबल पर्सन है, तो यहाँ पे Composition Levy में मैं आपको बता दूं एलिजिबल पर्सन कौन हो गया, तो यहाँ लिख लो manufacturer, manufacturer, sorry manufacturer, supplier of goods, supplier of goods, second trader, again supplier of goods, and supplier of goods, and third restaurant, catering etcetera. Okay, restaurant catering etcetera. तो अगर आपको schedule 2 para 6 clause B कुछ याद आ रहा है? Schedule 2 para 6 works contract second, इसमें restaurant catering mess eating joints यानी कोई भी ऐसी सर्विस जिसमें फूड सप्लाई किया जा रहा है वो इसमें कवर होता है। ओके, तो तीन कैटेगरी ऑफ लोग इसमें कवर होते हैं, लेकिन ये सप्लाई ऑफ सर्विस है, ये सप्लाई ऑफ सर्विस है। अब ध्यान से सुनोगे, टेन वन की जो Composition Levy है, आई रिपीट, टेन वन की जो Composition Levy है ये predominantly for supply of goods है। I repeat, predominantly for supply of goods है, और एक ही ऐसी सर्विस है जिसको टेन वन की Composition Levy मिलती है। ओके, एक ही ऐसी, एक ही ऐसी सर्विस है जिसको टेन वन की Composition Levy मिलती है, और वो सर्विस कौन सी है बेटा? वो सर्विस है रेस्टोरेंट एंड कैटरिंग या मेस ईटिंग जॉइंट एक्सेट्रा, जो clause B para 6 of schedule 2 में आते हैं। Clause B para 6 of schedule 2 में आते हैं। ओके, वो इसमें एलिजिबल है। तो predominantly it is for supplier of goods. Note, predominantly it is predominant, it is for supplier of goods, जो गुड्स में डील करते हैं, एंड रेस्टोरेंट और कैटरिंग, रेस्टोरेंट और कैटरिंग। ठीक है, तो ये जो है ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि टेन वन की स्कीम ये सप्लायर ऑफ गुड्स के लिए है प्रीडोमिनेंटली यहाँ पे, और रेस्टोरेंट और कैटरिंग के लिए है। I hope आप ये बात समझ गए होंगे। ठीक है, नाउ नेक्स्ट टेन टू ए की स्कीम जो पहले नोटिफिकेशन के थ्रू थी, अब वो सेक्शन में इनकॉर्पोरेट कर दी गई बाय फाइनेंस एक्ट 2019। ओके, तो अब यहाँ पे देखिएगा टेन टू की स्कीम, एवरी पर्सन, ये टेन टू की स्कीम देखो, every person who is not eligible, who is not eligible for Composition Levy Composition levy under section 10(1, that is, हाँ, हर वो पर्सन जो 10(1 में एलिजिबल नहीं हुआ वो 10(2A में ट्राई कर सकता है। हाँ सर कैसे, रुक जाना, डिटेल डिस्कशन बाद में करेंगे। हर वो पर्सन जो 10(1 में एलिजिबल नहीं होगा वो 10(2A में ट्राई कर सकता है Composition Levy में। यहाँ पे <clears throat> सप्लायर ऑफ सर्विस, हाँ सप्लायर ऑफ सर्विस, ओके, तो एवरी सप्लायर ऑफ सर्विस क्यों? क्योंकि 10(1 की जो Composition Levy है वो मैन्युफैक्चरर, ट्रेडर और सर्विस सेक्टर में सिर्फ एक ही सेक्टर को है, और वो सर्विस सेक्टर में एक सेक्टर है रेस्टोरेंट और कैटरिंग और ईटिंग जॉइंट, मेस वगैरह, इनको ही 10(1 की स्कीम है। अगर आप प्योरली सप्लायर ऑफ सर्विस हो, आप चार्टर्ड अकाउंटेंट हो, लॉयर हो, आर्किटेक्ट हो, सप्लायर ऑफ सर्विस हो, तो ऐसे केस में आपको 10(2A की स्कीम मिलेगी। क्यों? क्योंकि आप 10(1 में एलिजिबल नहीं होगे। क्यों नहीं एलिजिबल होगे, कैसे नहीं होगे, हम बाद में देखेंगे। अभी हम ब्रॉड सेंस में डिफरेंस देख रहे हैं। आई बात समझ में? तो अब ऐसे केस में सप्लायर ऑफ सर्विस और, और अब मैं जो दूसरा पॉइंट लिखने जा रहा हूं बड़ा इंपॉर्टेंट है। ओके, दूसरा पॉइंट है मैन्युफैक्चरर या ट्रेडर, सुनो सुनो सुनो, मैन्युफैक्चरर और ट्रेडर और restaurant and catering who, who were ineligible, हाँ, who were ineligible to take Composition Levy under 10(1, who were ineligible for Composition Levy under 10(1। हाँ, कुछ ऐसा हो सकता है कि यहाँ पे मैन्युफैक्चरर, ट्रेडर और रेस्टोरेंट कैटरिंग 10(1 की कोई कंडीशन वो फुलफिल नहीं कर रहे हैं। अगर 10(1 की कोई कंडीशन वो फुलफिल नहीं कर रहे हैं तो ऐसे सिचुएशन में वो यहाँ पे 10(2A में अप्लाई कर सकते हैं अगर वो 10(2A की कंडीशन फुलफिल कर रहे हैं। अब बहुत सी बात आपको मेरी बड़बड़ बड़बड़ बड़ जितनी भी समझ में आती है इनफ, क्योंकि मैंने अभी तक पूरा डिस्कशन स्टार्ट नहीं किया है, ब्रॉड सेंस में आपको ये बता रहा हूँ। तो जस्ट लिख लो, नहीं समझ में आओगा आगे एक एक बात, एक एक बात आपको ओके बहुत अच्छे से समझाऊँगा और एक एक प्रोविजन को चुन चुन के, चुन चुन के यहाँ पे डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा। ठीक है, तो यहाँ पे मैन्युफैक्चरर और ट्रेडर और रेस्टोरेंट और catering who were ineligible, who were ineligible to Ineligible for composite levy, composite levy under section 10(1। जो 10(1 में इनएलिजिबल थे कंपोजिट लेवी के लिए, वो यहाँ ट्राई कर सकते हैं। सब्जेक्ट टू, एक वर्ड डाल देता हूँ, subject to fulfilment of, fulfilment of conditions of section 10(2A। ठीक है, आप उधर इनएलिजिबल हुए लेकिन आपको इधर मिल सकती है Composition Levy, पर 10(2A की जो कंडीशन है वो भी फुलफिल करना पड़ेगा। अगर आप उसमें फिट होते हो, वो कंडीशन फुलफिल करते हो, तो आपको Composition Levy मिल जाएगी 10(2A की। चलो, ये पहला डिफरेंस हुआ। यहाँ पे पहले डिफरेंस को एंड करते हैं, उसके बाद में दूस-, दूसरा difference, okay, turnover for composite levy, composite levy. तो ये जो कंपोजिट लेवी मिलती है ये 1.5 करोड़ तक मिलती है। आई रिपीट, 10(1 की कंपोजिट लेवी यानी 1.5 करोड़ तक आप कंपोजिट टैक्स पे कर सकते हो। तो here aggregate turnover, aggregate turnover up to 1.5 CR, 1.5 CR। तो यहाँ पे या अगर 10(2A के स्कीम के लिए आप ट्राई कर रहे हो तो टर्नओवर की लिमिट जो होगा वहाँ aggregate turnover, aggregate turnover up to 50 lakhs, ये 50 लाख तक की स्कीम है। इसलिए ओके, मैन्युफैक्चरर और ट्रेडर पहले इसमें ट्राई करेंगे क्योंकि इसमें 1.5 करोड़ तक का लिमिट है। रेस्टोरेंट और कैटरिंग पहले इसमें ट्राई करेंगे, 1.5 करोड़ तक का लिमिट है। ओके, ये स्कीम सर्विस प्रोवाइडर को नहीं मिलती एक्सेप्ट रेस्टोरेंट और कैटरिंग। ओके, नेक्स्ट यहाँ ये scheme specially predominantly service provider के लिए, सप्लायर ऑफ सर्विस के लिए है। और ऐसे मैन्युफैक्चरर, ट्रेडर, रेस्टोरेंट, कैटरिंग जो नहीं उधर ले पाए, चलो 1.5 करोड़ के नहीं ले पाए तो यहाँ पे 50 लाख के लिए तो ट्राई करते हैं अगर इसकी कंडीशन फुलफिल होती है। तो ब्रॉड सेंस में गो क्या, तो सप्लायर ऑफ सर्विसेज को, सप्लायर ऑफ सर्विसेज को 50 लाख तक का स्कीम दिया है प्रीडोमिनेंटली। ये actually scheme predominantly supplier of service के लिए, प्रीडोमिनेंटली, सॉरी, प्रीडोमिनेंटली सप्लायर ऑफ सर्विस के लिए, ठीक है। एग्रीगेट टर्नओवर यहाँ पे 1.5 सीआर का लिमिट है, तो यहाँ पे 50 लाख का लिमिट है। चलो ये दूसरा डिफरेंस हमारा हो गया। उसके बाद में नेक्स्ट, नेक्स्ट यहाँ पे कंपोजिट रेट, आपके कंपोजिट रेट क्या रहेगा? कंपोजिट रेट, यहाँ कंपोजिट रेट बेटा फॉर मैन्युफैक्चरर, मैन्युफैक्चरर और ट्रेडर, ट्रेडर ये कंपोजिट रेट है 1%, और फॉर रेस्टोरेंट और कैटरिंग यहाँ पे कंपोजिट रेट है 5%, ठीक है, यहाँ कंपोजिट रेट है 5%। और यहाँ पे फॉर एलिजिबल पर्सन, जो भी एलिजिबल होगा यहाँ एक ही रेट है, एलिजिबल पर्सन, यहाँ कंपोजिट रेट है 6%। यहाँ कंपोजिट रेट कितना है बेटा? 6%। यहाँ दो कंपोजिट रेट है, मैन्युफैक्चरर ट्रेडर के लिए 1% है, रेस्टोरेंट कैटरिंग के लिए 5% है। तो यहाँ पे जो है ओके एलिजिबल पर्सन होगा तो 6% का कंपोजिट रेट है, यहाँ पे दिया गया है ये स्कीम के तहत, ठीक है। आ, उसके बाद में बाकी तो मोस्टली कंडीशन सेम है। हम्म, स्पेशल कैटेगरी ऑफ स्टेट के लिए, special category of state, special category of state के लिए टर्नओवर लिमिट कितनी होगी? टर्नओवर लिमिट तो नॉर्मली टर्नओवर लिमिट है 1.5 सीआर, लेकिन अगर आप स्पेशल कैटेगरी ऑफ स्टेट में आते हो तो टर्नओवर लिमिट है, तो aggregate turnover, aggregate turnover up to 75 lakhs, 75 lakhs मतलब क्या, अगर आप स्पेशल कैटेगरी ऑफ स्टेट में आते हो, याद है ना आपको, तो आपको ये लिमिट जो मिलेगी ये 1.5 करोड़ की नहीं मिलेगी। स्पेशल कैटेगरी ऑफ स्टेट में 75 लाख की लिमिट दी है, रीजन हम बाद में देखेंगे। यानी आपको कंपोजिट रेट 75 लाख तक ही मिल सकता है, उसके बाद में नहीं मिल सकता है। वो था स्पेशल कैटेगरी ऑफ स्टेट के लिए। तो यहाँ पे ओके, यहाँ अगर टेन टू ए में हो और आप स्पेशल कैटेगरी ऑफ स्टेट में हो तो यहाँ 50 लाख ही मिलेगा, यहाँ ऐसा कोई बाइफर्केशन नहीं है। Aggregate turnover up to 50 lakhs, अप टू बेटा 50 लैक्स। तो यहाँ आपको पूरा 50 लैक्स का मिलेगा। तो एक और डिफरेंस क्या, नॉर्मल यहाँ पे 1.5 सीआर है, यहाँ पे 50 लाख है। यहाँ स्पेशल कैटेगरी ऑफ स्टेट होगा तो फिर 1.5 सीआर नहीं, ओके, यहाँ पे 75 लैक्स है, तो यहाँ पे स्पेशल कैटेगरी ऑफ स्टेट भी होगा तो भी 50 लाख है, मतलब नॉर्मल भी 50 लाख है और स्पेशल कैटेगरी ऑफ स्टेट भी 50 लाख है। ठीक है, तो ये हुआ। तो यहाँ ये कुछ मेजर डिफरेंसेस हमने देखे। बाकी बेटा और कुछ डिफरेंसेस हो गए तो खाली नीचे ब्लैंक स्पेस रहने दो। ओके, डिस्कशन करते करते अगर हमें और कुछ मिले तो हम लिख लेंगे, नहीं मिले तो इन्हें इतने ही इनफ है। ये डिफरेंसेस हमने यहाँ पे देखे regarding to composition levy under section 10(1 and composition levy under section 10(2A। यानी हमें ब्रॉड सेंस में अब दो Composition Levy देखना है, 10(1 की और 10(2A की। ठीक है, तो चलो स्टार्ट करें हम। ओके, Composition Levy अंडर 10(1 पहले पूरा कंप्लीट करते हैं, फिर जाते हैं 10(2A पे। ठीक है, चलिए तो नेक्स्ट हम डिस्कशन चालू करेंगे सेक्शन 10 सब सेक्शन 1। तो 10(1 की कंपोजिशन स्कीम, जैसे लास्ट वीडियो में हमने देखा कि 10(1 की composition scheme predominantly supplier of goods के लिए, जैसे manufacturer engage in supplier of goods, trader engage in supplier of goods, तो प्रीडोमिनेंटली सप्लायर ऑफ गुड्स के लिए है। और 10(2A स्कीम जो है वो सप्लाई ऑफ सर्विसेज के लिए दी गई। दोनों की टर्नओवर लिमिट जो है बेटा अलग-अलग दिया गया है। तो चलिए यहाँ पे देखिएगा, अब इसके एक एक लाइन बहुत अच्छे से ध्यान से समझकर ओके, आ, यहाँ पे आपको सुनना है और इससे रिलेटेड एक एक लाइन का डिस्कशन जो है आपको मेरे साथ यस, आ, डिस्कस करना है, मेरे साथ रंग जाना है। ठीक है, तो ये पूरे चैप्टर में मेरे साथ रंग जाओ बेटा, रंग दे मुझे गेरुआ। ठीक है, तो चलिए यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। Notwithstanding to anything to the contrary contained in this act, but subject to provision of section 9(3 and 9(4. What it means? It means बेटा कि, uh, this section 10(1 prevail करेगा सभी सेक्शन पे। तो पहली लाइन तो कैसी है? पहली लाइन बादशाह लाइन है। ओके, ये कहती है कि भाई ये सेक्शन सभी पे प्रिवेल होगा, notwithstanding to anything contain any, uh, any provision of this act. लेकिन दूसरी लाइन जो है, uh, कि भीगी बिल्ली बना देती है। दूसरी लाइन क्या कहती है? बट सब्जेक्ट टू 9394, वहाँ रिवर चार्ज को ध्यान में रखते हुए। तो बेटा मुझे ये दो लाइन पढ़ के, uh, मेरे घर का एग्जाम्पल याद आ रहा, याद आ जाता है। ओके, बाहर तो मैं यहाँ पे बादशाह हूँ, किंग हूँ, ओके, लेकिन घर पे, अ, जाओ तो वाइफ के सामने 9394 लग जाता है। ओके, तो इन सिंपल वर्ड बाकी सभी प्रोविजन पे वो ओवर रूल करेगा, लेकिन रिवर्स चार्ज के केस में ये ओवर रूल नहीं करेगा। अभी मैं जस्ट समझाने की कोशिश करता हूँ, नहीं समझा तो बहुत अच्छी बात, कंफ्यूज हुए तो बहुत अच्छी बात, और समझ गया तो मुझे डाउटफुल है ऐसे कैसे समझ गया, ठीक है, पर कोशिश करता हूँ, नहीं समझा तो डोंट वरी, आगे मैं उसका एग्जाम्पल लूँगा। देखो समझ जाता है एक लाइन में, ठीक, अदरवाइज डिटेल एनालिसिस आगे होता है। आ, जैसे आप कंपोजिशन डीलर हो, आपने कंपोजिशन स्कीम ले ली और आपने ये पसंद किया कि नहीं मैं नॉर्मल रेट से नहीं जाऊंगा, मैं टर्नओवर बेस्ड कंपोजिट रेट से दूंगा डेढ़ करोड़ तक। हाँ, मैं उसका खामियाजा भुगतने के लिए तैयार हूँ, और वो ये कि उसके जो नुकसान है कि आप आईटीसी नहीं ले सकते, आप आईटीसी पास ऑन नहीं कर आ, पास ऑन नहीं कर सकते। हाँ, फ़ायदा ये है कि रिकॉर्ड्स जो है वो आप मेंटेन करने की ज़रूरत नहीं है। तो जो भी आप कंपोजिशन स्कीम लेना चाहते हो अपने आउटवर्ड सप्लाई पे, आई रिपीट, अपने आउटवर्ड सप्लाई पे जो भी आप सप्लाई करोगे उसके ऊपर कंपोजिशन स्कीम लेना चाहते हो तो नो डाउट आपको कोई नहीं रोकेगा, ये प्रोविजन प्रिवेल होगी। अगर आप एक बार डिसाइड कर लो कि हाँ आप अपने आउटवर्ड सप्लाई पे कंपोजिशन स्कीम लेना चाहते हो तो इंडिया का कोई भी बंदा आपको नहीं रोक सकता, दिस प्रोविजन विल प्रिवेल। लेकिन अगर आपने आपके आउटवर्ड सप्लाई के लिए कंपोजिशन स्कीम ले ली और आपने ऐसी कोई सर्विस ली या गुड्स लिया जो रिवर्स चार्ज में 9394, 93 नोटिफाइड गुड्स सर्विसेज और 94 रजिस्टर्ड टू अनरजिस्टर्ड, तो आपने किसी ऐसे बंदे से गुड्स या सर्विस ले लिया जो रिवर्स चार्ज में, कम ऑन कम ऑन, जो किसमें बेटा रिवर्स चार्ज में है, तो ऐसे बंदे से गुड्स और सर्विसेज ले लिया, तो वो सिचुएशन में यहाँ पे आ, यस आ, आपको पूरा टैक्स देना पड़ेगा। रिवर्स चार्ज में लिया तो पूरा टैक्स देना पड़ेगा। आ, मतलब क्या, उसके ऊपर आप कंपोजिशन स्कीम अप्लाई नहीं कर सकते, समझ लो। ओके, मैं मेरे आउटवर्ड सप्लाई पे कंपोजिशन स्कीम लग, मैं स्टेशनरी शॉप है मेरी और मैं रिटेलर हूँ, मैं कंपोजिशन स्कीम लेना चाहता हूँ। और अभी एक बात मुझे याद आई तो मैं आपको बता देता हूँ, कंपोजिशन स्कीम बेनिफिशियल उन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा है जिनके कस्टमर ऐसे हैं जो टैक्स इनवॉइस नहीं चाहते हैं और जो आईटीसी नहीं लेना चाहते। अभी मेरी बात ध्यान से सुनना, कंपोजिशन स्कीम उन लोगों के लिए बहुत अच्छा है जो रिटेल सेक्टर में है, ऐसे कस्टमर को बेच रहे हैं जो जिनको आईटीसी से कोई लेना देना नहीं है। हाँ, पर उन लोगों के लिए कंपोजिशन स्कीम अच्छी नहीं है जिनके कस्टमर ऐसे जिन्हें टैक्स इनवॉइस चाहिए और इनवॉइस में सीजीएसटी और एसजीएसटी लगाकर चाहिए, क्योंकि वो क्रेडिट लेना चाहते हैं। तो फिर सेलर ने कंपोजिशन स्कीम नहीं लेनी चाहिए क्योंकि उनके बायर आईटीसी चाहते हैं। पर आप रिटेलर हो, स्टेशनरी शॉप हो, आपकी बुक्स की शॉप है, ग्रॉसरी शॉप है, हार्डवेयर शॉप है और आपके कस्टमर को आईटीसी से कोई लेना देना नहीं है, तो फिर आप कंपोजिशन स्कीम लो, आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होगी कंपोजिशन स्कीम। आगे हम इस बारे में भी बात करेंगे कि आप ऐसा नहीं कर सकते, कुछ टर्नओवर पे कंपोजिशन स्कीम, कुछ टर्नओवर पे कंपोजिशन स्कीम नहीं, ऐसा नहीं कर सकते। अगर आपने कंपोजिशन स्कीम ले ली तो दैट्स ऑल, आपका पूरा का पूरा टर्नओवर कंपोजिशन स्कीम में आ जाएगा। इसके बारे में भी हम आगे बात करेंगे।
बहुत इनिशियल स्टेज पे अभी। तो मैं स्टेशनरी शॉप वाला हूँ और मैं यहाँ पे मेरा सप्लाई कंपोजिशन स्कीम में ले रहा हूँ। अब मैंने कोई लॉयर से सर्विस ली, लीगल सर्विस ले ली, अब लॉयर से लीगल सर्विस ले ली और लेने वाला बिजनेस एंटिटी है, क्योंकि है तो मैं बिजनेस एंटिटी और लेने वाला बिजनेस एंटिटी है, तो रिवर्स चार्ज मेरे पे आ जाएगा। ओके, तो अब मेरा रिवर्स चार्ज आ जाएगा, तो जो मैंने इनवर्ट सप्लाई लॉयर से सर्विस ली, बेटा ध्यान से सुनना मेरी बात, जो इनवर्ट सप्लाई लॉयर से सर्विस ली तो क्या उसका भी मैं कंपोजिशन स्कीम ले सकता हूं? नहीं, ये कंपोजिशन स्कीम आउटवर्ड सप्लाई पे है, इनवर्ट सप्लाई पे नहीं है, रिवर्स चार्ज पे नहीं है। मतलब जो लॉयर से मैंने सर्विस ली उसका पूरा 18% से मुझे टैक्स देना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि दूसरी लाइन ये कहती है सब्जेक्ट टू 9394, मतलब 9394 प्रिवेल करेगा। अगर आपको रिवर्स चार्ज में लायबिलिटी आएगी तो 9394 के तहत आपको पूरा का पूरा टैक्स देना पड़ेगा। बस यहां तक, इससे ज्यादा और समझना है तो आगे मैंने एग्जाम्पल के साथ, केस स्टडी के साथ मैंने लिया है, हम प्रॉब्लम भी सॉल्व करेंगे और वहां डिटेल में डिस्क्राइब करूंगा। ओके, चलो थोड़ा आगे बढ़ते हैं। तो आप देखो वो क्या कहते हैं, रजिस्टर पर्सन। हाँ ख्याल रहे ये कंपोजिशन स्कीम रजिस्टर पर्सन को ही मिलेगी, मतलब ओके अगर कंपोजिशन स्कीम लेना है तो आपको रजिस्टर्ड होना पड़ेगा। अब इसमें दो केसेस लेता हूँ रजिस्टर पर्सन की। ओके, एक बेटा यहाँ पे कि आपका थ्रेशोल्ड क्रॉस हो गया, 20 लाख क्रॉस हो गया, आप रजिस्टर्ड हो गए। रजिस्टर्ड 20 क्योंकि होना ही पड़ेगा, दूसरा ऑप्शन नहीं है। अगर आपका थ्रेशोल्ड क्रॉस हो जाए तो आपको रजिस्ट्रेशन लेना ही पड़ता है। आपने रजिस्ट्रेशन ले लिया, हाँ अब आप डिसाइड करते, कर सकते हो कि आपको कंपोजिशन स्कीम लेना है या नहीं लेना है, तो आप रजिस्टर्ड पर्सन होने चाहिए। एक कंसेप्ट और आएगा रजिस्ट्रेशन में, voluntary registration. Okay, voluntary registration का मतलब ये बेटा कि अगर आप थ्रेशोल्ड के नीचे हो, 20 लाख के नीचे हो, तो ऐसे केस में आपको रजिस्ट्रेशन तो भी, भी लेना है तो ले सकते हो। हाँ, लेकिन अगर आपने रजिस्ट्रेशन ले लिया तो आपको टैक्स लेना पड़ेगा। तो अगर आपने वॉलंटरी रजिस्ट्रेशन ले लिया होगा, come on come on come on मेरी बात सुनना, अगर आपने वॉलंटरी रजिस्ट्रेशन ले लिया होगा तो वो सिचुएशन में भी आपको जो है ओके आप रजिस्टर्ड पर्सन माने जाओगे और आप कंपोजिशन स्कीम ले सकते हो। तो दोनों केस में वॉलंटरी ले लिया होगा या थ्रेशोल्ड क्रॉस होने के बाद ले लिया होगा, आप रजिस्टर्ड पर्सन होना जरूरी है और ये composition scheme only registered person को ही मिलेगी। चलो आगे बढ़ते हैं। और registered person whose aggregate turnover, आपके जो भी डाउट्स और क्वेश्चन है लिख के रखो, मेरे एक्सप्लेनेशन में सभी डाउट सॉल्व हो जाएंगे, डोंट वरी फॉर दैट। और नहीं हुए तो व्हाट्सएप पे आप कर ही सकते हो, मेरी रिसर्च टीम आपको जवाब दे रही है। ओके, और मैं भी आपको कभी-कभी कुछ व्हाट्सएप मैं भी सॉल्व करने लेता हूँ, रोज का एक घंटा मैं भी लेता हूँ, तो उसमें भी आपको आंसर मिल जाएंगे, डोंट वरी फॉर दैट। लेकिन आप लिख के रखो आपके questions, okay, don't stuck to any questions. मेरे पूरे एक्सप्लेनेशन में या नेक्स्ट सेशन के रिविजन में ओके आपके सभी डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। चलिए A registered person whose aggregate turnover, aggregate turnover, come on, come on, come on, aggregate turnover मतलब all taxable supply, all taxable supply, okay, except inward supply. दूसरा क्या, uh, exempt supply, exempt supply includes nil rate, wholly exempted, non, non taxable. Okay, मतलब यहाँ वर्ड एग्रीगेट टर्नओवर एक बार रिवाइज कर लेते हैं, फिर हम समझने की कोशिश करेंगे। तो एग्रीगेट टर्नओवर, एग्रीगेट टर्नओवर में all taxable supply, exempt supply में तीनों सप्लाई, एक्सपोर्ट सप्लाई और interstate supply under same PAN, आपका स्टॉक ट्रांसफर भी आपका एग्रीगेट टर्नओवर माना जाएगा। तो चलिए, a registered person whose aggregate turnover in preceding financial year did not exceeds 1.5 CR, did not exceeds 1.5 CR or 75 lakhs in special category, category of state except the Assam, Himachal Pradesh and Jammu and Kashmir may opt to pay in lieu of tax payable under section 91 an amount calculated at such rate as prescribed but not exceeding. Okay, तो थोड़ा ये ध्यान से सुन लीजिएगा, ये कहना क्या चाहते हैं। ये, ये कहना चाहते हैं बेटा कि <clears throat> अगर किसी को इस साल कंपोजिशन स्कीम लेनी है तो हमारी ये शर्त पूरी करनी पड़ेगी। मतलब, मतलब एक क्लाइंट मेरे सामने बैठा है और वो क्लाइंट कह रहा है कि सर आ, मैं रिटेलर बंदा हूँ। मैंने कहा अच्छा ठीक है, तो सर मुझे इस बार जो है कंपोजिशन स्कीम लेनी है। मैंने कहा ठीक है, कंपोजिशन स्कीम लेनी है मतलब सर बोले मुझे, मुझे रिकॉर्ड मेंटेन नहीं करना है और मेरा टर्नओवर 20 लाख के ऊपर है, थ्रेशोल्ड के ऊपर है और मुझे कंपोजिशन स्कीम में जाना है। मैंने कोई दिक्कत नहीं, आप कंपोजिशन स्कीम में जा सकते हो। ओके, पर आ, मुझे ये बताइए आपके कस्टमर क्या ऐसे हैं कि जिन्हें आ, आपने बिल ऑफ सप्लाई भी दे दिया तो चलेगा, आईटीसी कोई ज़रूरत नहीं। सर छोटे-छोटे रिटेलर्स हमारे आ, के कस्टमर्स है या हमारे डायरेक्ट कस्टमर्स है जिन्हों, जिनको आईटीसी की कोई ज़रूरत नहीं है। मैंने कहा बहुत अच्छी बात, आपको कस्टमर को आईटीसी की ज़रूरत नहीं है तो आप तो डेफिनेटली कंपोजिशन स्कीम में जा सकते हो और आप कंपोजिट रेट से इस साल टैक्स दोगे, लेकिन आपको करंट ईयर में कंपोजिट रेट से टैक्स देना है। नीचे मैंने रेट दिए है, अगर करंट ईयर में कंपोजिट रेट से टैक्स देना है तो आपको एक शर्त पूरी करनी पड़ेगी और गवर्नमेंट अपनी शर्त, पहली शर्त आपके सामने रख रहा है। तो गवर्नमेंट आपके सामने पहली शर्त क्या रख रहा है? गवर्नमेंट आपके सामने पहली शर्त यह रख रहा है कि आप करंट ईयर में ये इस नीचे दिए गए कंपोजिट रेट से टैक्स दे सकते हो, लेकिन आपका aggregate turnover preceding financial year में 1.5 सीआर से ज्यादा नहीं होना चाहिए। मतलब ये कंपोजिशन स्कीम सबको नहीं है, जो ये पहली शर्त पूरी करेगा। पहली शर्त मतलब कि पिछले साल आपका एग्रीगेट टर्नओवर मतलब all taxable supply, exempt supply के तीन supply, export supply, interstate supply, that is stock transfer, all over India PAN basis अब इसके बारे में बात करेंगे all over India PAN basis. Okay, आपका टर्नओवर जो है डेढ़ करोड़ के नीचे होगा तो आप करंट ईयर में कंपोजिट रेट से टैक्स दे सकते हो। मतलब, मतलब ये प्रेसिडेंट फाइनेंशियल ईयर जो डेढ़ करोड़ की लिमिट है, हम टैक्स पे करने के लिए नहीं ले, दे, देख रहे हैं, हम ये लिमिट जो देख रहे हैं बेटा, हम करंट ईयर में कंपोजिशन स्कीम मिलेगी या नहीं मिलेगी। सुनिए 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 ध्यान से, करंट ईयर में कंपोजिशन स्कीम मिलेगी या नहीं मिलेगी, मैं एलिजिबल हूं या नहीं हूं करंट ईयर में। ओके, ये लो टैक्स रेट देने के लिए, कंपोजिट रेट से टैक्स देने के लिए क्या मैं ले सकता हूं, मैं इतने एक परसेंट से टैक्स दे सकता हूं, आगे मैं परसेंटेज बताऊंगा। तो उसके लिए पहली शर्त कि भाई तेरे प्रीवियस ईयर के रिकॉर्ड्स लाके दे। तेरे प्रीवियस ईयर के रिकॉर्ड्स अगर तू लाएगा तो उसके बेसिस पे मैं बताऊंगा कि तुझे करंट ईयर में गवर्नमेंट कंपोजिट रेट से टैक्स देने दे, देने की ये सहूलियत देगी या नहीं देगी। तो मैं प्रीवियस उसका उसका एग्रीगेट टर्नओवर निकालूंगा, स्टॉक ट्रांसफर लेके निकालूंगा एज पर डेफिनेशन, और अगर वो डेढ़ करोड़ के नीचे होगा तो उसे कंपोजिशन स्कीम दूंगा। दूसरी बात, ओके, ये डेढ़ करोड़ की लिमिट जो है स्पेशल कैटेगरी ऑफ स्टेट वालों ने एक्सेप्ट नहीं किया। अगर आपको याद होगा स्पेशल कैटेगरी ऑफ स्टेट, तो हमने एक लिस्ट देखी थी, तो उन्होंने कहा नहीं नहीं हम डेढ़ करोड़ तक नहीं दे सकते भाई, हमारे यहाँ पहले ही बिजनेसेस बहुत छोटे हैं। ओके, अगर डेढ़ करोड़ तक हम एक परसेंट से टैक्स ले तो इसमें जो ओके स्टेट का राजस्व है, राजस्व मतलब स्टेट का जो रेवेन्यू है वो बहुत कम हो जाएगा। हमारे लिए डेढ़ करोड़ तक हमारी इतनी हिम्मत नहीं बनती है कि हम डेढ़ करोड़ तक ए, ओके एक परसेंट से ही टैक्स ले। ओके, हमारे यहाँ हम सेवेंटी फाइव लैक्स रखेंगे। तो बेटा स्पेशल कैटेगरी ऑफ स्टेट की जो प्रोविजन हमने पढ़ी थी वो स्पेशल कैटेगरी ऑफ स्टेट को कोई स्पेशल रेवेन्यू नहीं देना था। सुनिए ध्यान से, स्पेशल कैटेगरी ऑफ स्टेट को कोई स्पेशल बेनिफिट नहीं देना था। ओके, यहां स्पेशल कैटेगरी ऑफ स्टेट की डेफिनेशन इसलिए कि कुछ प्रोविजन जो है स्पेशली कुछ स्टेट्स के लिए अलग चलेगी। क्यों? क्योंकि जीएसटी लॉ सभी स्टेट एक साथ एक साथ एक जैसा चलाएंगे, लेकिन कुछ स्टेट जो है, ध्यान से सुनिए मेरा ये स्टेटमेंट, कुछ स्टेट जो है अपना यहां पे कुछ प्रोविजंस अलग से रख सकते हैं, जिसमें ये एक प्रोविजंस है। कंपोजिशन स्कीम का टर्न और कुछ स्टेट जो है वो 75 लैक्स रख सकते हैं, और वो कौन से स्टेट रख सकते हैं, तो जो स्पेशल कैटेगरी ऑफ स्टेट हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, हमारा जो इंट्रोडक्शन मॉड्यूल था उसमें जो डिफाइंड है वो स्टेट जो है 75 लैक्स रख सकते हैं, वो अपना ये प्रोविजन अलग से चला सकते हैं क्योंकि वो स्टेट रेडी नहीं थे। जैसा मणिपुर, आसाम, सीधा बेटा वहां बिजनेस ही नहीं है, सभी छोटे रिटेलर्स है। अब रिटेलर को भी अगर एक परसेंट से टैक्स ले लिया जाए डेढ़ करोड़ तक, तो फिर उनका राजस्व क्या होगा, उनका रेवेन्यू क्या होगा। ओके, ये तो प्रैक्टिकली उनके लिए मुश्किल हो जाएगा कि पूरा ओके अपना स्टेट चलाना, इसलिए उनके लिए सेवेंटी फाइव लैक्स रखा। लेकिन तीन ऐसे स्पेशल कैटेगरी ऑफ स्टेट है जिन्होंने हिम्मत दिखाई। आई रिपीट, एमसीक्यू क्वेश्चन में आ सकता है। तीन ऐसे स्पेशल कैटेगरी ऑफ स्टेट है जिन्होंने हिम्मत दिखाई और उन्होंने अपने स्टेट में डेढ़ करोड़ तक ओके वन परसेंट टैक्स वाला स्कीम रखा, कंपोजिशन स्कीम रखा और उनके स्टेट के छोटे बिजनेसमैन बहुत खुश हुए। ओके, पहला था आसाम। आसाम ने कहा न, हम स्पेशल कैटेगरी ऑफ स्टेट क्यों ना हो, लेकिन हम हमारे स्टेट में डेढ़ करोड़ रखेंगे। ओके, डेढ़ करोड़ रखेंगे तो ये सभी स्टेट के रिटेलर वालों जो कंपोजिशन स्कीम लेना चाहते हैं आपको डेढ़ करोड़ तक एक परसेंट का ही टैक्स लगाया जाएगा अगर ये कंडीशन आप फुलफिल करते हैं तो। ठीक है। दूसरा हिमाचल प्रदेश, उन्होंने भी डेढ़ करोड़ तक रखा। ओके, अपने स्टेट, अपने सभी रिटेलर्स को खुश किया जो कंपोजिशन स्कीम लेना चाहते हैं। जम्मू एंड कश्मीर, अब Jammu and Kashmir union territory हो गई है, पर इसमें करस्पॉन्डिंग अमेंड होना, अभी अमेंडमेंट होना बाकी है। वो कोविड नाइन्टीन की वजह से बहुत से नोटिफिकेशन उन्होंने अभी पेंडिंग रखे हैं या आगे बढ़ा दिए हैं। ओके, तो Jammu and Kashmir UT union territory होने के बाद भी स्पेशल कैटेगरी ऑफ स्टेट का स्टेटस आज भी है, वो अभी तक अमेंड नहीं हुआ है। तो अभी सेक्शन टेन के लिए आपको जम्मू एंड कश्मीर भी कंसिडर करना है। तो तीन ऐसे स्टेट है, ओके, कौन से तीन? आ, ओके, आसाम, हिमाचल प्रदेश और जम्मू एंड कश्मीर। इन तीनों ने भी ओके अपने एरिया में, अपने स्टेट्स में या यूटी में डेढ़ करोड़ तक का बेनिफिट दिया हुआ है। बाकी सब स्पेशल कैटेगरी ऑफ स्टेट्स जो है वो 75 लाख तक ही कंपोजिशन स्कीम देना चाहते हैं। अगर आप नीचे कमेंट में देखोगे तो मैंने लिस्ट दी है। ओके, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, सिक्किम, त्रिपुरा, उत्तराखंड, इन्होंने 75 लाख का ही अपने स्टेट्स में लिमिट रखा हुआ है। तो पहली शर्त, come on come on come on मेरे साथ, पहली शर्त कि आपको करंट ईयर में एक परसेंट से अगर टैक्स देना है या कंपोजिट रेट से टैक्स देना है तो आपको एक हमारी शर्त पूरी करनी पड़ेगी कि आपका aggregate turnover preceding financial year का ओके डेढ़ करोड़ से ज्यादा नहीं होना चाहिए। तो आप करंट ईयर में कंपोजिट रेट से टैक्स देना दे सकते हो। एक बार फिर से पढ़ता हूं, आप भी मेरे साथ पढ़िएगा। देखो, A registered person whose aggregate turnover in preceding financial year did not exceed 1.5 CR or 75 lakhs for special category of states, okay, Assam, except Assam, Himachal Pradesh, Jammu and Kashmir, may opt to pay. अब मैं आपका ध्यान may opt to pay पर लाना चाहूंगा। May opt to pay का मतलब यह है कि हम आपको फोर्स नहीं कर रहे हैं कि आप कंपोजिशन स्कीम ही लो। आप थ्रेशोल्ड क्रॉस होने के बाद या वॉलंटरी रजिस्ट्रेशन लेने के बाद आप नॉर्मल स्कीम से भी आ सकते हो। नॉर्मल स्कीम में आप पांच परसेंट, बारह परसेंट, अठारह परसेंट या अट्ठाईस परसेंट जिसमें भी आपका गुड्स या सर्विसेज आती है वो, वो नॉर्मल रेट से आप टैक्स दो, आईटीसी लो, सभी रिकॉर्ड्स मेंटेन करो, रिटर्न सबमिट करो। हमें आप, हमने तो आपको रोका नहीं है, ये समझ में आया? हमने तो आपको रोका नहीं है, तो आप ये रेट से तो टैक्स दे ही सकते हो नॉर्मल स्कीम से, लेकिन हम आपको एक दूसरा ऑप्शन देते हैं। मतलब क्या हुआ? मतलब ये हुआ कि कंपोजिशन स्कीम ये जो है बेटा, ये ऑप्शनल स्कीम है, ये कंपलसरी नहीं है। आपने रजिस्ट्रेशन लेने के बाद आप नॉर्मल स्कीम से भी चल सकते हो या फिर कंपोजिशन स्कीम से भी चल सकते हो। मे ऑप्ट टू पे यहाँ पे in lieu of tax payable under section 91, 91 अगर आपको याद होगा हमारा चार्जिंग सेक्शन 91 कुछ याद आ रहा है, levy collection and person liable to pay याद आया, 91 चार्जिंग सेक्शन जिसमें रेट जो है ओके सीजीएसटी के 20% से ज़्यादा नहीं होने चाहिए, एसजीएसटी के 20% से ज़्यादा नहीं होने चाहिए। और अ, यहाँ पे हमने रेट जो फ-, फ-, फोर ब्रांड रेट है, मतलब जो मेजर रेट है 5, 12, 18 एंड 28, ओके, बाकी तो 3% वाला भी है, अ, 0.25% वाला भी है, वो हम मतलब मैं जब भी रेट कहूँगा तो ये जो मेन स्लैब्स है वो कंसिडर करूँगा। तो आप 5% से ना देते हुए, आप 18% से या 12% से या 28% से ना देते हुए हम जो नीचे रेट प्रिस्क्राइब कर रहे हैं उस प्रिस्क्राइब रेट से आप करंट फाइनेंशियल ईयर में टैक्स दे सकते हो। तो देखो वो क्या रेट प्रिस्क्राइब कर रहे हैं, an amount calculated at such rate as may be prescribe but not exceeding. मैं आपका ध्यान एक वर्ड पे लाना चाहूंगा, but not exceeding. Not exceeding का मतलब यह है कि जो हम रेट दे रहे हैं इससे ज्यादा नहीं होने चाहिए। ओके, तो government time to time prescribe करेगा पर इससे ज्यादा नहीं होगा। और मैं आपको बता दूं क्या जो रेट यहाँ पे दिए उतनी रेट प्रिस्क्राइब किए हैं रूल 7 में, मतलब जितने रेट्स है वो मैक्सिमम रेट प्रिस्क्राइब हो गए हैं। तो अब देखो वो क्या कहते हैं, not exceeding half percent of turnover in state और turnover in union territory in case of manufacturer. अगर मैन्युफैक्चरर होगा, सुनिए ध्यान से, तो रेट होगा हाफ परसेंट। अब क्या ध्यान से सुनिएगा, ये रेट हाफ परसेंट जो है ये सीजीएसटी का है, तो सीजीएसटी एक्ट में हाफ परसेंट, एसजीएसटी एक्ट में हाफ परसेंट, ऐसा कितना हुआ बेटा 1%। इसलिए नीचे अगर आप टेबल देखोगे तो उतना ही रेट प्रिस्क्राइब किया गया है। तो मैन्युफैक्चरर होगा तो मैन्युफैक्चरर, ये तो आगे के लाइन पे अभी ध्यान मत देना, ओके, अभी सिर्फ ध्यान देना मैन्युफैक्चरर। तो सीजीएसटी का हाफ परसेंट, एसजीएसटी का half percent, total 1% rate होगा, 1% ऑफ टर्नओवर इन स्टेट। इसके बारे में हम आगे बात करेंगे। तो उन्होंने रेट दिया मैन्युफैक्चरर के लिए, ओके, 1%। अब आपके दिमाग में एक सवाल आएगा क्या कि सर मैन्युफैक्चरर मतलब कौन? हमने इसके पहले जस्ट एक मैन्युफैक्चर की डेफिनेशन देखी थी। मैन्युफैक्चर मतलब क्या कि जो इनपुट या रॉ मटेरियल को कंप्लीट ट्रांसफॉर्म कर रहा है in new product having distinct name, use and character. उसने प्रोडक्ट को बदल ही दिया, एक नया प्रोडक्ट बना लिया जिसका एक अलग नाम है, अलग यूज है, अलग कैरेक्टर है। ओके, वो मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस कही जाएगी और जो बंदा ये प्रोसेस कर रहा है वो बंदे को मैन्युफैक्चरर कहा जाएगा। आई रिपीट, वो बंदे को मैन्युफैक्चरर कहा जाएगा। समझ में आ रहा है? तो ध्यान रखना बेटा, मेरा हर पॉइंट आपको यहाँ पे हेल्प करेगा। तो मैन्युफैक्चरर को जो है 1% दिया है ऑफ टर्नओवर इन स्टेट और turnover in union territory. Now उसके बाद में नेक्स्ट बी, बी यहाँ पे 2.5% of turnover in state, 2.5% of turnover in state और union territory in case of person engage in making supplies referred in clause B of para 6 of schedule 2। याद करने की कोशिश करो। ओके, यहाँ clause B para 6 of schedule 2 में क्या आता है? शेड्यूल 2 पैरा 6, पैरा 6 में दो सर्विसेज थी, वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट और रेस्टोरेंट कैटरिंग। हाँ ओके, इसमें आता है रेस्टोरेंट रेस्टोरेंट और कैटरिंग और मेस, मेस एक्सेट्रा। तो अब इसके आगे बेटा, ओके, मैं इसमें हर वो सर्विस जिसमें फूड दिया जा रहा है या यहाँ पे ड्रिंक दिया जा रहा है फॉर ह्यूमन कंजम्पशन, फिर वो रेस्टोरेंट हो, कैटरिंग हो, मेस हो, ईटिंग जॉइंट्स हो, भोजनालय हो, कुछ भी हो, ओके, जो क्लॉज बी में आने वाला कोई भी ऐसी सर्विस जिसमें फूड फॉर ह्यूमन कंजम्पशन दिया जा रहा है वो कंसिडर किया जाएगा, ठीक है, वो कंसिडर किया जाएगा। तो अब मैं बार बार मेस, ईटिंग जॉइंट्स वगैरह का नाम नहीं लूंगा, मैं रेस्टोरेंट, कैटरिंग एंड एक्सेट्रा कहूंगा, मतलब समझ जाना ये वाला। तो यहां पे टेन वन में एक ही सर्विस को यहां डेढ़ करोड़ तक का कंपोजिशन स्कीम दिया है, एक ही सर्विस को, बाकी सब सर्विसेज टेन टू ए में आता है। Come on come on come on come on, मेरा ये स्टेटमेंट फिर से सुनना बेटा। ओके, एक ही सर्विस को यहां पे दिया गया बेनिफिट डेढ़ करोड़ तक का, बाकी सब टेन टू ए, बाकी सभी सर्विसेज टेन टू ए में शिफ्ट हो जाती है। मैं आगे आपको पढ़ाऊंगा। तो ऐसे केस में रेस्टोरेंट और कैटरिंग होगा तो टू एंड हाफ परसेंट का, आई रिपीट, टू एंड हाफ परसेंट का बेनिफिट उसको कंपोजिशन स्कीम में दिया गया। थोड़ा मैं टेबल में ऐसे बताऊं तो रेस्टोरेंट और कैटरिंग होगा तो वो सिचुएशन में two and half percent C G S T, two and half percent S G S T, यानी रेट कितना दिया बेटा, पांच परसेंट। आई रिपीट, रेट कितना दिया, पांच परसेंट। लास्ट के टेबल में हमने लिखा था अगर आपको याद होगा तो। और, और यहाँ पे half percent of turnover of taxable supply, again half percent of turnover of taxable supply of goods and services in a state or turnover in union territory in case of other supplier. तो ये अंडरलाइन करना, taxable supply of goods and services, okay, for other supplier, other supplier तो यहां लिख देना trader, trader engage in supply of goods, engage in supply of goods, supply of goods. हाँ, मैं जानबूझ के लिख रहा हूं सर, अदर सप्लायर में आपने कैसे प्रिज्यूम किया कि ट्रेडर ही आएंगे जो सप्लाई ऑफ गुड्स कर रहे हैं? अ, उसके लिए आगे एक प्रोविजन आती है बेटा, वो आपको समझना बहुत जरूरी है। अभी मैं कह रहा हूं ना तो ट्रस्ट कर लो कि ये अदर सप्लायर में जो है ट्रेडर आते हैं, मैन्युफैक्चर नहीं, जो ट्रेडर खरीदते हैं बेचते हैं माल। ओके, तो ऐसे केस में ट्रेडर जो सप्लाई ऑफ गुड्स में एंगेज है तो वो आते हैं, तो उनको भी वन परसेंट का स्कीम दिया है। तो ट्रेडर को zero point five percent, zero point five percent, total कितना बेटा वन परसेंट। यहाँ पे one percent of taxable supply of goods and services, या उनको ये बेनिफिट दिया गया है वन परसेंट का। तो चलो एक बार मेरे साथ रिवाइज कर लेते हैं। ओके, अगर आप प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर की ये कंडीशन, मतलब आपका प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर का aggregate turnover, come on come on come on, मैं आपका ध्यान चाहूंगा, प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर का एग्रीगेट टर्नओवर अगर डेढ़ करोड़ के नीचे होगा तो गवर्नमेंट आपसे बात करना चाहती है मेरे थ्रू, यहाँ पे डेढ़ करोड़ के नीचे होगा तो करंट ईयर में हम आपसे जो है टैक्स एक परसेंट ही लेंगे, आपको कंपोजिशन स्कीम लेंगे। और करंट ईयर में जो भी आपका स्टेट का टर्नओवर होगा वो स्टेट के टर्नओवर का वन परसेंट ही टैक्स लेंगे अगर आप मैन्युफैक्चर होगे तो। दूसरा, रेस्टोरेंट कैटरिंग होगा तो फाइव परसेंट लेंगे, और अगर आप जो है ट्रेडर होगे तो वन परसेंट का टैक्स का ऑप्शन आपको मिलेगा। तो आप ये स्कीम एंजॉय कर सकते हो। इस स्कीम के कुछ नुकसान है तो बहुत सारे फायदे भी है। नुकसान ये है कि आप टैक्स इनवॉइस नहीं दे सकते, और नुकसान ये है कि आप क्रेडिट नहीं ले सकते, और कि अगर आप वन परसेंट से टैक्स दे रहे हो इस साल, लेकिन फ़ायदा ये है कि रिकॉर्ड मेंटेन करने की ज़रूरत नहीं, रिटर्न फाइल करने की ज़रूरत नहीं, कंप्लायंसेस ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है। तो बहुत सारे फ़ायदे आपको मिल सकते हैं इस कंपोजिशन स्कीम में। तो बेटा ये हमने रेट्स देखा था नीचे। तो चलो एक इंपॉर्टेंट कमेंट्स पे, ऐसा मत समझना कि ये खत्म हो गया, इसमें बहुत सारे वर्ड्स मैं धीरे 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 ओके उसके बातें ओपन करूंगा, अपने पत्ते ओपन करूंगा, ओके, और फिर देखो मैं कैसे जीतता हूँ। तो in simple word, okay, be careful, come on be careful. अभी तो मैंने सिर्फ ब्रॉड सेंस में स्कीम बताई है, इसके एक एक वर्ड पे देखना कैसा डिटेल में एनालिसिस होता है। ओके, तो अभी तो स्कीम यही है कि आपको वन परसेंट और फाइव परसेंट या वन परसेंट का आपको बेनिफिट मिलेगा। तो इंपॉर्टेंट कमेंट्स, ये स्कीम आपके लिए ऑप्शनल है, ठीक है। आ, ये स्कीम अगर आप लेते हो तो नॉर्मल टैक्स लाइबिलिटी आपके ऊपर नहीं आएगी। स्पेशल कैटेगरी ऑफ स्टेट के लिए 75 लैक्स का है, लेकिन तीन ऐसे स्टेट, ओके लर्न करना कौन कौन से, आसाम, हिमाचल प्रदेश और Jammu and Kashmir. Come on, Assam, Himachal Pradesh और जम्मू एंड कश्मीर, जहां 75 लैक्स की लिमिट अप्लीकेबल होगी। और लद्दाख के लिए अभी तक कोई क्लैरिटी नहीं है, लद्दाख के लिए अभी तक कोई क्लैरिटी नहीं, क्लैरिटी नहीं है, इवन दो ये सेपरेट यूनियन टेरिटरी बन चुकी है। ठीक है, चलो यहां तक समझ में आया हम। ओके चलो थोड़ा आगे बढ़ते हैं, फिर डिस्कशन को और मैं डिटेल में लेके जाऊंगा। Provided that government may by notification increase the said limit of 50 lakhs rupees of such higher amount not exceeding 1 and 50 lakhs rupees as may be recommended by council. तो नॉट सो इंपॉर्टेंट, ये थोड़ा समझना। एक्चुअली जब ये जीएसटी लॉ पिक्चर में आया दो फर्स्ट जुलाई 2017 को, तो लिमिट सिर्फ 50 लाख दी गई थी, लिमिट सिर्फ 50 लाख दी गई थी, पर एक प्रोविजो ऐड की थी। ये प्रोविजो बेयर टेक्स्ट है, इसलिए कंफ्यूज मत होना। और ये प्रोविजो क्या कहती है कि 50 लाख की लिमिट अगर गवर्नमेंट चाहे तो डेढ़ करोड़ तक बढ़ा सकती है, और गवर्नमेंट ने डेढ़ करोड़ बढ़ा भी दिया है। ओके, ये लिमिट पहले 50 से 1 करोड़ किया और 1 करोड़ से डेढ़ करोड़ कर दिया है। तो अभी ऊपर जो है मैंने डायरेक्ट डेढ़ करोड़ ले लिया है, लेकिन आप बेयर टैक्स पढ़ोगे तो डेढ़ करोड़ नहीं है, वो ओके, बेयर टैक्स पढ़ोगे तो 50 लाख ही है, इसलिए मुझे व्हाट्सअप मत करना बेयर टैक्स देख के। ओके, बेयर टैक्स देख, बेयर टैक्स में 50 लाख ही है, लेकिन बाय नोटिफिकेशन उसको 1.5 करोड़ तक बढ़ा के रख दिया है, क्योंकि प्रोविजो ने पावर दी थी, और प्रोविजो ने पावर दी थी गवर्नमेंट, ओके, मतलब जीएसटी काउंसिल चाहे तो, आई रिपीट, जीएसटी काउंसिल चाहे तो ये 50 लाख से इसको 1.5 करोड़ कर सकती है, और जीएसटी काउंसिल ने ये डिसीजन लिया, और जीएसटी काउंसिल के डिसीजन की वजह से सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट ने नोटिफाई किया कि चलो 1.5 करोड़ कर दो, इसलिए मैंने सेक्शन 10(1 में डायरेक्ट 1.5 करोड़ ले लिया है। ठीक है, 50, अगर आप बेयर टैक्स देखते हो, एक्ट देखते हो तो 50 लाख ही है, पर वो बढ़ा के 1.5 करोड़ कर दिया है। चलो ये प्रोविजो वैसे इंपॉर्टेंट नहीं है। नाउ नेक्स्ट, यहाँ पे <clears throat> provided further that a person who opt to second proviso, which is very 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 important. Second proviso क्या कहती है, ध्यान से सुनिएगा। Okay, provided further that a person who opt to pay tax under clause A और क्लॉज B और क्लॉज C. क्लॉज A मतलब क्या बेटा? क्लॉज A मतलब मैन्युफैक्चरर, क्लॉज B मतलब रेस्टोरेंट कैटरिंग, क्लॉज C मतलब ट्रेडर। तो जो क्लॉज A, B और C may supply services other than those referred in clause B of para 6 of Schedule 2 of value not exceeding 10% of turnover in state or union territory in preceding financial year or 5 lakhs rupees, whichever is higher. को समझा क्या आपको? नहीं ना, मुझे भी नहीं समझा, बात खत्म। <laughs> नहीं बेटा ऐसा नहीं है। ओके, ध्यान से सुनो। अ, इस ये डिस्कशन है बहुत इंपॉर्टेंट, लेकिन मैंने नीचे लिखा है detail discussion on explanation is done on subsequent pages. Explanation नहीं, प्रोविजो 2। अगर आपके नोट्स में करेक्ट करके आ जाएगा तो ठीक है, अदरवाइज करेक्ट कर लेना। Detail discussion of proviso 2 is done on subsequent pages. इसके लिए थोड़ा आगे की प्रोविजन पढ़ना बहुत ज़रूरी है, इसलिए मैं इसको अभी नहीं पढ़ा सकता। ये प्रोविजो पर प्रोविजो बहुत इंपॉर्टेंट है, पर जब तक 10(2 नहीं होगा, आई रिपीट 10(2 नहीं होगा, ये प्रोविजो मैं आपको नहीं पढ़ा सकता। तो पहले 10(2 पढ़ा देता हूँ और फिर ये प्रोविजो पे हम डिस्कशन यहाँ पे आगे बढ़ाएंगे। Is it clear? अरे बोलो हाँ या ना, बोलो हाँ। चलिए, तो अब ये प्रोविजो को थोड़ा पेंडिंग रखता हूँ। और explanation for the purpose of second proviso, जो हमने सेकंड प्रोविजो देखी, the value of exempt supply of service provided by way of extending deposit, loan, advances in so far as consideration is represented by way of interest or discount shall not be taken into account for determining shall not be taken into account for determining the value of turnover in state or union territory. लो कर लो बात। जब प्रोविजो 2 हुई नहीं तो एक्सप्लेनेशन क्या पड़ा होगा, क्योंकि this explanation based on proviso 2, तो पहले मुझे प्रोविजो 2 पढ़ा होगी, सॉरी पहले मुझे प्रोविजो 2 पढ़ाना पड़ेगा, ओके, और फिर यहाँ पे जो है नेक्स्ट फिर बाद में एक्सप्लेनेशन पढ़ाना पड़ेगा। अब प्रोविजो 2 जो है मैं आपको अभी पढ़ाने वाला नहीं हूँ, बाद में पढ़ाने वाला हूँ। मतलब ही क्या, मतलब ही एक्सप्लेनेशन भी मैं इसके बाद में आपको पढ़ाने वाला हूँ। Is it clear, yes और नो? चलिए, तो ये बात थी अबाउट एक्सप्लेनेशन।
तो यहाँ सेक्शन 10(1 विद टू प्रोविजो और एक्सप्लेनेशन खत्म होता है, ठीक है। दूसरी प्रोविजो और ये एक्सप्लेनेशन मैं आपको आगे पढ़ाऊंगा, ठीक है। नाउ नेक्स्ट पेज पे अगर आप आओगे तो नेक्स्ट पेज पे लिखा है section 10(3 eligibility criteria for composition scheme. अब 10(3 मैं जानबूझ के पहले ले रहा हूं, 10(2 नहीं लिया मैंने, 10(2A नहीं लिया, 10(3 मैं पहले ले रहा हूं। क्यों? क्योंकि 10(1 10(3 के साथ पढ़ते हो तो ही आपको ये स्कीम समझ में आएगी। तो 10(3 क्या कहता है? The option availed by registered person under subsection 1। मेरे सामने क्लाइंट बैठा है, देख भाई पिछले साल का तेरा टर्नओवर 1.5 करोड़ के नीचे है तो तुझे ये ऑप्शन मिलेगा कि करंट ईयर में तो टैक्स 1% से पे कर सकता है। हाँ सर, मेरा टर्नओवर प्रीवियस ईयर का एग्रीगेट टर्नओवर 1.5 करोड़ के नीचे है, मैं आपको सब रिकॉर्ड्स ला के देता हूँ। ओके देख लो sir, all taxable supply, exam के तीनों सप्लाई मिलाकर, ओके नेक्स्ट एक्सपोर्ट सप्लाई मिला के, स्टॉक ट्रांसफर और ऑल ओवर इंडिया बेसिस का सभी का टर्नओवर मिलाकर 1.5 करोड़ के नीचे है और सभी का टर्नओवर मिला के 1.5 करोड़ के नीचे सर, तो देख लो मुझे कंपोजिशन स्कीम मिलेगी सर, वाह मजा आ गया। ओके अब मैं कंपोजिशन स्कीम लूंगा। हाँ तू करंट ईयर में कंपोजिशन स्कीम ले सकता है, 1% से टैक्स दे सकता है, क्योंकि तूने प्रीवियस ईयर के बेस पे कंडीशन फुलफिल कर दी, प्रीवियस ईयर के बेस पे फुलफिल कर दी। लेकिन क्या करंट ईयर पूरा साल तू कंपोजिशन स्कीम में रहेगा क्या? मतलब समझ लो तेरा करंट ईयर में टर्नओवर 500 करोड़ हो गया। देखो देखो देखो, पिछले साल उसका टर्नओवर 1.5 करोड़ और करंट ईयर का 500 करोड़ हो गया, तो करंट ईयर क्या 500 करोड़ पे एक ही परसेंट का टैक्स देगा गवर्नमेंट को? गवर्नमेंट कहती है नहीं, कम ऑन कम ऑन, गवर्नमेंट कहती है नहीं। ओके गवर्नमेंट कहती है दामाद है कि तुझे करंट ईयर में पूरे कितना भी टर्नओवर करेगा तो 1% का स्कीम दे देंगे हम, नहीं ऐसा नहीं हो सकता। तो 10(3 क्या कहता है? 10(3 यहाँ बड़ा काम, काम आता है। देखो क्या कहता है, ओके मेरे साथ आप भी पढ़िएगा, मजा आएगा आपको, ठीक है। The option availed by registered person under subsection 1 और एज द केस में भी 2A। अब 2A तो हमने देखा ही नहीं, तो 2A तो जाने दो, 1 देखा ना हमने तो 1 पे ध्यान रखते हैं। तो अंडर सबसेक्शन 1 शैल लैप्स, ओहो आपने अगर ऑप्शन लिया 10(1 का कि आप कंपोजिशन स्कीम में जाओगे तो करंट ईयर में कब लैप्स होगा? Shall lapse with effect from the day on which his aggregate turnover during financial year, यहाँ this financial year मतलब current financial year, current financial year, aggregate turnover during financial year exceeds the limit specified under subsection 1, exceeds the limit specified under subsection 1। मतलब क्या? मतलब यह है कि उसे करंट ईयर में, करंट फाइनेंशियल ईयर में यहां पे उसका जो 1% वाला टैक्स देने का स्कीम है वो लैप्स हो जाएगा जब उसका करंट ईयर में aggregate turnover, retake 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 retake, aggregate turnover exceeds 1.5 CR।
exceeds 1.5 CR। मतलब क्या? मतलब यहाँ पे अगर मैं डायग्राम से आपको समझाऊं तो यहाँ प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर और करंट फाइनेंशियल ईयर आप नोटबुक में ड्रॉ कर सकते हो, अदरवाइज ये मार्क नोट्स आपको तो मिल ही जाएगी। ओके, तो यहाँ पे प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर और करंट फाइनेंशियल ईयर, ठीक है। तो प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर टैक्स देने के लिए नहीं देखा जाता है, प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर इसलिए देखा जाता है कि क्या मुझे करंट ईयर में एक परसेंट से टैक्स देने का ऑप्शन मिलेगा क्या, एक परसेंट से टैक्स देने का ऑप्शन मिलेगा क्या। तो अब देखो यहाँ पे, ओके, वो क्या कहते हैं, अगर प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर में मेरा aggregate turnover, aggregate turnover does not exceeds, does not exceeds 1.5 CR, 150 CR मत करना, 1.5 सीआर, तो यस ओके मैं कंपोजिशन स्कीम के लिए एलिजिबल हो जाऊंगा, एलिजिबल, मेरी एलिजिबिलिटी आ जाएगी for composition levy, composition levy. तो अब मैं करंट ईयर में कंपोजिशन स्कीम ले सकता हूं। अब करंट ईयर में क्या पूरे साल मुझे एक परसेंट का ऑप्शन मिलेगा? नहीं, पूरे साल नहीं मिलेगा। मतलब यहां पे जब करंट ईयर में मुझे डेढ़ करोड़ तक मेरे aggregate turnover, okay aggregate turnover डेढ़ करोड़ तक मुझे ऑप्शन मिलेगा, और जैसे ही डेढ़ करोड़ खत्म हो गया मेरी स्कीम लैप्स हो जाएगी। मतलब क्या? मतलब समझ लो अप्रैल, मई, जून, जुलाई, तो अप्रैल, मई करंट ईयर का, जून और जुलाई और जुलाई, ठीक है। तो अप्रैल में मेरा टर्नओवर हुआ, ओके, समझ लो मेरा अप्रैल का वैल्यू है तीस लाख, मई का वैल्यू है बीस लाख, ओके, जून का वैल्यू है, जून का वैल्यू है मेरा वैल्यू ऑफ सप्लाई, ठीक है, जून का वैल्यू है एटी लैक्स, और यहाँ पे टेंथ जुलाई का, टेंथ जुलाई को मेरा वैल्यू, ओके, टेंथ जुलाई को मेरा वैल्यू, तो तीस लाख बीस लाख कितने हुए पचास, पचास और अस्सी वन थर्टी, और यहाँ पे टेन जुलाई को मेरा वैल्यू है ट्वेंटी लैक्स। तो अब जैसे जुलाई, और मैं अगस्त भी ले लेता हूं, अगस्त, ठीक है, तो ये पीरियड में मैं टैक्स जो है, मैं ये पीरियड में टैक्स वन परसेंट ही दूंगा। मतलब यहाँ पे, यहां से लेके टेंथ जुलाई तक, okay, tax is payable, GST is payable, payable, CGST at the rate 0.5% और SGST at the rate 0.5%, SGST 0.5%, CGST 0.5%। लेकिन अब मेरा 10 जुलाई को scheme shall be withdrawn, shall be lapse, मेरी स्कीम लैप्स हो जाएगी, 10 जुलाई को लैप्स हो जाएगी मेरी स्कीम। और अब इसके आगे यानी 10 जुलाई से लेके तो आगे मुझे नॉर्मल स्कीम मिलेगी। हाँ, तो जैसे ही मेरा 1.5 करोड़ खत्म हुआ, यहां पे मेरा one fifty C, one point five C R खत्म हो जाता है, 1.5 CR खत्म हो जाता है। तो जैसे ही मेरा 1.5 करोड़ खत्म हुआ बेटा, तो इसके आगे मैं नॉर्मल स्कीम में टैक्स दूंगा। तो GST is payable, payable at normal rate, at normal rate. GST आपको नॉर्मल रेट से देना है, ध्यान से देखिएगा, GST is payable at normal rate, normal rate से आपको टैक्स देना है। आई बात समझ में? यस और नो? ओके, तो नॉर्मल रेट से टैक्स देना है। तो अगर करंट ईयर में आपका 1.5 करोड़ क्रॉस हो जाता है तो कंपोजिशन स्कीम विड्रॉ हो जाएगी, लैप्स हो जाएगी सेक्शन 10(3 के हिसाब से। अगर आप स्पेशल कैटेगरी ऑफ स्टेट में हो तो 75 लैक्स, करंट ईयर में 75 लैक्स, यहां लिखना है तो लिख देना, for special category of state, of state 75 lakhs, 75 lakhs लिया जाएगा। तो बेटा यहां पे वो आप प्रिज्यूम करके चलना कि 1.5 करोड़ नॉर्मल स्टेट्स के लिए प्लस 3 स्पेशल कैटेगरी ऑफ स्टेट्स के लिए, आसाम, हिमाचल प्रदेश और जम्मू कश्मीर, बाकी स्पेशल कैटेगरी के लिए 75 लैक्स, मतलब प्रीवियस ईयर भी 75 लैक्स, ओके, और करंट ईयर भी 75 लैक्स। तो एक बार फिर से स्कीम देखो कैसी है। ये स्कीम ऐसी है कि अगर आपका प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर का एग्रीगेट टर्नओवर 1.5 CR या 75 लाख से कम होगा तो आप कंपोजिशन स्कीम के लिए एलिजिबल हो जाओगे। और आप एग्रीगेट टर्नओवर मतलब सब टोटल करते करते करते, सुनिए ध्यान से, टोटल करते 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 एग्रीगेट टर्नओवर जिस दिन आपका 1.5 करोड़ करंट ईयर में आ जाएगा उस दिन ये स्कीम लैप्स हो जाएगी। ओके, यहाँ पे हाँ उड़ गई यहाँ पे चिड़िया, तो उस दिन यहाँ पे ये स्कीम लैप्स हो जाएगी। और इसके आगे रिट्रोस्पेक्टिव नहीं, रिट्रोस्पेक्टिव नहीं, इसके आगे आपको टैक्स जो है नॉर्मल रेट से देना पड़ेगा और यहां तक जो टैक्स दिया वो आपको पॉइंट फाइव, पॉइंट फाइव परसेंट से देना पड़ेगा। अगर मैन्युफैक्चरर या ट्रेडर होगे, रेस्टोरेंट और कैटरिंग होगा तो आपको जो है वो 5% से देना पड़ेगा। I hope आपको ये स्कीम समझ में आई होगी, आई या नहीं?
बोलो हाँ, ठीक है। आपके डाउट्स क्वेश्चन सब सब सॉल्व हो जाएंगे। वेट फॉर दैट, सिर्फ बाजू में लिख के रखो, स्टेप बाय स्टेप हो जाएंगे, सभी क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे आ, आगे का डिस्कशन जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। वेल, एक केस स्टडी मैं लेना चाहता हूँ, यहाँ पे एक एग्जाम्पल मैं लेना चाहता हूँ, ठीक है। ये एग्जाम्पल में <clears throat> पहले देख लीजिएगा, फिर बाद में लिखना है तो आप लिख सकते हो। पर्टिकुलर्स, उसके बाद में ठीक है, तो पर्टिकुलर्स में आपका ईयर जो है 2017 18, 18 19, 19 20, 20 21, 21 22, ठीक है। यहाँ पे आपका एग्रीगेट टर्नओवर, एग्रीगेट टर्नओवर कितना होगा, ये एग्जाम बड़ा बड़ा अच्छा है, आपके बहुत सारे डाउट्स क्लियर कर देगा, ठीक है। एग्रीगेट टर्नओवर, उसके बाद में आपका लेस थ्रेशोल्ड, अगर आपको कोई थ्रेशोल्ड मिलता होगा, फिर आपका आएगा टैक्सेबल, हम्म, टैक्सेबल टर्नओवर, उसके बाद में next turnover under composition scheme, composition scheme, ठीक है। उसके बाद में टर्नओवर, सॉरी GST under composition scheme that is 1%। उसके बाद में turnover under normal scheme, normal scheme और GST payable under normal scheme, normal scheme. ध्यान से देखिएगा एक एक पॉइंट मैं क्या लिख रहा हूँ, ठीक है। अब आपका एग्रीगेट टर्नओवर, एक एक पॉइंट हम देखेंगे, ठीक है। अब आपका aggregate turnover preceding financial year का यहाँ लेते हैं, 17-18 का कुछ भी नहीं था क्योंकि तब बिजनेस था ही नहीं। आई रिपीट, तब बिजनेस था ही नहीं, तो 17-18 का टर्नओवर कुछ भी नहीं, नो बिजनेस, नो बिजनेस। अब बिजनेस था ही नहीं तो थ्रेशोल्ड, टैक्सेबल टर्नओवर, उसके बाद में मतलब यहाँ थ्रेशोल्ड, उसके बाद में टैक्सेबल टर्नओवर, उसके बाद में यहाँ composition scheme, GST under composition scheme, turnover under normal scheme, और बाकी तो सवाल ही नहीं आता है, कुछ भी नहीं आता है। अब आपका जो फर्स्ट ईयर था, सुनिए ध्यान से, आपका जो फर्स्ट ईयर का बिजनेस था वो 18-19 था, और 18-19 में, 18-19 में आपका टर्नओवर हुआ यहाँ पे 80 लैक्स। 18-19 में आपका टर्नओवर हुआ 80 लैक्स। पहले ये देख लो, फिर टेबल आपने ड्रॉ कर लेना। तो 80 लैक्स का आपका टर्नओवर हुआ। अब पहला साल था, पहला साल था, आप रिटेलर थे तो आप थ्रेशोल्ड भी लोगे। अज्यूम करो आपको 20 लैक्स का थ्रेशोल्ड है, मतलब 20, पहले 20 लाख तक, ध्यान से सुनना, पहले 20 लाख तक आपने रजिस्ट्रेशन नहीं लिया होगा, ठीक है। तो ये 20 लाख गए कि आपने रजिस्ट्रेशन लिया ही नहीं, तो ये 20 लाख थ्रेशोल्ड मिल गया। बचा कितना आपका 60 लैक्स, बचा कितना 60 लैक्स। तो अब ये 20 लाख के बाद, आई रिपीट, ये 20 लाख के बाद आप रजिस्ट्रेशन तो आपने ले लिया क्योंकि थ्रेशोल्ड के ऊपर हो गया। अब आपको कंपोजिशन स्कीम मिलेगी क्या? यस, कंपोजिशन स्कीम मिलेगी। क्यों? क्योंकि aggregate turnover of preceding financial year, I repeat, okay, 18-19 के लिए एग्रीगेट टर्नओवर जो है प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर जो है वो जीरो था। जीरो था मतलब does not exceeds, I repeat, does not exceeds 1.5 CR, you are eligible for composition scheme.
तो first year of every business venture, manufacturer, trader या restaurant catering, first year always वो Composition Levy क्लेम कर सकता है। फर्स्ट ईयर में ऑलवेज Composition Levy क्लेम कर सकता है क्योंकि उसका aggregate turnover of preceding financial year जो है वो जीरो है। आई होप आपको ये बात समझ में आई होगी। तो यहाँ पे डेफिनेटली वो कंपोजिशन स्कीम क्लेम कर सकता है। तो पूरा 60 लाख, अब कंपोजिशन स्कीम में कितना, 1.5 करोड़ तक, कम ऑन, यहाँ पे कितना बेटा, 1.5 करोड़ तक, तो उसका 60 लाख ही हुआ, तो 60 लाख पूरा कंपोजिशन स्कीम में क्लेम करेगा। अगर 60 लाख क्लेम करेगा तो 1% सी टैक्स देगा, 1% मतलब सी G S T 0.5%, S G S T 0.5%। तो यहाँ पे जो है वो 0.6 लैक्स यानी 60,000 रुपए का ही टैक्स देगा। ओके, तो बाकी नॉर्मल स्कीम में कोई उसका टर्नओवर नहीं, जीएसटी नॉर्मल स्कीम में पेबल नहीं, बस इतना ही जीएसटी उसे पे करना पड़ेगा कंपोजिशन स्कीम में। आई होप आपको समझ में आया होगा। तो बेटा फिर से ध्यान से सुनो कि यहाँ पे उसका थ्रेशोल्ड के बाद 20 लाख का थ्रेशोल्ड देने के बाद 60 लाख बचा, 60 लाख वो 1.5 करोड़ तक का कंपोजिशन स्कीम ले सकता है, तो वो 60 लाख ही थे तो वो यहाँ कंपोजिशन स्कीम ले सकता है और उसके ऊपर 1% का टैक्स लेगा। नॉर्मल में उसका कोई अमाउंट आया नहीं, तो क्वेश्चन ऑफ यहाँ पे ओके नॉर्मल टर्नओवर और normal GST does not arise. ठीक है, ये उसका फर्स्ट ईयर था। अब नेक्स्ट ईयर आया, नेक्स्ट ईयर में उसका टर्नओवर हो गया 200 लैक्स, मतलब 2 सीआर, 200 लैक्स मतलब 2 सीआर। ठीक है, अब 200 लैक्स उसका टर्नओवर हो गया है नेक्स्ट ईयर में, यानी 2 सीआर। तो सर ये तो 1.5 करोड़ के ऊपर के चले गया, तो इसको 1920 में कंपोजिशन स्कीम मिलेगी क्या? मेरा बड़ा सिंपल क्वेश्चन है, 1920 में उसको कंपोजिशन स्कीम मिलेगी क्या? बताओ जल्दी बताओ, 1920 में कंपोजिशन स्कीम मिलेगी क्या? हम्म, मिलेगी नहीं मिलेगी? कौन है फेवर में कि नहीं मिलेगी? अच्छा, आपका ये बोलना है कि सर नहीं मिलेगी क्योंकि उसका टर्नओवर 1.5 करोड़ के ऊपर चले गया। नहीं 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 नहीं, मिलेगी बेटा, मिलेगी कंपोजिशन स्कीम, क्योंकि 10-1 के हिसाब से करंट ईयर, क्योंकि 1920 हमारा करंट ईयर हुआ, करंट ईयर में कंपोजिशन स्कीम मिलेगी या नहीं मिलेगी, ये करंट ईयर के टर्नओवर के बेसिस पे नहीं है। करंट ईयर में कंपोजिशन स्कीम मिलेगी या नहीं मिलेगी, ये aggregate turnover of preceding financial year does not exceeds 1.5 CR। तो पिछले साल का टर्नओवर आपका 80 लाख ही था, 80 लाख था तो आपको कंपोजिशन स्कीम मिलेगी। कम ऑन, कंपोजिशन स्कीम मिलेगी आपको। तो ऐसे सिचुएशन में यहाँ पे जहां तक देखा जाए तो करंट ईयर में दो, ओके, 200 लाख 2 सीआर है, ओके, तो वो नहीं देखना है आपको, वो नहीं देखना करंट ईयर का, आपको ये देखना है कि करंट ईयर में कंपोजिशन स्कीम मिलेगी या नहीं मिलेगी। ये प्रीवियस ईयर के बेसिस पे है और प्रीवियस ईयर में मेरा टर्नओवर 1.5 करोड़ के नीचे था, मुझे कंपोजिशन स्कीम मिलेगी। और दूसरी बात आपसे करना चाहूंगा, थ्रेशोल्ड। थ्रेशोल्ड बेटा सेकंड ईयर में नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि वंस यू रजिस्टर, क्योंकि एक्चुअल देखा जाए तो जीएसटी में बेसिक एग्जम्पशन ऐसा नहीं कि हर साल मिलता है, हमारी बात इसके ऊपर हो चुकी है, बेसिक एग्जम्पशन हर साल नहीं मिलता है। पहले ही आपका 20 लाख क्रॉस हो गया, आप रजिस्टर पर्सन मिल गए हो गए, और once you become a register person, ध्यान से सुनना मेरी बात, once you become a register person तो अब आपको लाइफ टाइम थ्रेशोल्ड नहीं मिलेगा जब तक आप रजिस्ट्रेशन कैंसिल नहीं करते हो, क्योंकि आप रजिस्टर पर्सन हो गए। तो जीएसटी में एग्जम्पशन नहीं है, जीएसटी में रजिस्ट्रेशन के लिए थ्रेशोल्ड है। मेरी बात सुनो, जीएसटी में एग्जम्पशन नहीं है, जीएसटी में रजिस्ट्रेशन के लिए थ्रेशोल्ड है। आप सुन रहे हो मेरी बात? तो ऐसे केस में यहां थ्रेशोल्ड नहीं मिलेगा, तो उसका टैक्सेबल टर्नओवर हुआ 200 लैक्स, पर उसे कंपोजिशन स्कीम मिलेगी। यस, कंपोजिशन की स्कीम के लिए वो एलिजिबल होगा, पर 200 में से उसकी कंपोजिशन स्कीम 1.5 करोड़ तक ही मिलेगी। आपको ऊपर वाला एग्जांपल याद आ रहा है कि पहले 1.5 करोड़ तक उसको कंपोजिशन स्कीम मिल जाएगी, पर पहले 1.5 करोड़ तक ही मिलेगी और उसके बाद उसको नॉर्मल स्कीम में टैक्स देना पड़ेगा। तो ये 200 लैक्स में से पहले 1.5 करोड़ तक उसको कंपोजिशन स्कीम मिल जाएगी, उसके ऊपर वो जो टैक्स देगा वो 1.5 लैक्स का टैक्स देगा, और ऊपर का जो 50 लाख है वो 50 लाख नॉर्मल स्कीम में आ जाएगा। ऊपर का 50 लाख यानी पहले 1.5 करोड़ खत्म होने के बाद के जो 50 लाख है नॉर्मल स्कीम में आ जाएगा, और नॉर्मल स्कीम में रेट देना पड़ेगा, टैक्स देना पड़ेगा। अगर नॉर्मल स्कीम का रेट मैं अज्यूम करता हूँ 12%, तो 50 लाख का 12% यानी 6 लाख उसे टैक्स देना पड़ेगा, 6 लाख उसे टैक्स देना पड़ेगा। चलिए, तो अब यहां पे <clears throat> नेक्स्ट, नेक्स्ट वाला एग्जाम्पल बड़ा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट ईयर में आपका टर्नओवर ओनली रुपी 1 हुआ, 1 रुपया हुआ बस, टर्नओवर आपका 1 रुपया हुआ है, तो क्या नेक्स्ट ईयर में कंपोजिशन स्कीम मिलेगी क्या? अब आपका करंट ईयर हुआ 2021, ध्यान से सुनना, अब आपका करंट ईयर हुआ 2021 और प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर हुआ 1920, तो आपको 2021 में कंपोजिशन स्कीम एलिजिबल होगी क्या? सेक्शन 10(1 कहता है अगर किसी को कंपोजिशन स्कीम लेना है तो उसका aggregate turnover of preceding financial year, यानी करंट ईयर में वो एलिजिबल होगा या नहीं होगा, ये देखने के लिए aggregate turnover of preceding financial year does not exceeds 1.5 CR।
तो प्रीवियस ईयर का 1.5 सीआर एक्सीड हो गया है तो करंट ईयर में उसे कंपोजिशन स्कीम नहीं मिलेगी। लेकिन सर करंट ईयर का टर्नओवर एक रुपया है, नहीं मिलेगी। अरे sir but no but shut, only cut to cut, current year में उसको कंपोजिशन स्कीम नहीं मिलेगी। सर ये तो गलत है, नहीं, नहीं मिलेगी, बस बात खत्म। क्यों? क्योंकि aggregate turnover of preceding financial year does not exceed 1.5 CR, उसे कंपोजिशन स्कीम यहाँ पे नहीं मिलेगी। तो क्या थ्रेशोल्ड तो छोड़ ही दो। ओके, यहाँ पे रुपी वन पे कंपोजिशन स्कीम नॉट एलिजिबल, वो कंपोजिशन स्कीम के लिए एलिजिबल ही नहीं है, और अगर वो एलिजिबल नहीं है तो सवाल ही नहीं, पूरा एक रुपया उसका नॉर्मल स्कीम में चले जाएगा। और अगर एक रुपया नॉर्मल स्कीम में चले गया तो उसको टैक्स देना पड़ेगा बारह परसेंट से, यानी रुपीज 0.12 उसको यहाँ देना पड़ेगा, बारह पैसे का टैक्स देना पड़ेगा। और सर उसने बारह पैसे का टैक्स नहीं दिया तो, अगर उसने बारह पैसे का टैक्स नहीं दिया ना बेटा, ओके ध्यान से सुनना, बारह पैसे का टैक्स उसने अगर नहीं दिया ना तो हंड्रेड परसेंट पेनल्टी, यानी और बारह पैसा प्लस उस पर इंटरेस्ट, ओके तो ऐसा तीस पैसा। अब तीस पैसा मिलते कहाँ है, एक रुपया दे के आ जाना और बाकी कहना टीप ले ले भाई, और करेगा क्या। पर हाँ उसको एक एक रुपए से टैक्स देना पड़ेगा। ये एग्जाम्पल से मैं आपको क्या समझाना चाहता हूँ, मैं एग्जाम्पल से ये समझाना चाहता हूँ कि अगर आपका टर्नओवर प्रीवियस ईयर में डेढ़ करोड़ से एक रुपया भी ज्यादा हो गया, प्रीवियस ईयर में डेढ़ करोड़ से एक रुपया भी ज्यादा हो गया, तो करंट ईयर में पहले दिन से पहले रुपए से टैक्स देना पड़ता है, कंपोजिशन स्कीम नहीं मिलती है। डेढ़ करोड़ से एक रुपया भी ज्यादा हो गया, इसलिए लोग मार्च में प्लानिंग करते हैं, सुनिएगा ध्यान से, इसलिए लोग मार्च में प्लानिंग करते हैं। मार्च में वो देखते हैं कि अरे ये डेढ़ करोड़ से ज्यादा जा रहा है, तो एक काम करो इस साल का सप्लाई मत बताओ, डेढ़ करोड़ के नीचे रखो, ओके, और ये नेक्स्ट मंथ में शिफ्ट कर दो सप्लाई, सो दैट इससे फायदा क्या हो जाएगा कि डेढ़ करोड़ से नीचे या डॉट डेढ़ करोड़ भी होगा, क्योंकि वर्ड है डज नॉट एक्सीड्स 1.5 सीआर, मतलब डॉट डेढ़ करोड़ भी होगा तो भी आपको कंपोजिशन स्कीम मिल जाएगी। आप मेरी बात समझ रहे हो? तो यहां पे ध्यान से सुनिएगा, ओके, फिर से कहता हूं कि यहां डॉट डेढ़ करोड़ के नीचे या डेढ़ करोड़, डॉट डेढ़ करोड़ या उसके नीचे होगा तो कंपोजिशन स्कीम मिल जाएगी। डेढ़ करोड़ के ऊपर चले गया तो अगले साल पहले दिन से हर रुपए पे पूरा टैक्स देना पड़ेगा, कंपोजिशन स्कीम नॉट नहीं मिलेगी, not eligible as aggregate turnover of PFY exceeds 1.5 CR, उसको कंपोजिशन स्कीम नहीं मिलेगी। ठीक है, अब 21-22 में उसका 1.5 सीआर डॉट है, Dot one point five C R उसका टर्नओवर है, ठीक है। मेरा सवाल आपसे ये dot one point five C R है, आपसे सवाल है कि क्या उसे इस करंट ईयर में कंपोजिशन स्कीम मिलेगी क्या? सोचिएगा दो मिनट, फिर आंसर दीजिएगा कि इस ईयर में कंपोजिशन स्कीम मिलेगी क्या। हम्म, ध्यान से बताइए, मिलेगी नहीं मिलेगी, क्या कहना है आपका? कुछ स्टूडेंट्स मिल जाएगी सर। क्यों मिल जाएगी? क्योंकि aggregate turnover of preceding financial year, year एक रुपया है। अगर aggregate turnover of preceding financial year यहाँ पे एक रुपया है तो करंट ईयर में कंपोजिशन स्कीम उसको मिल जाएगी। चलो अच्छी बात है, करंट ईयर में उसको अगर कंपोजिशन स्कीम मिल जाएगी क्योंकि प्रीवियस ईयर में उसका एग्रीगेट टर्नओवर जो है वो कितना, एक रुपया है, एक रुपया है, मिल जाएगी तो ठीक है। कोई स्टूडेंट ये फेवर में कि नहीं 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 मिलेगी सर, अगर इसके पहले किसी भी साल, कुछ स्टूडेंट का इंटरप्रिटेशन क्या है, इसके पहले किसी भी साल उसने डेढ़ करोड़ क्रॉस कर दिया होगा तो अब उसे आगे कभी भी कंपोजिशन स्कीम नहीं मिलेगी। नहीं नहीं नहीं, यही डिफरेंस है थ्रेशोल्ड और कंपोजिशन स्कीम में। कंपोजिशन स्कीम ऐसा नहीं है, कंपोजिशन स्कीम ऐसा नहीं है कि अगर कोई भी साल में आपने डेढ़ करोड़ क्रॉस कर दिया तो फिर आगे आपको कभी कंपोजिशन स्कीम नहीं मिलेगी, ऐसा नहीं है। टेन वन अगर टेन वन पढ़ते हो, टेन वन के इतना ही कहता है कि अगर करंट ईयर में कंपोजिशन स्कीम चाहिए, सुनिएगा टेन वन आप फिर से पढ़िएगा, टेन वन इतना ही कहता है कि करंट ईयर में अगर कंपोजिशन स्कीम चाहिए तो उसका aggregate turnover in preceding financial year did not exceeds 1.5 CR। मतलब पिछले साल का, जस्ट पिछले साल का ही देखना है और पिछले साल का टर्नओवर ओके 1.5 सीआर से कम है तो उसको कंपोजिशन स्कीम मिल जाएगी, कंपोजिशन स्कीम मिल जाएगी, वो कंपोजिट रेट से करंट ईयर में टैक्स पे कर सकता है। ऐसा नहीं लिखा है टेन वन में कि if aggregate turnover of any of the preceding financial year exceeds 1.5 CR okay तो कंपोजिशन स्कीम नहीं मिलेगी, ऐसा नहीं लिखा है। सिर्फ आपको लास्ट फाइनेंशियल ईयर देखना है और लास्ट फाइनेंशियल ईयर का टर्नओवर अगर डेढ़ करोड़ से नीचे है तो आपको कंपोजिशन स्कीम मिल जाएगा बेटा, आपको कंपोजिशन स्कीम मिल जाएगा। तो ऐसे सिचुएशन में यहाँ पे आपको कंपोजिशन स्कीम मिल जाएगा। थ्रेशोल्ड की तो बात ही नहीं आएगी क्योंकि आप रजिस्टर्ड पर्सन हो, 1.5 सीआर आपका टर्नओवर था, कंपोजिशन स्कीम एलिजिबल है, तो कंपोजिशन स्कीम का टर्नओवर 1.5 सीआर, आपका टैक्स 1.5 लैक्स, एक परसेंट का टैक्स आएगा, 1.5 लैक्स आपका टैक्स आएगा। नॉर्मल टर्नओवर आपका नील, क्योंकि 1.5 सीआर हुआ, नॉर्मल टैक्स भी आपका नील, ठीक है। तो आपको कंपोजिशन स्कीम मिल जाएगा। तो just we have to check preceding financial year, we have to check turnover of preceding financial year, that's all. और वो कम है तो आपको कंपोजिशन स्कीम मिल जाएगी। अब लास्ट एक केस और ले लेता हूँ और बात को यहाँ ख़त्म करता हूँ। ओके, 22 23, 22 23, और इस साल आपका जो टर्नओवर है बेटा, यहाँ पे इस साल का टर्नओवर आपका, थोड़ा मैं इसको ऐसा लेता हूँ आपको कंफ्यूजन नहीं होगा, 150 लैक्स, क्योंकि हम लैक्स में देख रहे हैं, तो ये भी 150 लैक्स, ये भी 150 लैक्स, और उसका टैक्स जो आएगा 1% 1.5 लैक्स, ठीक है। अब आपका टर्नओवर यहाँ पे 2023 में 180 लैक्स है, 180 लैक्स है 2023 में, ठीक है। अब मेरा सवाल ये है कि क्या 22-23 में, 22-23 में क्या आपको कंपोजिशन स्कीम मिलेगी क्या? अगर करंट ईयर में कंपोजिशन स्कीम लेना है तो आपको क्या देखना है, aggregate turnover of preceding financial year. और aggregate turnover of preceding financial year, aggregate turnover में ऑल टैक्सेबल सप्लाई, हमारी बात हो चुकी है, अब मैं बार बार रिपीट नहीं करूंगा। All taxable supply except inward supply, exempt supply, export supply, nil rate supply, aggregate turnover लेना है आपको। Is it clear? तो ऐसे केस में प्रीवियस ईयर का aggregate turnover does not exceeds 150 lakhs, यानी डॉट 150 लैक्स है, कम ऑन, डॉट 150 लैक्स है, क्या कंपोजिशन स्कीम मिल जाएगी? यस, थ्रेशोल्ड नहीं मिलेगा। 180 लैक्स और 180 लैक्स कंपोजिशन स्कीम में 150 लैक्स, यानी कंपोजिशन स्कीम में टैक्स आएगा 1.5 लैक्स, नॉर्मल स्कीम में ऊपर का 30 लैक्स चले जाएगा और उसका 12% यानी यहाँ पे 3.6 लैक्स जो है उसका 12% आपको नॉर्मल स्कीम में टैक्स देना पड़ेगा। तो ये था बेटा table regarding to composition scheme. Okay, हमने अलग-अलग पैरामीटर्स पे अलग-अलग सिचुएशंस हमने देखा। एक बात का ख्याल रखना कि रिट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट से विड्रॉ नहीं होता है। अगर प्रीवियस ईयर मेरा टर्नओवर 1.5 करोड़ के नीचे तो करंट ईयर में पहले 1.5 करोड़ तक, पहले 1.5 करोड़ तक मैं टैक्स 1% से दूंगा। रेस्टोरेंट कैटरिंग होगा तो 5% से दूंगा टैक्स में। आई बात समझ में आपको? रेस्टोरेंट कैटरिंग होगा तो 5% से टैक्स दूंगा। और यहाँ पे हम्म, रेस्टोरेंट कैटरिंग होगा तो 5% से टैक्स दूंगा। और ये प्रोस्पेक्टिवली जैसे ही करंट ईयर में 1.5 करोड़ क्रॉस हो जाता है तो 10-3 लग जाएगा। 10-3 के हिसाब से करंट ईयर में 1.5 करोड़ क्रॉस होते ही कि मेरी कंपोजिशन स्कीम लैप्स हो जाएगी और उसके आगे मुझे नॉर्मल स्कीम में टैक्स देना पड़ेगा। आपको मैं 5 मिनट का टाइम देता हूँ, जिसको ये टेबल ड्रॉ करना है ओके वो ड्रॉ कर सकता है अपने नोटबुक में।
चलिए, आपने ये टेबल ड्रॉ किया अबाउट कंपोजिशन स्कीम, ठीक है। अब मैं नेक्स्ट एग्जांपल आपका और लेना चाहूँगा, एग्जाम्पल टू। यहाँ पे एग्जाम्पल टू आपको जो लेना है बेटा एग्रीगेट टर्नओवर लेना है। एग्रीगेट टर्नओवर मतलब क्या, कंपोजिशन स्कीम में यहाँ पे अगर आपकी एक से ज़्यादा ब्रांचेस है, अब मेरी बात ध्यान से सुनना, अगर कंपोजिशन स्कीम में आपकी एक से ज़्यादा ब्रांचेस है, महाराष्ट्र में भी है, गुजरात में भी है, दिल्ली में भी है या तमिलनाडु में भी है, तो ऐसे सिचुएशन में आपको सबका एग्रीगेट टर्नओवर लेना है। मतलब ओके, यहाँ पे <clears throat> आपकी ब्रांच महाराष्ट्र में भी है, आपकी ब्रांच गुजरात में भी है और आपकी ब्रांच जो है यहाँ पे दिल्ली में भी है, ठीक है। तो आपको प्रोसीडिंग फाइनेंशियल ईयर का, प्रोसीडिंग फाइनेंशियल ईयर का, प्रोसीडिंग फाइनेंशियल ईयर और आपका करंट फाइनेंशियल ईयर, हम्म, आपका करंट फाइनेंशियल ईयर का टर्नओवर, तो आपको ये कंपोजिशन स्कीम कैसे लगानी पड़ेगी मैं बता देता हूँ। आपका प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर का एग्रीगेट टर्नओवर, एग्रीगेट टर्नओवर आपका जो है ये समझ लो फोर्टी लैक्स है महाराष्ट्र का, और यहाँ सॉरी महाराष्ट्र का टर्नओवर आपका फोर्टी लैक्स का है, ठीक है। उसके बाद में ध्यान से देखिएगा, गुजरात का टर्नओवर आपका फिफ्टी लैक्स है और दिल्ली का टर्नओवर आपका जो है टेन लैक्स है। तो आपका एग्रीगेट टर्नओवर हुआ, aggregate turnover of preceding financial year, aggregate turnover of preceding financial year तो कितना हुआ बेटा, forty plus ten, forty plus fifty, ninety plus ten, यानी आपका क्या हुआ, हंड्रेड लैक्स का टर्नओवर हुआ। अगर हंड्रेड लैक्स का टर्नओवर हुआ तो आपका करंट फाइनेंशियल ईयर जो है okay eligible for composition scheme, आपको कंपोजिशन स्कीम मिल जाएगी। Eligible for composite levy, composite levy आपको Composition Levy मिल चुकी है, ठीक है। अब ये Composition Levy जो है मिल चुकी है। अब करंट ईयर में आप जब टैक्स दोगे तो एग्जाम्पल लेते हैं month of April, month of April मई, तीनों ब्रांचेस का। तो करंट ईयर में जब आप टैक्स देने जाओगे, आपको Composition Levy तो मिल गई, पर करंट ईयर में जब टैक्स देने जाओगे तो आपको एग्रीगेट मिलाकर, आई रिपीट, आपको एग्रीगेट मिला के यानी तीनों ब्रांचेस का मिला के डेढ़ करोड़ तक कंपोजिशन स्कीम मिलेगी। सेक्शन टेन थ्री के हिसाब से तीनों ब्रांचेस का मिलाकर आपको डेढ़ करोड़ तक Composition Levy मिलेगी। आई क्या मेरी बात समझ में आपको? तो डेढ़ करोड़ तक कंपोजिशन स्कीम लेवी मिलेगी, मतलब क्या? मतलब यहाँ पे समझ लो, यहाँ का यहाँ सप्लाई हुआ, यहाँ रिमूव हुआ, और आपका यहाँ का वैल्यू जो है, ओके, यहाँ, यहाँ की वैल्यू थर्टी लैक्स, फिर यहाँ सप्लाई हुआ, सेकंड फर्स्ट सप्लाई यहाँ से हुआ, सेकंड सप्लाई यहाँ से हुआ, इस यहाँ की वैल्यू है एटी लैक्स, एटी लैक्स, और तीसरा सप्लाई मई में यहाँ से हुआ, और यहाँ का वैल्यू जो है सप्लाई का फोर्टी लैक्स, फोर्टी लैक्स मई में। तो ऐसे केस में यस, यहाँ आपकी करंट ईयर में एग्रीगेट टर्नओवर, यहाँ करंट ईयर में आपका एग्रीगेट टर्नओवर एग्जॉस्ट हो गया, यहाँ एग्रीगेट टर्नओवर 1.5 सीआर होगा। ओके, तो आपकी Composition Levy लैप्स हो जाएगी, सीएल, सीएल मतलब Composition Levy लैप्स हो जाएगी, ठीक है, सेक्शन टेन थ्री के हिसाब से। ओके, आपकी Composition Levy लैप्स हो जाएगी। तो अब मतलब क्या, मतलब आपको ये ट्रैक रखना है करंट ईयर में, यानी एज अ कंसल्टेंट पहले तो अपने क्लाइंट से आपको बोलना है कि भाई प्रीवियस ईयर का सभी ब्रांचेस का एग्रीगेट टर्नओवर दे। एग्रीगेट टर्नओवर मतलब all taxable supply, exempt supply, non taxable supply, nil rate supply, export supply या स्टॉक ट्रांसफर पूरा दे। अब वो होने के बाद अगर सब मिलाकर सभी सबका मिला के डेढ़, डेढ़ करोड़ के नीचे होगा तो कंपोजिशन स्कीम मिल जाएगी। अब कंपोजिशन स्कीम मिलने के बाद आपको जो है ओके पहले 150 लैक्स मतलब ये प्लस ये प्लस ये, यानी तीनों ब्रांचेस पे आपको ट्रैक रखना पड़ेगा। और जिसका पहले 150 लैक्स में जैसे आपका पहला 150 लैक्स क्रॉस हो जाता है, कंपोजिशन स्कीम वहीं लैप्स हो जाएगी, कंपोजिशन स्कीम वहीं लैप्स हो जाएगी। तो समझ लो ये सेकेंड अप्रैल को निकला, सेकेंड अप्रैल को निकला। ये जो है सेकेंड आपका कंसाइनमेंट जो है यहाँ पे टेंथ अप्रैल को निकला, टेंथ अप्रैल को निकला यहाँ। और ये जो आपका ये कंसाइनमेंट लेते हैं ये जो है फिफ्टींथ मई को निकला, फिफ्टींथ मई को निकला। तो फिफ्टींथ मई को आपकी Composition Levy विड्रॉ हो गई, आपकी Composition Levy विड्रॉ हो गई बेटा फिफ्टींथ मई को, डेढ़ करोड़ खत्म हो गए। तो अब आपको टैक्स कैसे देना है? अब एक सवाल आपका बड़ा सिंपल सवाल है और ध्यान से सुनना, किसी ने मिस मत करना है पॉइंट, कि सर जब वन परसेंट का हम टैक्स देंगे पहले डेढ़ करोड़ पे, तो तीनों का मिलाकर, तीनों का मिला के क्या एक ही स्टेट में देंगे क्या? तीनों का मिला के एक ही स्टेट में, समझ लो महाराष्ट्र में हमारा हेड ऑफिस है तो महाराष्ट्र में तीनों स्टेट का वन परसेंट दे दिया। नहीं, टैक्स पे करते वक्त, कम ऑन, टैक्स पे करते वक्त आपको वन परसेंट ऑफ वन परसेंट यानी C G S T zero point five percent, S G S T zero point five percent, तो one percent of turnover in state देना है। समझ में आई आपको बात? टैक्स पे करते वक्त आपको one percent of turnover in state देना है, यानी टैक्स तो आपको स्टेट वाइज ही देना है। Come on come on come on, ध्यान से सुनो, टैक्स, टैक्स तो आपको स्टेट वाइज ही देना है, मतलब महाराष्ट्र स्टेट का टैक्स महाराष्ट्र स्टेट में देना है, यानी यहाँ का सीजीएसटी और महाराष्ट्र का एसजीएसटी zero point five percent, zero point five percent, zero point five percent, तो ये कितना हुआ? ओके, तीस लाख का यहाँ पे zero point five percent, तीस लाख का वन परसेंट होता है तीस हजार, मतलब यहाँ पे पॉइंट फिफ्टीन लैक्स और ये पॉइंट फिफ्टीन लैक्स, पंद्रह हजार जो है, ओके, वहां पंद्रह पंद्रह हजार जो महाराष्ट्र में पे करना पड़ेगा। Okay, payable in Maharashtra, payable in Maharashtra, okay, यहाँ पे अस्सी लाख हुआ, अस्सी लाख हुआ तो C G S T zero point five percent, S G S T zero point five percent, okay, तो यहाँ पे पॉइंट फोर लैक्स और पॉइंट फोर लैक्स, ओके, ये आपका पेबल इन गुजरात, ये आपका पेबल कहाँ पे आएगा? पेबल इन गुजरात, ठीक है। और ये जो है यहाँ पे C G S T zero point five percent, S G S T zero point five percent, तो यहाँ पे फोर्टी लैक्स का फोर्टी थाउजेंड यानी पॉइंट टू लैक्स और पॉइंट टू लैक्स जो है, ओके, पेबल इन कहाँ पे पेबल आएगा? दिल्ली, पेबल इन दिल्ली, दिल्ली, ठीक है। तो ये पॉइंट का समझ लो, आपको टैक्स जो देना है वो तो स्टेट वाइज ही देना है, और जो स्टेट का टर्नओवर है, ये स्टेट का टर्नओवर यहाँ पे तीस लाख, ये अस्सी लाख और ये चालीस लाख, तो आपको टैक्स पे करते वक्त स्टेट के टर्नओवर के बेसिस पे ही देना है। सुने क्या मेरी बात? स्टेट के टर्नओवर के बेसिस पे देना है, पर, पर आपका जब ये डिसाइड होगा कि कब लैप्स होगा, लैप्स होने के लिए एग्रीगेट करना है। सुनो, जब ओके, यानी आपकी लिमिट क्रॉस हुई कि नहीं हुई, आपकी लिमिट क्रॉस हुई कि नहीं हुई, उसके लिए आपको एग्रीगेट करना है, एग्रीगेट करना है, पर टैक्स आपको जो है स्टेट वाइज दे देना है। मतलब एग्रीगेट टर्नओवर हम कंपोजिशन स्कीम में दो पर्पस के लिए लेंगे, एक प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर की टोटल करने के लिए, वो हमें यह बताएगी कि करंट फाइनेंशियल ईयर में हम एलिजिबल है या नहीं है, वो हमें यह बताएगी कि करंट फाइनेंशियल ईयर में हम एलिजिबल है या नहीं है। आप ये बात समझ रहे हो? तो उससे हमें यह पता चलेगा। और, और करंट ईयर में, करंट ईयर में हम एग्रीगेट टर्नओवर 1.5 सीआर इसके लिए लेंगे कि हमारा Composition Levy कब लैप्स होगा। तो हम एग्रीगेट टर्नओवर दो बार लेंगे, प्रीवियस ईयर और करंट ईयर में हमारा Composition Levy कब लैप्स होगा, जब तीनों का मिला के एग्रीगेट टर्नओवर क्रॉस हो जाएगा। और उसके बाद में टैक्स पे करने के लिए हम एग्रीगेट पे नहीं देंगे, ओके, क्योंकि कोई एक, एक ही स्टेट में टैक्स नहीं दिया जाएगा, बाकी के स्टेट चिल्लाएंगे यार। तो टैक्स जब दोगे तो आप टैक्स टर्नओवर इन स्टेट पे ही दोगे, आप टैक्स टर्नओवर इन स्टेट पे ही दोगे, लेकिन स्कीम कब लैप्स होगी उसके लिए आप एग्रीगेट करोगे। मतलब क्या? मतलब ये हुआ बेटा यहाँ पे कि अब आपका स्कीम लैप्स हो गया। अब यहाँ ट्वेंटी फिफ्थ मई को, ट्वेंटी फिफ्थ मई को अगर आप ओके सप्लाई कर रहे हो जिसकी वैल्यू 20 लाख रुपए है, तो यहाँ 20 लाख पे आपको जीएसटी नॉर्मल रेट से आएगा, ओके समझ लो 12%, तो 12% से जीएसटी जो है आपको यहाँ पे देना पड़ेगा, यानी 2.4 लाख आपको यहाँ पे करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि आपकी लिमिट एग्जॉस्ट हो गई है, तो अब आपको नॉर्मल इससे पे करना पड़ेगा। तो आपको पहली बात पूरा ट्रैक रखना पड़ेगा, अगर एक से ज़्यादा ब्रांचेस होगी तो। ओके, सेकेंड आपको टैक्स देते वक्त स्टेट वाइज देना पड़ेगा, पर साथ साथ में एग्रीगेट भी करना पड़ेगा। साथ साथ में एग्रीगेट इसलिए करना पड़ेगा कि ये भी चेक करना पड़ेगा कि आपका लिमिट 1.5 सीआर क्रॉस नहीं होगा, इसलिए सभी ब्रांचेस पे ट्रैक रखना पड़ेगा। और जैसे ही 1.5 सीआर क्रॉस हो गया तो उसके बाद में जो है नॉर्मल रेट से टैक्स देना पड़ेगा। सर एक सवाल है आपसे, क्या अगर ये 40 लाख की जगह 50 लाख होता, अगर ये 40 लाख की जगह 50 लाख होता, आपने तो बड़ा एडजस्ट करके ये प्रॉब्लम लिया है, लेकिन अगर ये 50 लाख होता तो अब तो यानी ये बिल 50 लाख का बनता है, यानी ये 30 लाख, 30 और 80, 110, 110 एंड देन 50, 160। तो अब सर ये तो 150 के ऊपर चले गया, तो इस इनवॉइस को आपको ब्रेक करना पड़ता, 40 अलग 10 अलग, 40 पे आपको कंपोजिट रेट और बाकी जो 10 है उसके ऊपर नॉर्मल रेट। ओके, इस तरह से ये एग्रीगेट टर्नओवर और ये स्कीम जो है आपको मिलेगी। एक बार फिर से आपको aggregate turnover preceding financial year eligibility के लिए लेना है, करंट ईयर में भी एग्रीगेट करना है क्योंकि ये देखना है कब लैप्स होगी, और नेक्स्ट पेमेंट करते वक्त टर्नओवर इन स्टेट के हिसाब से आपको पे करना है, टर्नओवर इन स्टेट के हिसाब से आपको स्टेट वाइज पे करना है। ओके, तो ये कंसेप्ट आपको ध्यान रखना है, ये बड़े इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है।
आपको समझ में आई बात? यस और नो? अरे बोलो। ठीक है, तो चलो ये था बेटा रिगार्डिंग टू हमने एग्रीगेट टर्नओवर कब लेना है और टर्नओवर इन स्टेट कब लेना है। ठीक है, एग्रीगेट टर्नओवर और टर्नओवर इन स्टेट कब लेना है। अब टर्नओवर इन स्टेट की डेफिनेशन आपको याद है। टर्नओवर इन स्टेट की डेफिनेशन भी वही है, all taxable supply including exempt supply, nil rate supply, non taxable supply, non taxable supply, उसके बाद में क्या नॉन टैक्सेबल सप्लाई, उसके बाद में एक्सपोर्ट सप्लाई या इंटरस्टेट सप्लाई, वो भी कंसिडर किए जाएंगे, वो भी कंसिडर किए जाएंगे। तो ये था रिगार्डिंग टू यहाँ पे Composition Levy. ठीक है, चलो नेक्स्ट। तो दोस्तों आपको हमने ये डिस्कशन देखा जिसमें पेमेंट जो है, जब भी आप हाफ परसेंट पेमेंट CGST और SGST का दोगे तो ये हाफ परसेंट पेमेंट जो होगा ये टर्नओवर इन स्टेट का होगा। अगर आप ये बात यहाँ समझ रहे हो तो ये टर्नओवर इन स्टेट का होगा या टर्नओवर इन यूनियन टेरिटरी। अब टर्नओवर इन स्टेट और टर्नओवर इन यूनियन टेरिटरी की डेफिनेशन आपको याद होगी तो लगभग एग्रीगेट टर्नओवर जैसी है, हमने लास्ट वीडियो में देखा। All taxable supply except inward supply under RCM, exempt supply भी कंसीडर होगा जिसमें only exempt nil rate, I repeat only exempt nil rate और नॉन टैक्सेबल सप्लाई, उसके बाद में एक्सपोर्ट सप्लाई, उसके बाद में यहाँ पे अगर देखा जाए तो इंटरस्टेट सप्लाई। तो ये स्टेट वाइज पे किया जाएगा, लेकिन आप एलिजिबल हो गए क्या, जिसके लिए एग्रीगेट टर्नओवर की लिमिट ली जाती है, वो जो है यहाँ पे इसके बेसिस पे लिया जाता है कि प्रीसीडिंग ईयर का आपका एग्रीगेट टर्नओवर सबका मिला के और करंट ईयर का आपका जो लिमिट है वो लैप्स नहीं होना चाहिए। चलो आगे बढ़ते हैं, थोड़ा मैं ये बात पे आपका ध्यान लाना चाहूँगा। कौन सी मैन्युफैक्चरर होगा तो ये सिचुएशन में आपका half percent of turnover in state होगा, half percent of turnover in state होगा, CGST half percent, SGST half percent. Restaurant catering होगा तो 2.5%। ये भी टर्नओवर इन स्टेट ही का है इन्होंने, यानी रेस्टोरेंट कैटरिंग भी टर्नओवर इन स्टेट होगा। लेकिन जो क्लॉज सी है, ये क्लॉज सी थोड़ा अलग बात करता है। क्लॉज सी क्या कहता है कि half percent of turnover of taxable supply of goods and services in a state और turnover union territory in case of trader. मतलब क्या, ये अगर टेबल देखोगे तो टेबल में और क्लैरिटी आपके सामने आएगी। क्या मैन्युफैक्चरर तो turnover in state word use किया है, उसके बाद में रेस्टोरेंट कैटरिंग तो turnover in state word use किया है। जब पे करोगे तो स्टेट वाइज पे करोगे और जो स्टेट का टर्नओवर होगा उसके बेस पे। लेकिन यहाँ पे आ, ये जो ट्रेडर के लिए है, ट्रेडर के लिए उन्होंने देखो ध्यान से, उन्होंने वर्ड यूज किया है turnover of taxable supplies of goods और services in a state, turnover of taxable supplies of goods और सर्विसेज इन अ स्टेट्स। अब इन दोनों में फर्क क्या है, टर्नओवर इन स्टेट और turnover of taxable supplies of goods और सर्विसेज इन अ स्टेट। चलिए मैं आपका ध्यान इस डिस्कशन पे लाना चाहूंगा। अगर हम ये डिस्कशन ले तो नेक्स्ट डिफरेंस बिटवीन, अगर मैं यहां लूं तो difference between turnover in state, turnover in state and turnover of taxable supply, just a minute, turnover in state for manufacturer or a restaurant, catering, etc., and, and turnover of taxable supply, turnover of taxable supply of goods or services, sorry, goods and services, goods and services in a state, in a state. अब ये दोनों का डिफरेंस देखो। अगर आपको टर्नओवर इन स्टेट की डेफिनेशन याद होगी, अगर आपको याद होगा डेफिनेशन पार्ट, तो हमने टर्नओवर इन स्टेट की डेफिनेशन ऊपर देखी थी। टर्नओवर इन स्टेट की डेफिनेशन हमने यहाँ पे अगर आपको याद होगा तो सेक्शन 212 में टर्नओवर की डेफिनेशन देखी थी। All taxable supply, exempt supplies, export of goods and services and interstate supply, जिसमें जीएसटी इंक्लूड नहीं होगा। वापस हमारे डिस्कशन पे आते हैं। नाउ बेटा यहाँ पे ये हमारा डिस्कशन देखिएगा, सेक्शन 2112 में डेफिनेशन के हिसाब से turnover in state, in state और यूटी, ये डेफिनेशन क्या कहती है? पहला, all taxable supply, All taxable supplies of goods और services, okay, all taxable supply of goods और services except inward supply, inward supply under RCM, inward supply under RCM, ठीक है। उसके बाद में second exempt supply, exempt supply. अब एग्जाम सप्लाई में यहाँ तीन सप्लाई आते हैं। कौन से तीन सप्लाई आते हैं बेटा एग्जाम सप्लाई में? कम ऑन बताओ। वोनली एग्जाम्प्ट, एग्जाम सप्लाई में वोनली एग्जाम्प्ट, उसके बाद में एग्जाम सप्लाई में नील रेट, नील रेट, और एग्जाम सप्लाई में यहाँ पे ओके जो थर्ड वाला है, थर्ड वाला non taxable supply, non taxable supply मतलब अल्कोहल, पेट्रोल, डीजल वगैरह। उसके बाद में थर्ड वाला जो है, यहाँ थर्ड वाला export supply, export supply of goods और सर्विसेज, गुड्स और services, export supply of goods और सर्विसेज। और next interstate supply, interstate supply. तो ये जो है ओके, ये आपका टर्नओवर इन स्टेट आएगा। अब ये टर्नओवर इन स्टेट का मतलब क्या? अब मैन्युफैक्चरर को ध्यान से सुनना, मैन्युफैक्चरर को 1% ऑफ टर्नओवर इन स्टेट देना है, मैन्युफैक्चरर को 1% ऑफ टर्नओवर इन स्टेट देना है। मतलब क्या? मतलब ये कि आपके टर्नओवर इन स्टेट में जो जो इंक्लूड होगा सब ऐड करके 1%, सब ऐड करके 1%। तो ऐसे सिचुएशन में मैन्युफैक्चरर जब 1% देगा तो अपने सभी टैक्सेबल सप्लाई लेगा, सुनना मेरी बात, अपने सभी टैक्सेबल सप्लाई लेगा प्लस एग्जाम सप्लाई भी ऐड करेगा, और वो एग्जाम सप्लाई ऐड करके उसका 1%, हाँ मेरी बात सुनो, एग्जाम सप्लाई ऐड करके उसका 1%, नील रेट सप्लाई भी ऐड करेगा और उसका 1%, उसका 1%। उसके बाद में यहाँ पे बाकी जो सप्लाईज है, ओके, तो इन सिंपल वर्ड ये टेन वन कहता क्या है? टेन वन ये कहता है कि मैन्युफैक्चरर को 1% ऑफ टर्नओवर इन स्टेट देना है, और उसके टर्नओवर इन स्टेट में हमने जो जो भी इंक्लूड किया है, all taxable supply, exempt supply, nil rate supply, non taxable supply, okay, उसके बाद में एक्सपोर्ट सप्लाई, इंटरस्टेट सप्लाई, ये सब कंसीडर करना है, ये सब कंसीडर करना है। लेकिन मैं आपको एक बात बता देता हूं, ये जो नॉन टैक्सेबल सप्लाई है ये कंसीडर, ये कंसीडर नहीं होता है, ये कंसीडर नहीं होता है। मैं आगे सेक्शन 10(2 में बता दूंगा, 10(2 हमारा एक्सप्लेन होना बाकी है। ओके, सिर्फ लिख लो आप। ओके, ये exempt supply not to be consider, not to be consider exempt supply, क्यों? एज पर, बस आप 10(2 लिख दो, नॉट टू बी कंसीडर। ये भी ये, ओके, ये एग्जाम सप्लाई कंसीडर नहीं होता, sorry non taxable supply consider नहीं होता है। दूसरा export supply not to be consider, लिखो सिर्फ, नहीं भी समझ में आ रहा है तो भी लिखो, not to be considered for payment as per section 10(2 है। और ये इंटरस्टेट सप्लाई भी okay not to be considered, not to be consider consider as per section 10(2, not to be considered as per section 10(2, not to be considered as per section 10(2। अब मतलब क्या, आगे मैं जस्ट इसके बाद हमारा एक डिस्कशन चालू होगा और वो उसमें मैं बताऊंगा कि अगर आपका नॉन टैक्सेबल सप्लाई होता है तो Composition Levy मिलती ही नहीं है। मेरी बात ध्यान से सुनना, नॉन टैक्सेबल सप्लाई होगा तो ये स्कीम के लिए आप जा ही नहीं सकते। एग्जाम सप्लाई होगा, सॉरी एक्सपोर्ट सप्लाई होगा, एक्सपोर्ट इंटरस्टेट माना जाता है, तो ये स्कीम के लिए आप जा ही नहीं सकते। या इंटरस्टेट सप्लाई होगा तो ये स्कीम के लिए आप जा ही नहीं सकते। ये, ये रिस्ट्रिक्शंस आगे सेक्शन 10(2 में है, मैं पढ़ाऊंगा, ट्रस्ट मी, अभी बस मैं जितना कह रहा हूं सुन लो। ओके, 10(2 में ये कहा गया है कि अगर कोई सप्लायर नॉन टैक्सेबल करता है तो उसी वक्त एक Composition Levy विड्रॉ कर ली जाएगी, विड्रॉ कर ली जाएगी। एग्जाम एक्सपोर्ट सप्लाई करता है तो उसी वक्त विड्रॉ कर ली जाएगी, इंटरस्टेट सप्लाई कर उसी वक्त विड्रॉ कर ली जाएगी। मतलब इन सप्लाई पे आप Composition Levy ले ही नहीं सकते। थोड़ा इसको दूसरे वे से समझाओ क्या मतलब, क्या कि बाकी अगर सप्लाई हो गए, टैक्सेबल होगा, वोनली एग्जम्प्ट होगा या नील रेट होगा, तो ही आपकी Composition Levy सही सलामत रहेगी और आप 1% का टैक्स दे पाओगे। ओके, तो ये तीन सप्लाई जो है, ये तीन सप्लाई वो अलाउ करते हैं, ये तीन सप्लाई वो अलाउ करते हैं, अलाउड इन Composition Levy, ये तीन सप्लाई वो अलाउ करते हैं। मतलब क्या, मतलब ये है कि अगर मैन्युफैक्चरर को 1% देना है, कम ऑन, मैन्युफैक्चरर को अगर 1% देना है तो 1% ऑफ टर्नओवर इन स्टेट। अब टर्नओवर इन स्टेट में टैक्सेबल सप्लाई तो लेना ही है, टैक्सेबल सप्लाई ऑफ गुड्स और सर्विसेज प्लस एग्जाम सप्लाई का होली एग्जाम भी लेना है, वो भी ऐड करना है। प्रॉब्लम सॉल्व करते वक्त ध्यान देना। ओके, 1% of what, 1% of taxable supply plus wholly exempt supply plus nil rate supply, ये तीनों ऐड करके उसका 1% आपको देना है।
हाँ, बाकी सप्लाई टर्नओवर इन स्टेट में आते हैं पर Composition Levy के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। आई रिपीट, मेरा ये स्टेटमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है। बाकी सप्लाई टर्नओवर इन स्टेट में आते हैं पर Composition Levy के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। क्यों Composition Levy के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है? क्यों? क्योंकि बाकी सप्लाई अगर हो गए तो Composition Levy वो सप्लाई पे मिलती ही नहीं है और इमीडिएटली विड्रॉ हो जाती है। मैं आगे सेक्शन 10(2 में पढ़ाऊंगा, इसलिए बाकी सप्लाई कोई काम के ही नहीं है, okay, specially for Composition Levy, क्योंकि वो विड्रॉ हो जाएगा। तो फिर से एक बार रिपीट करता हूं, अब ध्यान से सुनो मैं जो कह रहा हूं कि अगर आपका नॉन टैक्सेबल सप्लाई होगा, एक्सपोर्ट सप्लाई होगा, एक्सपोर्ट सप्लाई भी इंटरस्टेट माना जाता है, ओके, या इंटरस्टेट सप्लाई होगा, तो इस सप्लाई पे आप Composition Levy नहीं लगा सकते और उसी वक्त विड्रॉ हो जाएगा। मतलब इस सप्लाई पे आप 1% से टैक्स नहीं दे सकते और आपकी बाकी सप्लाई की भी Composition Levy विड्रॉ हो जाएगी। तो मतलब आपको मेनली टर्नओवर इन स्टेट में तीन ही सप्लाई अलाउड है। कौन से तीन सप्लाई अलाउड है? Okay, taxable supply of goods और सर्विस, एग्जाम में होली एग्जाम्प्ट और नील रेट। और यहां मैन्युफैक्चरर को या रेस्टोरेंट कैटरिंग को, आई रिपीट, मैन्युफैक्चरर को और रेस्टोरेंट कैटरिंग को यहां पे 1% ऑफ टर्नओवर इन स्टेट, मतलब ये तीन ऐड करके देना पड़ेगा, या रेस्टोरेंट कैटरिंग को one two point five percent plus two point five percent, तो 5% ये तीनों कर देना पड़ेगा। तो यहां अगर मैं इस तरह से पढ़ाऊं तो यहां पे बेटा क्या होगा, यहां पे बेटा कुछ इस तरह से होगा, ध्यान से सुनिएगा, इस तरह से लिया जाएगा कि मैन्युफैक्चरर, एक minute, payment of tax in composition scheme, payment of tax in composition levy, in composition levy, payment of tax in composition levy, manufacturer, manufacturer होगा तो या 1% ऑफ टर्नओवर इन स्टेट और यूटी इक्वल्स टू 1% ऑफ क्या, taxable supply, 1% of taxable supply plus taxable supply plus exempt supply, sorry, wholly exempt supply, wholly exempt supply plus nil rate supply, nil rate supply. आपको ये बात समझ में आ रही है? तो यहाँ पे क्या मैन्युफैक्चरर वन परसेंट किसका देगा? ओके, इसको थोड़ा मैं जूम करूं तो manufacturer one percent taxable supply plus wholly exempt supply plus nil rate supply, वो one percent of turnover in state, ये इस तरह से निकाला जाएगा। बाकी अदर सप्लाई कोई काम की नहीं है। ओके, दूसरा रेस्टोरेंट और कैटरिंग होगा, तो रेस्टोरेंट और कैटरिंग होगा तो ये जो देंगे फाइव परसेंट यानी two point five percent, two point five percent of turnover in state, turnover in state और UT equals to five percent of, yes same five percent of, इस तरह से तीन सप्लाई को ऐड करके उसका पांच परसेंट दिया जाएगा। आई मेरी बात समझ में? तो वन परसेंट, वन परसेंट कैलकुलेट करने के लिए अगर वो बंदे का ओके टैक्सेबल सप्लाई होगा, ओनली एग्जाम सप्लाई होगा या नील रेट सप्लाई होगा तो उसका टोटल वन परसेंट होगा। समझ लो कोई मैन्युफैक्चरर है, स्टेशनरी के अलग अलग आइटम्स बना रहा है, सुनेगा, मैन्युफैक्चरर स्टेशनरी के अलग अलग आइटम्स बना रहा है, ठीक है, मैन्युफैक्चर करके सेल कर रहा है, तो ये सिचुएशन में उसकी कुछ स्टेशनरी एग्जम्प्ट होगी, कुछ स्टेशनरी टैक्सेबल होगी, कुछ स्टेशनरी यहाँ पे नील रेट होगी, तो वो सब ऐड करके उसका वन परसेंट। सर गवर्नमेंट ने ऐसा क्यों किया? भाई वन लॉजिकली देखा जाए तो one percent of taxable supply लेना चाहिए। Okay, one percent of exempt supply क्यों Composition Levy में, one percent of nil rate supply क्यों Composition Levy में? Sir okay logically exempt supply पे वैसे कोई टैक्स ही नहीं लगता है, नील रेट सप्लाई पे वैसे कोई टैक्स लगता ही नहीं है, तो हम ऐसे सप्लाई का टैक्स क्यों दे जो ऑलरेडी एग्जम्प्ट है? मेरी बात समझ में आ रहा है? हम ऐसे सप्लाई का टैक्स क्यों दे जो ऑलरेडी एग्जम्प्ट है, ऑलरेडी नील रेट है? भाई one percent of taxable supply लो ना। तो गवर्नमेंट कहती है, सुनो, गवर्नमेंट कहती है कि यार क्या बात कर रहे हो, अभी तो आप कह रहे हो कि सेपरेट बुक्स ऑफ अकाउंट आपको मेंटेन करना पॉसिबल नहीं है, आपको यहाँ पे रिकॉर्ड कीपिंग नहीं रखना है, आपको सिर्फ टर्नओवर का ही रिकॉर्ड रखना है। अब अगर हमने ऐसा कहा कि one percent of taxable supply, one percent of taxable supply, तो आपको फिर रिकॉर्ड मेंटेन करने पड़ेंगे, टैक्सेबल सप्लाई के अलग रिकॉर्ड, एग्जाम सप्लाई के अलग रिकॉर्ड, नील रेट सप्लाई के अलग रिकॉर्ड, तो फिर अकाउंटेंट तो आपको लगाना ही पड़ेगा। फिर अगर अकाउंटेंट लगा ही रहे हो तो फिर यार कंपोजिशन स्कीम का फायदा क्या रहा? यार पुट टुगेदर सब मिला के खत्म करो ना। हाँ, कोरोना सब मिला के खत्म करो ना एक बार का। क्यों आप ये कि पूरा टोटल जो है कि सेपरेट रिकॉर्ड मेंटेन करते हो one percent of taxable supply, और हम एक ही परसेंट ले रहे हैं ना, हम कौन सा पाँच, बारह या अट्ठाईस या एटीन परसेंट ले रहे हैं आपसे? समझ में आया? तो गवर्नमेंट ने सीधा सीधा मैसेज दिया, अब वो इंडस्ट्री को बेनिफिशियल हो तो कंपोजिशन स्कीम ले, नहीं बेनिफिशियल हो तो ना ले, ऑप्शन आपके पास है, Composition Levy का ऑप्शन आपके लिए है।
आई बात समझ में आपके? तो ऐसे सिचुएशन में बेटा 1% of this okay taxable plus only exempt plus nil rate supply, इसका 1% आपका यहाँ पे कंसीडर किया जाएगा। चलो ये, और सेम फॉर 5%। अगर किसी का मन नहीं मान रहा होगा तो मना लेना बेटा, मेरे पास ऑप्शन नहीं है। ओके, जो लॉ है मैं वो पढ़ा रहा हूँ, वो बोलते हैं 1% of turnover in state. Turnover in state में आपको ये तीनों सप्लाई लेने पड़ेंगे, बाकी के सप्लाई लेने की जरूरत नहीं है क्योंकि Composition Levy उसको अप्लाई नहीं होती है। तो ये तो था बेटा टर्नओवर इन स्टेट। लेकिन दूसरा वर्ड जो डिफाइन नहीं है पर आपको कैसे इंटरप्रेट करना है, स्पेशली ट्रेडर के लिए। ट्रेडर के लिए वो कहते हैं, ट्रेडर के लिए वो कहते हैं turnover of taxable, turnover of taxable supply, turnover of taxable supply of goods and services, services in a state, in a state और यूटी। हाँ, ये उन्होंने जो टर्म यूज की है बेटा, okay, turnover of taxable supply in a state और यूटी, ये टर्म किसके लिए यूज किया? ये उन्होंने ट्रेडर वालों के लिए, सी क्लॉज में जो आते हैं, <coughs> सॉरी, ओके, सी क्लॉज में जो आते हैं उनके लिए यूज किया है। मतलब क्या मैसेज देते हैं वो, अब इसके पीछे मैं थोड़ी आपको हिस्ट्री बताऊंगा और उनका मैसेज क्या है ये बताऊंगा, ठीक है। क्या हुआ कि जब गुजरात के इलेक्शन थे तो सभी ट्रेडर जीएसटी आने के बाद बहुत नाराज थे, स्पेशली रिटेलर्स, ट्रेडर, ट्रेडर कम्युनिटी। उनका ये कहना था कि भाई मेरी ग्रोसरी शॉप है, मेरी हार्डवेयर शॉप है, ओके, बहुत से प्रोडक्ट मेरे एग्जाम्प्ट है, मैं एग्जाम पे टैक्स क्यों दूं, क्यों दूं मेरे एग्जाम पे टैक्स? ट्रेडर कम्युनिटी का बहुत ज्यादा स्ट्रांग ऑब्जेक्शन था कि मैं एग्जाम पे नील रेट पे टैक्स नहीं दूंगा, आपको जो लेना है आप सिर्फ टैक्सेबल जो है उसके लिए लो, मैं उतना रिकॉर्ड मेंटेन कर लूंगा जो टैक्सेबल है उसका Composition Levy में। गवर्नमेंट पहले तो एक साल नहीं मानी, पर गुजरात के इलेक्शन जब आए तो वो पीरियड में गवर्नमेंट को ऐसा लगा कि ऐसी फीलिंग आ गई कि अगर, क्योंकि बिजनेस कम्युनिटी बहुत नाराज थी इससे जीएसटी के वजह से और जीएसटी के ऐसी कुछ स्ट्रिक्ट प्रोविजन की वजह से, तो फिर ओके एज अ रिलैक्सेशन गवर्नमेंट ने एक्ट अमेंड कर दिया। अब वो मोदी जी के हाथ में, जब मूड हुआ तब अमेंड, जब मूड हुआ तब नौ बज के नौ मिनट पे आ जाएंगे। ओके, तो इन शॉर्ट अब वो आते हैं तो मन में ऐसा लगता है कुछ तो गड़बड़ होने वाली है। तो <laughs> यहाँ मैं मोदी जी के अगेंस्ट में नहीं हूँ, जस्ट मजाक कर रहा हूँ, ठीक है। तो ऐसे सिचुएशन में बेटा जहाँ तक देखा जाए तो turnover of taxable supply of goods और सर्विसेज इन अ स्टेट, तो ट्रेडर को, आई रिपीट, ट्रेडर को उन्होंने ओनली टैक्सेबल सप्लाई पे वन परसेंट लगा है। मतलब क्या? मतलब टैक्सेबल सप्लाई तो लिया ही जाएगा, टैक्सेबल सप्लाई लिया जाएगा, पर ये एग्जाम सप्लाई कंसीडर नहीं होगा, नील रेट सप्लाई भी कंसीडर नहीं होगा। ओके, एग्जाम सप्लाई भी कंसीडर नहीं होगा, नील रेट सप्लाई भी कंसीडर नहीं होगा, और बाकी तो कंसीडर होते ही नहीं है, बाकी तो कंसीडर होते ही नहीं है बेटा। मतलब क्या? मतलब यहाँ पे अगर सिंपल वर्ड में कहूँ तो यहाँ ओके, ट्रेडर जो है, trader will pay only on taxable supply. Okay, यानी अगर वो ट्रेडर होगा तो trader one percent of taxable supply का ही देगा, one percent, one percent of taxable supply, taxable supply, supply का ही वो पे करेगा। ओके, वो एग्जाम सप्लाई ऐड नहीं करेगा, वो नील रेट सप्लाई ऐड नहीं करेगा। ओके, तो ट्रेडर यहाँ पे one percent of taxable supply of goods और सर्विस देगा। तो गवर्नमेंट ने ये अमेंडमेंट कर दी और ट्रेडिंग कम्युनिटी को, मतलब यहाँ जो ट्रेडर्स कम्युनिटी है उनको खुश कर दिया कि चलो ठीक है, हम मैन्युफैक्चरर के लिए टर्नओवर इन स्टेट ले रहे हैं, उसमें taxable plus exempt plus nil rate सब ऐड होगा, लेकिन ट्रेडर के लिए हम सिर्फ टैक्सेबल का वन परसेंट लगाएंगे। खुश? ट्रेडर के लिए हम सिर्फ टैक्सेबल का वन परसेंट लगाएंगे। ओके डन, सब खुश? तो ये था बेटा यहाँ पे difference in turnover in state and turnover of taxable supply of goods और services in a state. I hope you understood. अब कोई स्टूडेंट का ये सवाल भी आ सकता है, क्या सर कहीं तो भी आपने एक चार्ट में लिखा के दिया था taxable supply also includes exempt and nil rate, तो अगर यहाँ पे इन्होंने कहा, कहीं तो भी मैंने आगे आपको पहले कहा था कि टैक्सेबल दो टाइप के हमने सप्लाई देखे थे, taxable and non taxable. Taxable supply includes chargeable supply, exempt supply और नील रेट सप्लाई। वो सिर्फ एक जनरल डिस्कशन आपके नॉलेज के लिए था, उसको Composition Levy में मत लगाना, नहीं तो कोई ऐसा भी इंटरप्रेट कर लेगा ट्रेडर को one percent of taxable supply का है सर, तो वो taxable supply also includes exempt supply, तो उनको भी एग्जाम सप्लाई ऐड करना पड़ेगा। नहीं नहीं नहीं, अभी नोट कर लो, ये इंटरप्रिटेशन यहां मत लगाना, नहीं तो फिर मतलब ही नहीं था, उनको भी टर्नओवर इन स्टेट कहना था, उनके लिए भी ओके गवर्नमेंट ने फिर टर्नओवर इन स्टेट कह देना था। गवर्नमेंट ने उनके लिए स्पेशल अमेंडमेंट की, तो गवर्नमेंट का ऑब्जेक्ट समझ लो, गवर्नमेंट का ऑब्जेक्ट यहाँ पे बहुत क्लियर था। गवर्नमेंट जो है यहाँ पे उनको सिर्फ टैक्सेबल सप्लाई जो थे, मतलब एग्जाम छोड़ के, नील छोड़ के जो टैक्सेबल सप्लाई थे उसका ही वन परसेंट लेना चाहती है in case of trader.
I hope you understood. चलो डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं। नेक्स्ट पेज पे मैंने कुछ प्रॉब्लम्स लिए हैं, वो प्रॉब्लम सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। देखो यहाँ पे following example, assume that aggregate turnover of preceding financial year does not exceeds 1.5 CR। नीचे जितने भी एग्जाम्पल्स आप देख रहे हो इसमें ये अज्यूम करके चलो कि आपका टर्नओवर डेढ़ करोड़ के नीचे है, मतलब you are eligible for composition scheme, आपको कंपोजिशन स्कीम मिल जाएगी। ठीक है। If supplier does not want to opt for composition scheme, अब उसको मिल रही है, एग्जाम्पल वन है, उसको कंपोजिशन स्कीम मिल रही है पर वो कंपोजिशन स्कीम नहीं लेना चाहता है। अगर वो नहीं लेना चाहता है तो वो नॉर्मल रेट से टैक्स देगा। Calculate net tax payable, okay, if GST rate is 12%, GST rate 12% दिया है बेटा। तो देखो उसने कुछ गुड्स खरीदे यूज इन नील रेट, ओके, हाँ, ऐसे कुछ इनपुट्स जो नील रेट में यूज हुए और ऐसे कुछ इनपुट जो टैक्सेबल सप्लाई में यूज किए, ठीक है, तो ये उसके परचेसेस है। और उसके आउटवर्ड सप्लाई में, आउटवर्ड सप्लाई में नील रेट सप्लाई है, एग्जाम सप्लाई और टैक्सेबल सप्लाई है। अब मैं आपको एक बात बता दूं, ध्यान से सुनो मेरी बात। अगर वो नॉर्मल स्कीम में है तो नील रेट पे तो टैक्स नहीं देगा, नील रेट पे no tax payable, no tax payable, यहाँ पे नील रेट पे तो नहीं देगा बेटा। उसके बाद में एग्जाम्प्टेड पे, एग्जाम्प्टेड पे नो टैक्स पेएबल, इस पे भी टैक्स नहीं देगा एग्जाम्प्टेड पे, क्योंकि वो नॉर्मल स्कीम में है बेटा, कोई कंपोजिशन स्कीम में तो नहीं है। हाँ, अगर वो अदर टैक्सेबल सप्लाई 15 लाख, तो ये जो अदर टैक्सेबल सप्लाई है इसके ऊपर जीएसटी देगा। तो नाउ इसके ऊपर 12% का जीएसटी आएगा। तो यहाँ पे tax on taxable supply, tax on taxable supply, तो यहाँ पे 12% ऑफ 15 लैक्स, 12% ऑफ 15 लैक्स कितना आता है बेटा? 12% ऑफ 15 लैक्स, ओके निकालो यहाँ पे, हाँ 18,000, ये आपका 18,000 आएगा। उसके बाद में लेस, हाँ लेस आईटीसी भी मिलेगा आपको, आईटीसी इनपुट टैक्स क्रेडिट, क्योंकि आप नॉर्मल स्कीम में हो, नॉर्मल स्कीम में हो तो आप टैक्सेबल जो सप्लाई उसका 12% से टैक्स दे रहे हो, आपको आईटीसी मिलेगा। अब आईटीसी में आपका दो परचेसेस है, एक वो परचेस है जो एक्सक्लूसिवली नील रेट में यूज हुआ। हाँ, तो आगे जब मैं आईटीसी पढ़ाऊंगा, अगर आपकी कोई परचेसेस और वो एक्सक्लूसिवली एग्जाम में यूज होती है तो उसका आईटीसी नहीं मिलता है। वैसे आपने वैट में पढ़ा होगा ओके इंटर लेवल पे, लेकिन अभी मैं बता देता हूँ, अगर कोई परचेसेस है और वो एक्सक्लूसिवली नील रेट के लिए यूज हो रही है तो उसका आईटीसी नहीं मिलता है। हाँ, जो टैक्सेबल सप्लाई के लिए यूज हो रही है उसका आईटीसी मिल जाएगा। तो आईटीसी ओके, तो इनपुट्स And input services, input services use in taxable supply, use in taxable supply. Okay, तो वो कितना, तो 10 लाख, रेट मैं 12% ही अज्यूम करके चलता हूँ इनपुट का भी, इंटू 12%, यानी ये तो आपका 15 लाख, सॉरी वही 1,80,000 है और ये 1,20,000 आएगा। 1,20,000 आपको आईटीसी मिल जाएगा, 1,20,000 आपको आईटीसी मिल जाएगा। यानी net tax payable, net tax payable आपका रहेगा कितना बेटा, 60,000। ये 60,000 आपको टैक्स देना पड़ेगा अगर आप नॉर्मल स्कीम में हो। Second, if supplier offer composition, अगर आप कंपो, वही प्रॉब्लम, लेकिन आप कंपोजिशन के लिए ऑप्ट करना चाहते हो, सुनो ध्यान से, आप कंपोजिशन के लिए ऑप्ट करना चाहते हो, आपके आउटवर्ड सप्लाई में नील रेट है, एग्जम्प्ट है और अदर टैक्सेबल सप्लाई है, ठीक है। और तो यहाँ पे इनवर्ड में आपका दो परचेसेस है, पर अब, अब इनवर्ड कोई काम का नहीं है क्योंकि आप कंपोजिशन स्कीम ले रहे हो और कंपोजिट रेट आपको 1% है, तो आप कंपोजिशन स्कीम में जा रहे हो, तो आप कंपोजिशन स्कीम में जा रहे हो तो ऐसे केस में आप आईटीसी तो नहीं लोगे, आपका जो आउटवर्ड सप्लाई है उसका 1% दोगे। अब इसमें सप्लायर मैन्युफैक्चरर होगा तो कैसे होगा और सप्लायर अगर ट्रेडर होगा तो कैसे होगा, तो यहाँ पे मैं कुछ कॉलम इस तरह से करता हूँ, पर्टिकुलर्स, ओके, उसके बाद में मैन्युफैक्चरर, मैन्युफैक्चरर, ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बेटा, मैन्युफैक्चरर और ट्रेडर, मैन्युफैक्चरर और ट्रेडर, ठीक है। अब ये यहाँ देखिए, आप भी अपने नोटबुक में सॉल्व करने की कोशिश कीजिएगा। पर्टिकुलर्स, पर्टिकुलर्स में अब यहाँ पे value of nil rate supply, nil rate supply manufacture के इसमें कंसीडर होगा, मैन्युफैक्चर के इसमें कंसीडर होगा, पर ट्रेडर के इसमें कंसीडर नहीं होगा। उसके बाद में value of exempt supply, Value of exempt supply manufacture के इसमें कंसीडर होगा, वो ऐड होगा, पर ट्रेडर के इसमें नहीं होगा। और third, value of taxable supply, taxable supply very very important, तो ये यहां भी ऐड होगा और यहां पे भी ऐड होगा, क्योंकि ट्रेडर सिर्फ टैक्सेबल सप्लाई का ही देगा, ट्रेडर सिर्फ टैक्सेबल सप्लाई का देगा। तो इनका turnover for composition levy, turnover for composition levy levy, तो ये जो टर्नओवर है इसका कितना आया मैन्युफैक्चरर का, मैन्युफैक्चरर का आया 50 लैक्स और ट्रेडर का 15 लैक्स, ट्रेडर का आता है बेटा 15 लैक्स यहाँ पे। तो CGST ये था टर्नओवर इन स्टेट, मैन्युफैक्चर के लिए टर्नओवर इन स्टेट, और ट्रेडर के लिए turnover of taxable supply, taxable supply in state, turnover of taxable supply in state. और CGST निकाल लो, SGST निकाल लो, CGST 0.5% और SGST 0.5%। तो ये केस में आपका GST कितना निकलता है, तो 50 लैक्स का, अब कंपोजिशन स्कीम में टैक्स जो आएगा तो 50 लैक्स का इंटू 0.5%, तो यहाँ 2500 और ये 2000, सॉरी 25,000 आना चाहिए इंटू 0.5%, हाँ 25,000 और यहाँ पे भी 25,000, ठीक है। और यहाँ कितना आता है बेटा 15 लैक्स इंटू 0.5%, तो 7,500 और 7,500, 7,500, 7,500। तो इस तरह से आपका टैक्स पे होगा अंडर कंपोजिशन स्कीम। तो ये कंपोजिशन स्कीम में टैक्स में ये बात आपको बहुत ख्याल में रखना है कि मैन्युफैक्चरर और ट्रेडर, मैन्युफैक्चरर में okay exempt supply, nil rate supply, taxable supply, ये तीनों ऐड करना है। ट्रेडर के केस में only taxable supply of goods और सर्विसेज आपको ऐड करना है। और नेक्स्ट बेटा टैक्स पे करते वक्त, यानी मैं आपको इतना कह रहा हूँ, कंफ्यूज मत होना, जब आप करंट ईयर में कंपोजिशन स्कीम मिलेगी या नहीं मिलेगी उसके लिए एग्रीगेट टर्नओवर, उसके लिए एग्रीगेट टर्नओवर, फिर करंट ईयर में कंपोजिशन स्कीम कब लैप्स होगी उसके लिए एग्रीगेट टर्नओवर, मतलब उसमें एग्जाम भी लेना है, नील रेट भी लेना है। तो जब आप एलिजिबिलिटी चेक कर रहे हो तो सब ऐड करो, जब आप किस दिन लैप्स होगा सेक्शन 10(3 के हिसाब से तो सब ऐड करो एग्रीगेट। लेकिन ट्रेडर के लिए जब आप टैक्स पे करने जाओगे, कम ऑन, ट्रेडर के लिए जब आप टैक्स पे करने जाओगे तो आपको सिर्फ टैक्सेबल सप्लाई का देना है, आपको सिर्फ टैक्सेबल सप्लाई का 1% पे करना है। आई होप यू अंडरस्टूड। एक क्वेश्चन था बेटा, क्वेश्चन ये है whether GST is payable at normal rate under RCM if taxable person is opting for composition scheme. मतलब ये टैक्सेबल पर्सन अपने आउटवर्ड सप्लाई के लिए कंपोजिशन स्कीम ले रहा है, आउटवर्ड सप्लाई के लिए कंपोजिशन स्कीम ले रहा है, पर उसने कोई ऐसी सर्विस ले ली, ओके, ऐसी सर्विस ले ली जो रिवर्स चार्ज में है, तो अगर उसने कोई ऐसी सर्विस ले ली जो रिवर्स चार्ज में है तो उसको पूरा टैक्स देना पड़ेगा। मैंने आपको ओके 10(1 में पढ़ा है, 9394 को सेक्शन 10 ओवर रूल नहीं करेगा। ओके, यानी इवन दो ये बंदे ने अपने आउटवर्ड सप्लाई के लिए कंपोजिशन स्कीम ली होगी, लेकिन अगर उसने कोई रिवर्स चार्ज वाला गुड्स या रिवर्स चार्ज वाली सर्विसेज 9394 में लिया होगा तो उसे पूरा का पूरा टैक्स देना पड़ेगा, पूरा का पूरा टैक्स देना पड़ेगा। तो जैसे उसके इनवर्ड सप्लाई में legal service from individual advocate, तो legal service from individual advocate 18 lakhs है और intrastate outward supply other taxable supply 25 lakhs. Calculate net tax payable. अगर आपका इनपुट टैक्स रेट 18% है और कंपोजिट रेट 1% है, तो बेटा देखो यहाँ पे, यहाँ पे आपको कंपोजिट रेट पे आउटवर्ड टैक्स पे करना पड़ेगा और आपको रिवर्स चार्ज में इनवर्ट पे भी टैक्स देना पड़ेगा। तो देखो यहाँ पे tax payable under composition levy on outward supply, outward supply समझ लो यहाँ पे CGST और SGST at the rate 0.5%, at the rate 0.5%, तो उसका आउटवर्ड सप्लाई 25 लैक्स, तो 25 लैक्स इंटू 0.5% 12,500 और 12,500, ये उसका Composition Levy में आया। ठीक है। Second tax payable, tax payable under RCM, RCM on legal services, legal services तो एट द रेट 18%, तो एट द रेट 18% वो आएगा एटीन लैक्स का नाइन परसेंट यानी one lakh sixty two thousand five hundred, sorry one lakh sixty two thousand और वन लाख सिक्सटी टू थाउजेंड। मतलब ये तो ऐसा हुआ कि अपने आउटवर्ड सप्लाई पे आप बारह हज़ार पाँच सौ ही दे रहे हो और इनवर्ड सप्लाई पे आप अठारह परसेंट दे रहे हो, यानी अपनी शादी आप रजिस्टर मैरिज कर रहे हो, अपनी शादी आप रजिस्टर मैरिज कर रहे हो, कंपोजिट करके कर रहे हो, और अपने साले की शादी रिवर्स चार्ज, अब साला मतलब रिवर्स चार्ज ही है बेटा, ओके, तो अपने साले की शादी आप धूमधाम से कर रहे हो एटीन परसेंट। हाँ, ये फंडा ऐसा ही है कि आप कंपोजिट सप्लाई ले रहे हो, पर आरसीएम में सुनना, आरसीएम में जो है, जो यहाँ सर्विस या गुड्स खरीदोगे उसका पूरा टैक्स देना पड़ेगा। यानी अपनी शादी रजिस्टर मैरिज, लेकिन अपने साले की शादी धूमधाम से, रिवर्स चार्ज ये साला, ओके, तो ऐसे सिचुएशन में पूरा टैक्स देना पड़ेगा। और अब एक इंपॉर्टेंट बात बताता हूं, साले की शादी आपने धूमधाम से की तो भी आपकी वाइफ आपको क्रेडिट देने वाली नहीं है, ओके, वो यही कहने वाली आपने क्या किया, वो तो सब करते हैं। इन शॉर्ट ओके, ये आरसीएम में जो आप टैक्स दोगे वन लाख सिक्सटी टू थाउजेंड टैक्स दोगे भी और आपको क्रेडिट भी नहीं मिलेगा, टैक्स भी दोगे और क्रेडिट भी नहीं मिलेगा। हाँ, पूरा burden, no credit, no credit, क्योंकि आपने कंपोजिशन स्कीम ली हुई है। तो आप ये टैक्स भी दोगे और नो आईटीसी, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसका आईटीसी आपको नहीं मिलेगा बेटा। सर मन नहीं मान रहा है, उससे मुझे कोई लेना देना नहीं है। No ITC, input tax credit, ITC भी नहीं मिलेगा, टोटल टैक्स देना पड़ेगा। तो ये टोटल कर लो जितना भी आता है। ओके, यहाँ पे मतलब वन सेवेंटी फोर फाइव हंड्रेड और वन सेवेंटी फोर फाइव हंड्रेड। तो आपको बेटा ये तो दोनों चीजें हैं। ओके, रिवर्स चार्ज में टैक्स भी देना पड़ेगा कंपोजिशन डीलर को और उसका आईटीसी भी नहीं मिलेगा। आई रिपीट, आईटीसी भी नहीं मिलेगा, विदाउट आईटीसी पे करना है, ठीक है। तो यस, साले की शादी धूमधाम से भी करो और क्रेडिट भी मिलने वाला नहीं है आपको। चलिए, तो ये था कंसेप्ट रिगार्डिंग टू ओके। हमने टेन वन में आ, बहुत सी बातें पढ़ी, एग्रीगेट टर्नओवर प्रीसीडिंग ईयर का, करंट ईयर में कब लैप्स होगा एग्रीगेट टर्नओवर, आपको ब्रांच वाइज लगाना है, ये भी हमने बात पढ़ी। उसके बाद में नेक्स्ट पे करते वक्त आपको स्टेट वाइज जाना है, टर्नओवर इन स्टेट, लेकिन मैन्युफैक्चरर और रेस्टोरेंट कैटरिंग को टर्नओवर इन स्टेट जो है उसमें exempt supply plus nil rate supply भी ऐड होगा, पर ट्रेडर के लिए सिर्फ टैक्सेबल सप्लाई ऐड होगा। और रिवर्स चार्ज होगा तो रिवर्स चार्ज में आपको पूरा टैक्स देना पड़ेगा विदाउट आईटीसी, पूरा टैक्स देना पड़ेगा विदाउट आईटीसी। तो चलिए ओके, ये था कंसेप्ट रिगार्डिंग टू यहाँ पे टेन वन। अब थोड़ा नेक्स्ट डिस्कशन हम चालू करते हैं टेन टू पे। हाँ, नेक्स्ट डिस्कशन हम चालू करते हैं टेन टू पे।
हाँ, तो बेटा अब 10-2 की ये कंडीशंस जो है, कंडीशंस फॉर कंपोजिशन स्कीम, मतलब 10-1 में, आई रिपीट 10-1 में जो कंपोजिशन स्कीम अवेल कर रहा है उसे क्या शर्तें पूरी करनी पड़ेगी, तो ये कंडीशंस आपको दी गई है। ये कंडीशंस आपको जो है आपकी एलिजिबिलिटी फिक्स करने के लिए भी चेक करनी पड़ेगी और करंट ईयर में भी चेक करनी पड़ेगी। थोड़ा मैं इसको बाद में पढ़ाऊंगा, पर इसको समझ लो। मतलब ये कंडीशन दोनों ईयर में एप्लीकेबल है, प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर और current financial year. I repeat, ये कंडीशंस दोनों ईयर में एप्लीकेबल है, प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर और करंट फाइनेंशियल ईयर। ठीक है, अब प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर में एप्लीकेबल है मतलब क्या? मतलब ये है कि अगर आपने इस तरह के कुछ सप्लाई किए जो नीचे दिए गए और प्रीसीडिंग ईयर में किए होगे, आपने ये सप्लाई, जस्ट मिनट, आपने ये सप्लाई प्रीसीडिंग ईयर में किए होगे तो आपको करंट ईयर में कंपोजिशन स्कीम नहीं मिलेगी, even though your aggregate turnover in preceding financial year is less than 1.5 CR। पर आपने ये सप्लाई कर दिए ना तो आपको कंपोजिशन स्कीम नहीं मिलेगी। ठीक है, और अज्यूम करो कि आपने प्रीसीडिंग ईयर में ये सप्लाई नहीं किए, इसलिए आपने करंट ईयर में, आपने करंट ईयर में कंपोजिशन स्कीम ले ली। क्यों? क्योंकि प्रीसीडिंग ईयर में आपने ये सप्लाई नहीं की है। ठीक है, तो कंपोजिशन स्कीम करंट ईयर में ले ली, पर करंट ईयर में जिस दिन भी नीचे दिया गया सप्लाई आप जिस दिन भी करोगे उस दिन आपकी Composition Levy विड्रॉ कर ली जाएगी। अगर आप इसको ध्यान से पढ़ते हो, देखो मैंने लिखा हुआ है और मैं समझाते समझाते आपको और इसको क्लैरिफाई करूंगा। देखो वो क्या कहते हैं, it mean that if any of the following supply is made in preceding financial year then taxable person is not eligible for composition levy in current financial year. मतलब अगर आपने नीचे दिए गए कोई भी सप्लाई प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर में किया होगा तो करंट ईयर में आपको Composition Levy नहीं मिलेगी। और next, if no supply is made in preceding financial year but such supply is made in current financial year before crossing the aggregate turnover of 150 lakhs और 75 lakhs, आपने पिछले साल ऐसा कोई सप्लाई नहीं किया, hence you opted for composition scheme, hence opted, opted for composition levy, opted for composition levy. तो आपने प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर में ऐसा कोई सप्लाई नहीं किया, इसलिए आपने Composition Levy ले ली। लेकिन करंट फाइनेंशियल ईयर में जो आपकी 1.5 करोड़ की लिमिट है, वो 1.5 करोड़ की लिमिट के पहले अगर आपने इस टाइप का सप्लाई कर दिया होगा, ध्यान से सुनना, अगर आपने इस टाइप का सप्लाई कर दिया होगा तो उसी दिन प्रॉस्पेक्टिवली, आई रिपीट, उसी दिन प्रॉस्पेक्टिवली आपकी स्कीम विड्रॉ कर ली जाएगी। चलो इसको थोड़ा और अच्छे से समझाता हूं।
So as otherwise provided in subsection 1, he is not engaged in supply of service, whether it is taxable or exempt. Taxable or exempt. मतलब क्या? अब मैं आपके छोटी सी बात जो हमने अभी तक एक्सप्लेन नहीं की, बस बहुत लिटिल बिट ओपन करना चाहूंगा। डिटेल डिस्कशन आगे दो पेजेस है, कंप्लीट टू पेजेस है, डरो मत। So as provided in subsection 1 मतलब क्या? अगर आप सबसेक्शन 1 देखते हो, ऊपर हमने सबसेक्शन 1 पढ़ा, तो ये सबसेक्शन 1, सबसेक्शन 1 में यहां तीन लोग हैं, manufacturer, restaurant catering and trader. ये Composition Levy ऑप्ट कर सकते हैं। लेकिन प्रोविजो 2 जो मैंने आपको नहीं पढ़ाई, प्रोविजो 2 में वो क्या कह रहे हैं कि कुछ लिमिट तक आप सर्विस दे सकते हैं, इतना सेव किया है। कितनी लिमिट? तो 5 लाख या 10%। अभी तक मैंने पढ़ाया नहीं है, आगे आपको पढ़ा होगा, डिटेल में डिस्कशन करेंगे। 5 लाख या 10% या तो अब मैं टेन टू पे आऊंगा। टेन टू ए की पहली कंडीशन, टेन टू ए की पहली कंडीशन ये है बेटा कि आप किसी भी टाइप की सर्विसेज प्रोवाइड नहीं कर सकते। अगर आपको टेन वन की Composition Levy लेनी है, सुनो, टेन वन की Composition Levy लेनी है तो आप किसी भी टाइप की सर्विसेज प्रोवाइड नहीं कर सकते एक्सेप्ट आपको सबसेक्शन 1 में सेव किया होगा। सबसेक्शन 1 में आपको दो जगह सेव किया है, बताओ कौन से दो जगह सेव किया है? एक restaurant and catering, come on, एक रेस्टोरेंट और कैटरिंग, और दूसरा ओके प्रोविजो 2। इतना ही सर्विस आप दे सकते हो, इसके अलावा आपने कोई भी दूसरी सर्विस नहीं देनी चाहिए। तो अब ब्रॉड सेंस में अगर आपको ये कहूं, सुनो मेरी बात, ब्रॉड सेंस में आपको ये कहूं तो कंपोजिशन स्कीम जब 2017 में आई थी तो गवर्नमेंट का बहुत क्लियर व्यू था कि सप्लाई ऑफ सर्विस को कंपोजिशन स्कीम नहीं देनी है। मतलब आप प्योरली सप्लायर ऑफ सर्विस हो तो कंपोजिशन स्कीम नहीं देनी है। पहले ओल्ड व्यू था, अब टू ए तो आ गया, टेन टू ए आ गया, लेकिन ओल्ड व्यू था। और गवर्नमेंट इतनी स्ट्रिक्ट थी कि अगर कोई मैन्युफैक्चरर, ट्रेडर अगर अपने गुड्स के साथ सर्विस देता है, आई रिपीट, अपने गुड्स के साथ सर्विस देता है कोई मैन्युफैक्चरर ट्रेडर, तो उसकी भी कंपोजिशन स्कीम नहीं मिलेगी, मतलब उसको भी कंपोजिशन स्कीम नहीं लेंगे या विड्रॉ कर लेंगे। तो मैं ये save otherwise under subsection 1, इसको थोड़ा बाद में आऊंगा। पहले तो he is not engage in supply of service, मतलब इसका इंप्लीकेशन क्या था? इसका इंप्लीकेशन था कि मैं ट्रेडर हूं और मेरे इलेक्ट्रॉनिक शॉप है और इलेक्ट्रॉनिक शॉप के साथ मैंने सर्विस दे दी तो खत्म, मेरी Composition Levy विड्रॉ हो गई। अरे सर मेरा 1.5 करोड़ बाकी है तो भी Composition Levy विड्रॉ हो गई।
उसी वक्त विड्रॉ हो जाएगी। या फिर ये कंडीशन दोनों साल में अप्लीकेबल है, या फिर प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर में मैंने एक रुपए की भी सर्विस दे दी होगी, फिर वो टैक्सेबल हो एग्जाम्प्ट हो, अगर मैंने एक रुपए का भी सर्विस दे दिया होगा तो गया मेरा Composition Levy किया। अब बात को समझ रहे हो? तो इतना स्ट्रिक्ट क्लॉज था, लेकिन बाद में उसको सेव किया गया, कुछ यहाँ पे प्रोविजो टू लाई गई, कुछ लिमिट अलाउ की गई, पर उसके ऊपर मैं स्पेशल डिस्कशन बाद में लूंगा, आगे के पेजेस पे लूंगा, आप मेरी बात समझ रहे हो। लेकिन हाँ, जितना सेव किया है उतने तक ही आप सर्विस दे सकते हो। रेस्टोरेंट और कैटरिंग ये सप्लाई ऑफ सर्विस है, उसको डेढ़ करोड़ का लिमिट दिया है, प्लस प्रोविजो टू में कुछ लिमिट तक सेव किया गया है। आई रिपीट, प्रोविजो टू में कुछ लिमिट तक सेव किया गया है, उतना सर्विस आप दे सकते हो। इसके अलावा आप एक रुपए का भी सर्विस नहीं दे सकते, ठीक है। तो ना प्रीवियस ईयर में, प्रीवियस ईयर में दिया होगा तो करंट ईयर में Composition Levy नहीं मिलेगी, और प्रीवियस ईयर में नहीं दिया इसलिए आपने Composition Levy ऑप्ट कर ली, तो करंट ईयर में जिस दिन भी आपने वो सप्लाई ऑफ सर्विस किया तो उसी दिन आपकी Composition Levy विड्रॉ हो जाएगी। इसलिए बेटा टेन वन का जो क्लॉज ए था मैन्युफैक्चरर, क्लॉज बी था रेस्टोरेंट और कैटरिंग, और क्लॉज सी था अदर सप्लायर, वो अदर सप्लायर में ट्रेडर ही लिए जाते हैं। उसका मीनिंग आता है कि वो ट्रेडर लिए जाते हैं। क्यों? क्योंकि अगर वो सर्विस दे रहे होगे, सर्विस प्रोवाइडर तो उसमें नहीं आ सकते, क्योंकि अगर वो सर्विस दे रहे होगे तो टेन वन की कंपोजिशन स्कीम नहीं ली जाएगी। इसलिए हम उसको इस तरह से इंटरप्रेट करते हैं कि अदर सप्लायर मतलब ट्रेडर, वो ट्रेडर के लिए दिया गया स्कीम है, क्योंकि सर्विस तो वो दे नहीं सकता जब तक उसको थोड़ा बहुत सेव नहीं किया होगा। हाँ, अब मैं इसका डिस्कशन यही रोकता हूं, इससे ज्यादा नहीं, बस अभी इतना ही दिमाग रखना, दिमाग में रखना कि वो सर्विस नहीं दे सकता है। ओके, यही रोकता हूँ। एक बार पूरा टेन टू खत्म कर लूँ, फिर इसका स्पेशल डिस्कशन है बेटा कि वो कितने लिमिट तक सर्विस दे सकता है, प्रोविजो टू क्या कहती है क्या नहीं कहती है, इसके ऊपर हम बाद में स्पेशल डिस्कशन करेंगे, ठीक है। यहाँ पे ये एग्जाम्पल भी मैं बाद में पढ़ूंगा, डिस्कशन को यहीं रोकते हैं। चलो ठीक है। बी, बी का रिस्ट्रिक्शन समझ लो। He is not engaged in making supply of goods which are not leviable to tax under this act, मतलब non taxable supply, मतलब यहां बेटा नॉन टैक्सेबल सप्लाई, ठीक है। तो he is not engaged in making any supply of goods which are not leviable to tax under this act, ठीक है।
मतलब अगर वो नॉन टैक्सेबल सप्लाई करता है तो Composition Levy उसको नहीं मिलेगी। अगर प्रीवियस ईयर में उसने यहाँ पेट्रोल डीजल वगैरह सप्लाई किया होगा तो Composition Levy नहीं मिलेगी। अब इसका स्कोप बढ़ाता हूं। प्रीवियस ईयर का जब एग्रीगेट टर्नओवर निकाला जाएगा, एग्रीगेट टर्नओवर मतलब all over India PAN basis, पूरे इंडिया में अंडर सेम पैन उसने कहीं पे भी पेट्रोल डीजल सप्लाई किया होगा तो कंपोजिशन स्कीम नहीं मिलेगी। मतलब उसके एग्रीगेट टर्नओवर में इस तरह का सप्लाई नहीं होना चाहिए। और चलो प्रीवियस ईयर में उसने नॉन टैक्सेबल सप्लाई नहीं किया, करंट ईयर में किया होगा तो करंट ईयर में अगर जिस दिन भी वो नॉन टैक्सेबल सप्लाई करेगा उस दिन कंपोजिशन स्कीम विड्रॉ हो जाएगी और प्रोस्पेक्टिवली नॉर्मल टैक्स देना पड़ेगा। अरे सर पर डेढ़ करोड़ क्रॉस नहीं हुआ, नहीं, बात खत्म। ओके, अगर तूने नॉन टैक्सेबल सप्लाई डेढ़ करोड़ के पहले कर दिया होगा तो कंपोजिशन स्कीम नहीं मिलेगी। ठीक है, तो ये दोनों ईयर में कंडीशन लगाना, प्रीवियस ईयर और करंट ईयर। ओके, कोई रेस्टोरेंट और कैटरिंग है, अगर वो अल्कोहल सप्लाई कर रहा है, non taxable supply, composition levy नहीं मिलेगी। करंट ईयर में जिस दिन उसने अल्कोहल सप्लाई कर दिया उस दिन से Composition Levy विड्रॉ हो जाएगी। ओके, तो वो नॉन टैक्सेबल सप्लाई नहीं कर सकता। तो देखो पहले वो सप्लाई ऑफ सर्विस नहीं कर सकता except otherwise saved under subsection one, कुछ सर्विस दे सकता है जिसका डिस्कशन हम बाद में करेंगे। दूसरा, वो नॉन टैक्सेबल सप्लाई नहीं कर सकता है अगर उसे कंपोजिशन ले, ओके, स्कीम लेना है तो। तीसरा एग्जाम्पल आप रीड कर सकते हो बेटा। तीसरा, he is not engage in making interstate outward supplies of the goods. हाँ, आपको याद होगा तो मैंने लास्ट टर्नओवर इन स्टेट में आपको कहा था कि वो नॉन टैक्सेबल सप्लाई करता है तो Composition Levy मिलती नहीं है, इसलिए वो टर्नओवर इन स्टेट में नॉन टैक्सेबल सप्लाई होगा तो रिलेवेंट ही नहीं है while calculating the payment of tax. क्यों? क्योंकि उसको Composition Levy मिलती नहीं है। नेक्स्ट, वो इंटरस्टेट आउटवर्ड सप्लाई भी नहीं कर सकता, और interstate also includes export, interstate export को भी माना जाता है, आल्सो इंक्लूड्स एक्सपोर्ट। ठीक है, तो यहां पे जहां तक देखा जाए इंटरस्टेट आउटवर्ड सप्लाई नहीं कर सकता, इसका मतलब क्या, वो इंटरस्टेट इनवर्ड सप्लाई कर सकता है। समझ लो मैं कंपोजिशन डीलर हूं, और अगर मैं कंपोजिशन डीलर हूं तो मैं बाहर से परचेस कर सकता हूं। बात को सुनो, मैं बाहर से परचेस कर सकता हूं, मैं बाहर बेच नहीं सकता हूं। ये कंडीशन मैसेज देती है कि ये रिटेलर्स के लिए जो लोकल स्टेट में बिजनेस करते हैं, जो ओके यहाँ पे नेशनल या इंटरनेशनल लेवल पे बिजनेस करते हैं, उनके लिए Composition Levy नहीं है। ये प्योरली रिटेलर को ध्यान में रखते हुए है। तो वो इंटरस्टेट आउटवर्ड सप्लाई नहीं कर सकता, हाँ इंटरस्टेट इनवर्ड सप्लाई कर सकता है, नीचे मैंने दिया है कमेंट में, इनवर्ड सप्लाई कर सकता है, खरीद सकता है, बेच नहीं सकता। Interstate outward supply of goods, ठीक है, पर ये रिस्ट्रिक्शन सिर्फ आउटवर्ड सप्लाई ऑफ गुड्स पे है। अगर वो सर्विस दे रहा है और सर्विस जो है यहाँ पे, हाँ, interstate outward supply of goods के लिए है, अगर वो सर्विस दे रहा है यानी रेस्टोरेंट कैटरिंग है, रेस्टोरेंट कैटरिंग वो अदर प्लेस पे सर्विस दे रहा होगा, तो वर्ड से तो ये पता चलता है कि सर्विस को ये रिस्ट्रिक्शन अप्लीकेबल नहीं है, या जितनी भी परमिसिबल लिमिट में सर्विस दे रहा है, मैं आगे पढ़ाऊंगा 10% या 5 लैक्स, अगर वो गुड्स के साथ सर्विस दे रहा होगा within permissible limit as so under subsection 1, तो सर्विस बाहर चल सकती है, रिस्ट्रिक्शन सिर्फ गुड्स पे है। सर अच्छे से नहीं समझ में आ रहा है, थोड़ा रुक जाना, क्योंकि वो सर्विस का क्लॉज जो 10% या 5 लैक्स वो हमारा पेंडिंग है, उसमें और अच्छे से समझा होगा। तो वर्ड से ये समझ में आ रहा है कि ये रिस्ट्रिक्शन सिर्फ गुड्स पे है, सर्विस पे नहीं है। वो इंटरस्टेट सर्विस दे सकता है अगर विद इन परमिसिबल लिमिट होगी या रेस्टोरेंट कैटरिंग होगा तो, तो रिस्ट्रिक्शन ओनली गुड्स पे। ये मेरा ओपिनियन है, मैंने ऑथर्स ओपिनियन यहाँ पे दिया है, ठीक है। तो वो इंटरस्टेट आउटवर्ड सप्लाई नहीं कर सकता। उसके बाद में D clause, he is not engage in making any supply of goods through an ECO who is required to collect tax under 52, यानी टीसीएस, 52 मतलब टीसीएस, टीसीएस। हाँ, ये नेक्स्ट कंडीशन देखो, सी कंडीशन हमने देखा, डी कंडीशन यहाँ पे देखो। डी कंडीशन ये है बेटा कि अगर आप अपना सप्लाई ऐसे ईसीओ के थ्रू कर रहे हो, इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर, मतलब अमेजोन हुआ या फिर स्विगी हुआ या फिर कोई भी ऐसा ईसीओ, तो आप अपना सप्लाई ईसीओ के थ्रू कर रहे होगे, सप्लाई ऑफ गुड्स ईसीओ के थ्रू कर रहे होगे, तो आपको कंपोजिशन स्कीम नहीं मिलेगी। और ऐसे ईसीओ के थ्रू कर रहे हो जो टीसीएस काटेगा, टीसीएस कंसेप्ट हम आगे पढ़ेंगे, ऐसे ईसीओ के थ्रू कर रहे हो जो टीसीएस काटेगा, तो फिर आपको कंपोजिशन स्कीम नहीं मिलेगी। अब मेरी बात ध्यान से सुनना, उन्होंने हर ईसीओ, ईसीओ को मना नहीं किया है, ओके, यहां वही ईसीओ को मना किया है जो टीसीएस काटेंगे। आगे जब मैं सेक्शन 52 पढ़ाऊंगा तो हर ईसीओ को टीसीएस काटना जरूरी नहीं है, उनकी कुछ कंडीशंस है और वो कंडीशन में जो फिट होता है उनको ही टीसीएस काटना जरूरी है। तो समझ लो मैं एक ट्रेडर हूं, ओके, और मैं अपने सेल के लिए अमेजोन यूज कर रहा हूं और अमेजोन मेरा टीसीएस काट रहा है, अमेजोन मेरा टीसीएस काट रहा है, तो फिर मैं कंपोजिशन स्कीम नहीं ले सकता हूँ। इनडायरेक्टली गवर्नमेंट का ये कहना है कि अगर आपको कंपोजिशन स्कीम चाहिए तो ऐसे ही ईसीओ का यूज मत करो जो आपका टीसीएस काटेगा, क्योंकि बेटा अगर आप कंपोजिशन स्कीम लोगे तो वो टीसीएस कैसे कट पाए, कट कर, कर, कर पाएगा।
उसको टीसीएस काटने के लिए आप नॉर्मल टैक्स पेयर होना जरूरी है। ये समझ में आया? तो देखो कितनी कंडीशंस हमने देखी कि आप सर्विस में एंगेज नहीं होने चाहिए एक्सेप्ट से अदरवाइज। दूसरी कंडीशन यहाँ पे क्या देखा हमने, तो यहाँ पे दूसरी कंडीशन में देखा कि आप नॉन टैक्सेबल सप्लाई में एंगेज नहीं चाहिए। तीसरी कंडीशन हमने क्या देखा कि आपने इंटरस्टेट आउटवर्ड सप्लाई नहीं करना चाहिए। चौथी कंडीशन हम क्या देख रहे हैं कि आपने ऐसे एसीओ के थ्रू सप्लाई नहीं करना चाहिए जो टीसीएस काटेगा। अगर आपने पिछले साल ऐसा सप्लाई किया होगा तो वो सिचुएशन में आपको करंट ईयर में कंपोजिशन स्कीम नहीं मिलेगी। और करंट ईयर में ओके जब भी आप ये सप्लाई करोगे, कम ऑन, करंट ईयर में जैसे ही आप ये सप्लाई करोगे उसी दिन कंपोजिशन स्कीम विड्रॉ हो जाएगी। लेकिन अगेन मेरा इंटरप्रिटेशन है, ये सिर्फ सप्लाई ऑफ गुड्स को अप्लीकेबल है। मतलब अगर रेस्टोरेंट कैटरिंग होगा तो मेरा ये ओपिनियन है कि Composition Levy मिल सकती है, क्योंकि वर्ड्स अगर पढ़ते हो तो वर्ड्स सिर्फ सप्लाई ऑफ गुड्स को अप्लीकेबल है यहाँ पे। तो और रेस्टोरेंट और कैटरिंग सप्लाई ऑफ गुड्स नहीं, ये सप्लाई ऑफ सर्विस में आता है, इसलिए वो इसे यूज कर सकते हैं, ऐसा मेरा मानना है। वो इंटरस्टेट कर सकते हैं, ये मेरा मानना है। I repeat, ये मेरा मानना है, अभी तक कोई क्लैरिटी उसके ऊपर नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पे एसीओ का सप्लाई का रिस्ट्रिक्शन दिया हुआ है। अगर आप नेक्स्ट पेज पे आते हो, हाँ, he is not a manufacturer of such goods as may be notified, underline, not a manufacturer of such goods as may be notified by central government. हाँ, कुछ गुड्स के मैन्युफैक्चरर को Composition Levy नहीं मिलेगी। मतलब पहला देखो नोटिफाइड किया हुआ है ice cream and edible ice whether or not containing cocoa, pan masala, aerated water और टेरिफ हेडिंग 24 के goods like tobacco and manufactured tobacco. देखो टोबैको पे Composition Levy नहीं दे रहे, समझ में आ रहा है, क्योंकि टोबैको पब्लिकली ओके डोमिनेटेड गुड्स है, तो उस पर Composition Levy क्यों दे, गवर्नमेंट अपना रेवेन्यू क्यों सैक्रिफाई करे। तो वो मैन्युफैक्चरर जो टोबैको मैन्युफैक्चर कर रहे हैं या टोबैको सब्सटीट्यूट्स मैन्युफैक्चर कर रहे हैं, यानी सिगरेट मैन्युफैक्चर कर रहे हैं, तो उनको Composition Levy नहीं दी जाएगी। जैसे इनकम टैक्स में विनिंग फ्रॉम हॉर्स रेसेस एक रुपए से टैक्सेबल है, वैसे ये भी कि आपको नॉर्मल स्कीम ही रहेगी। ये डीलर इवन दो इनका टर्नओवर ओके पिछले साल का डेढ़ करोड़ के नीचे, पर इन्हें कंपोजिशन स्कीम नहीं दी जाएगी। ठीक है, अगर आप एरिएटेड वाटर, एरिएटेड वाटर मतलब मिनरल वाटर मैन्युफैक्चर कर रहे हो तो आपको कंपोजिशन स्कीम नहीं दी जाएगी। पान मसाला हो तो कंपोजिशन स्कीम नहीं दी जाएगी। अच्छा, आइसक्रीम मैन्युफैक्चरर हो, come on, ice cream manufacturer हो तो आपको कंपोजिशन स्कीम नहीं दी जाएगी। ओके, कंपोजिशन स्कीम नहीं जाएगी। तो इन सिंपल वर्ड, अब मेरा क्या कहना है, ये आइटम्स लर्न करना पड़ेगा, एग्जाम में आ सकते हैं। आइसक्रीम और एडिबल आइस, एडिबल आइस होगा वेदर कंटेनिंग कोको और नॉट, उनको Composition Levy नहीं है। सर आइसक्रीम या एडिबल आइस के लिए लॉजिक क्या है? उसका कोई लॉजिक मेरे पास नहीं है बेटा, क्योंकि अब मैंने बहुत कुछ पढ़ लिया पर लॉजिक मेरे पास अभी तक नहीं मिला। हाँ, पान मसाला समझ सकता हूँ, पब्लिकली डोमिनेटेड गुड्स है। एरिएट, एरिएटेड वाटर, ओके, इसको ये जो है ये कंपनी प्रॉफिट मेकिंग है, ओके, और ये वाटर जो है ओके जनरली रिच क्लास या मिडिल क्लास यूज़ करता है, तो उसको Composition Levy क्यों? ए, उसके बाद में टोबैको पे लॉजिक समझ में आता है, पर आइसक्रीम और एडिबल इस पे समझ में नहीं आता है, पर ये लर्न करना पड़ेगा। और ये स्कीम ये जो है मैन्युफैक्चरर को रोका है। अब थोड़ा ध्यान से सुनना, मैं बहुत इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट देने जा रहा हूँ। यहाँ पे जो रिस्ट्रिक्शन है only on manufacturer, only on manufacturer. मतलब क्या? मतलब अगर ट्रेडर होगा या रेस्टोरेंट कैटरिंग होगा, ट्रेडर होगा और रेस्टोरेंट कैटरिंग होगा, उसको ये रिस्ट्रिक्शन अप्लीकेबल नहीं है। मतलब अगर वो पान मसाला बेचते हैं ट्रेडर, या फिर आइसक्रीम बेचते हैं, या फिर एरिएटेड वाटर बेचते हैं, तो ट्रेडर को Composition Levy मिल जाएगी। ओके, सिर्फ रिस्ट्रिक्शन किसको है बेटा? मैन्युफैक्चरर को। तो नाउ यहाँ पे बड़ा इंपॉर्टेंट है। ओके, वैसे मैंने कमेंट में दिया है restriction is not applicable to, ये restriction is not applicable to, applicable to trader, trader ये दे सकता है, और रेस्टोरेंट और कैटरिंग, रेस्टोरेंट वगैरह आइसक्रीम दे सकते हैं, एरिएटेड वाटर दे, दे सकते हैं, और कैटरर्स एक्सेट्रा। तो इनको ये रिस्ट्रिक्शन अप्लीकेबल नहीं है। This restriction only applicable to किसको बेटा? मैन्युफैक्चरर को, ओनली अप्लीकेबल टू मैन्युफैक्चरर ये था। और लास्ट ही नीदर सीटीपी और नॉर एनआरटीपी, इसके ऊपर हम डिस्कशन करेंगे। ओके, ये पहली बार इंसर्ट हुआ है और इसके ऊपर डिस्कशन हम नेक्स्ट सेशन पे करेंगे, सीटीपी और एनआरटीपी का। तो ये हमने टेन टू की कंडीशंस देखी, फटाफट एक बार मेरे साथ रिवाइज करो। मैन्युफैक्चरर, ट्रेडर या रेस्टोरेंट कैटरिंग, ये कोई दूसरी सर्विस प्रोवाइड नहीं कर सकते एक्सेप्ट इनको जितना अलाउ किया है। ओके, वो अलाउ प्रोविजो टू में किया है, हम बाद में देखेंगे। दूसरा, ये नॉन टैक्सेबल सप्लाई नहीं कर सकते इंडिया में कहीं पे भी, ओके, वो नॉन टैक्सेबल सप्लाई नहीं कर सकते। तीसरा, वो इंटरस्टेट आउटवर्ड सप्लाई नहीं कर सकते, फिर क्यों वो स्टॉक ट्रांसफर हो, स्टॉक ट्रांसफर भी वो कवर नहीं कर सकते, कोई भी इंटरस्टेट सप्लाई नहीं कर सकते। नेक्स्ट, वो ऐसे ईसीओ के थ्रू सप्लाई नहीं कर सकते जो 52 काट रहा है, 52 में टीसीएस काट रहा है। और नेक्स्ट, यहाँ पे वो नोटिफाइड गुड्स के मैन्युफैक्चरर हो गए, ये नोटिफाइड गुड्स है उसके मैन्युफैक्चरर हो गए तो आपको Composition Levy नहीं मिलेगी, या सीटीपी और एनआरटीपी का रजिस्ट्रेशन हो गए तो Composition Levy नहीं मिलेगी। ठीक है, ये कंडीशन दोनों ईयर में अप्लीकेबल है, preceding financial year as well as current financial year. I repeat, मतलब प्रेसिडिंग फाइनेंशियल ईयर में इस टाइप के सप्लाई किए होगे तो करंट ईयर में आपको Composition Levy नहीं मिलेगी, और करंट ईयर में जिस दिन भी आपने ऐसा सप्लाई कर दिया उसी दिन आपकी Composition Levy विड्रॉ कर ली जाएगी।
I hope you understood. तो ये था रिगार्डिंग टू यहाँ पे Composition Levy बेटा, ठीक है। तो ये, अ, डिस्कशन हमने देखा। अब मैं एक बात कह दूँ, जो अभी कोविड नाइन्टीन के सिचुएशन में मैं मार्क्स नोट दे रहा हूँ, फिर से सुनना, कोविड नाइन्टीन के सिचुएशन में मार्क नोट दे रहा हूँ <clears throat> यहाँ पे, तो ये नोट्स, अ, ठीक है, यहाँ हमारा सेशन हम ये डिस्कशन एंड करते हैं। ओके, चलिए आपके लिए एक इम्पोर्टेंट अनाउंसमेंट, अ, अभी कोविड नाइन्टीन के, के सिचुएशन में ध्यान से सुनिएगा। मैंने यहाँ पे कंपोजिशन स्कीम की मार्क्स नोट आज मैं डाल दूंगा, जो भी मैंने डिस्कशन किया मार्क्स नोट आज मैं डाल दूंगा। अ, दो लेक्चर रिकॉर्ड एंड आज नहीं कल, तब तक आप नोटबुक में लिख लेना, ओके, क्योंकि जब तक ये चैप्टर ख़त्म नहीं होगा मैं मार्क्स नोट नहीं डाल सकता, पर ये मैं कल डाल दूंगा। और बाकी बची हुई मार्क नोट्स मैं कल रात तक सभी चैप्टर की, यानी इंट्रोडक्शन से लेके सप्लाई से लेके सभी चैप्टर की कोशिश करूंगा कि आपको कल रात तक एक एक चैप्टर का मैं कंप्लीट करके मार्क नोट्स, क्योंकि वो मुझे फिर से लेक्चर देख के ड्रॉ करना पड़ रहा है बेटा। अ, कुछ नोट्स पुरानी मिली है, कुछ नोट्स जो है मार्क नोट्स मुझे बनानी पड़ेगी, तो कल आपको पूरी कंप्लीट आ जाएगी। ये चैप्टर की पहले मैं अपलोड कर दूंगा, तो आप फोल्डर दिख जाएगा आपको जीएसटी मार्क नोट्स का, तो वो जीएसटी मार्क नोट का फोल्डर से ये चैप्टर की आपने पहले डाउनलोड कर लेना। ये इसके दो टोटल सेशन आएंगे कंपोजिशन स्कीम के, जब ये सेशन आज का था और दूसरा सेशन, दूसरा सेशन जो आएगा बेटा मैं आज रात को अपलोड करूँगा या कल सुबह मॉर्निंग तक अपलोड हो जाएगा। स्पेशली जो रेगुलर बेसिस पे लेक्चर देख रहे हैं, पिछले दो दिन से लेक्चर नहीं हुए, हाँ जो अभी पेंडिंग में है, पुराने अभी भी उनके ख़त्म नहीं हुए, उनके लिए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, पर जो रेगुलर बेसिस पे देख रहे हैं तो आपको कल से मैं दो दो लेक्चर्स अपलोड करना चालू कर दूंगा, ठीक है। आज का लेक्चर अभी इतना आएगा, कल से फिर आपको दो दो लेक्चर्स, अ, आपको अपलोड करना चालू कर दूंगा, तो आपको सब लेक्चर्स मिल जाएंगे, ठीक है बेटा। तो ये थी आपके जो भी डाउट्स और क्वेश्चंस हैं। हाँ तो चलिए यहाँ पे ये हमने कंसेप्ट देखा रिगार्डिंग टू Composition Levy, ठीक है। यहाँ रुकते हैं, आगे का डिस्कशन हम नेक्स्ट सेशन में कंटिन्यू करेंगे। डन।